हेलो बच्चों, मेरा नाम है अभिनव पाठक और मैं लेकर आया हूं आपके पास क्लास ट्वेल्थ का अगला वन शॉट जिसका नाम है अवकलज के अनुप्रयोग। इससे पहले जो हमने वन शॉट अपना कंप्लीट किया था वो हमने सांतता तथा अवकलनीयता का वन शॉट कंप्लीट किया हुआ था, जो दो पार्ट में आया हुआ था, पार्ट वन पार्ट टू, क्योंकि वो पता है हम लोगों को कि काफी लंबा चैप्टर था, लेंदी चैप्टर था, काफी सारी एक्सरसाइज थी, 5.7 तक की एक्सरसाइज हमें करनी थी, तो इसलिए थोड़ा लेंदी चैप्टर था, इस वजह से हमने उसको दो पार्ट में कन्वर्ट किया था। सांतता वाला पार्ट अलग किया था और अवकलनीयता में अवकलन का जितना पार्ट था वो अलग हमने किया हुआ था। तो वो कैलकुलस का कलन वाले पार्ट का सबसे पहला वन शॉट था जो मैंने बताया था कि बेहद इंपॉर्टेंट है, और आगे के सारे ये वन शॉट आप देखोगे बहुत ही प्यारे वन शॉट मैंने बनाए हुए हैं। सारे वन शॉट उसी चैप्टर के, क्योंकि कलन वाला जो स्टार्टिंग पार्ट है वहां से हम अवकलन करना सीखते हैं। अब अवकलन का कहीं ना कहीं उपयोग होता रहेगा, तो अवकलन के अनुप्रयोग में भी हम अवकलन की ही बात करेंगे, अवकलन का ही प्रयोग यहां पर करना है, ठीक है। तो अवकलन पर प्रयोग पर आधारित जो क्वेश्चन बनते हैं अवकलन के अनुप्रयोग में, उन्हीं का आज हम वन शॉट कंप्लीट करने वाला। बेहद प्यारा वन शॉट है, बहुत ही मजेदार वन शॉट है, तो सभी लोग प्रॉपर इसको कंप्लीट करेंगे। तीन एक्सरसाइज दी गई, पहले दो और हुआ करती थी, दो अब हटा दी गई है। नए एनसीईआरटी के हिसाब से हम लोग चल रहे हैं, एनसीईआरटी का सिलेबस ही कंप्लीट करेंगे, क्योंकि मैक्सिमम जो सारे बोर्ड्स हैं अपने वो सारे इसी पैटर्न पर चलेंगे। और ये नहीं सोचना है कि सर ये यूपी बोर्ड के लिए है, बिहार बोर्ड के लिए है या एमपी बोर्ड के लिए, सभी बोर्डों के लिए मैंने ये ऐसा वन शॉट डिजाइन कर रहा हूं कि सभी बोर्ड के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सके, सभी बोर्ड का प्रॉपर रिवीजन हो सके, चाहे वो बिहार बोर्ड हो, चाहे यूपी बोर्ड हो, एमपी बोर्ड हो, छत्तीसगढ़ बोर्ड हो, झारखंड बोर्ड हो, या किसी भी राजस्थान बोर्ड हो या महाराष्ट्र बोर्ड हो, किसी भी बोर्ड से आप पढ़ाई कर रहे हो, सभी बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद इंपॉर्टेंट और बहुत ही प्यारा वन शॉट आपके लिए लाया हूं मैं, ठीक है। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के हम लोग स्टार्ट करेंगे आज का जो हमारे पास वन शॉट है, बेहद प्यारा चैप्टर जिसका नाम है अवकलन का अनुप्रयोग। इसमें बेसिकली हमें तीन एक्सरसाइज दी गई है, 6.1, 6.2 और 6.3। 6.1 में हमें सबसे पहला पार्ट स्टार्ट करना है जिसमें हम राशियों के परिवर्तन की दर के बारे में सीखेंगे। ये 6.1 में हम इसकी बात करेंगे। 6.1 में हम राशियों के परिवर्तन की दर को समझेंगे और इस पर क्वेश्चंस करेंगे। क्वेश्चन बहुत सारे दिए गए, मैंने कोशिश की है कि ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस आपको करा दूं, बाकी जो रह जाए उनको आप घर पर प्रैक्टिस करेंगे। पैटर्न सारे हो जाएंगे और मैंने कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं लिया है जो एकदम फर्जी क्वेश्चन है, लिंजू पुंजू टाइप के। सारे वो क्वेश्चन लिए जो अच्छे लेवल के क्वेश्चन है और जो लोगों को टफ भी लगते हैं कि इस क्वेश्चन में सर क्या करना है, ऐसे क्वेश्चन में कैसे अप्रोच रखनी है हमने, तो उस प्रकार के क्वेश्चन मैंने लिए हुए हैं। अगर हम दूसरी एक्सरसाइज 6.2 की बात करें तो ये वर्धमान ह्रासमान फलन की बात होगी यहां पर। तीसरी 6.3 में हम उच्चतम और निम्नतम की बात करेंगे या उच्चिष्ट और निम्निष्ट भी इसे बोलते हैं, मैक्सिमा मिनिमा की हम बात करेंगे, ठीक है। तो तीन बेसिक एक्सरसाइज है, तीनों इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है, क्वेश्चन आने ही है इससे, उसमें कोई शक नहीं है, और बड़ी बड़ी एक्सरसाइज है, तो काफी सारे क्वेश्चंस भी हम इस पे लगाने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। आ जाइए सभी लोग, आ गए होंगे, आशा करते हैं सारे लोग आ गए।
बैठ जाइए, लग के बैठना है, दो तीन तीन साढ़े तीन घंटे का लेक्चर हमारे पास होने वाला है, तो इसको लग के पूरा लेक्चर आपको कंप्लीट करना है, कोई भी बीच से उठना नहीं चाहिए, आप पूरा प्रॉपर लेक्चर यहां से कंप्लीट करेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे राशियों में परिवर्तन की दर के बारे में कि राशियों में परिवर्तन की दर आखिर होता क्या है। तो राशियों के परिवर्तन की दर की अगर हम बात करें, अभी तक हमने अवकलन की बात कर चुके हैं। हम अवकलन को कैसे लिखते हैं? dy upon D x. इसका क्या मतलब है? dy upon D x का मतलब क्या है? सर हम y में परिवर्तन की दर देख रहे हैं x के सापेक्ष, जो नीचे लिखा है उसके सापेक्ष, क्योंकि हम x के सापेक्ष अवकलन कर रहे होते हैं तो हम क्या लिखते हैं, इसका मतलब क्या है dy by D x का? परिवर्तन की दर किसके सापेक्ष? X के सापेक्ष। किसमें परिवर्तन की दर? Y में। तो यहां पर इसका मतलब क्या है, y में, y एक फलन हमें दिया गया है जो x के पदों में है और x के सापेक्ष हम उसके परिवर्तन की दर देख रहे हैं, तो y में परिवर्तन की दर, परिवर्तन की दर x के सापेक्ष, x के सापेक्ष। अगर बेसिक से और हम बात करें, जैसे कि आप फिजिक्स में पढ़ते हैं वेग की त्वरण की परिभाषा पढ़ते हैं। त्वरण की परिभाषा क्या होती है? वेग परिवर्तन की दर को ही त्वरण कहते हैं। मतलब वेग परिवर्तन की दर dv upon dt। यहां पर वेग में परिवर्तन हो रहा है, स्मॉल v लिखा है, वेग में परिवर्तन हो रहा है समय के सापेक्ष। तो जब समय के सापेक्ष वेग में परिवर्तन होता है तो उसे ही हम क्या बोलते हैं? त्वरण या एक्सेलरेशन बोलते हैं। एक प्रकार से ये वही लिखा है dv upon dt, मतलब हम वेग का डिफरेंशिएशन कर रहे हैं, अवकलन कर रहे हैं किसके सापेक्ष? समय के सापेक्ष। तो ये क्या होता है? वेग में परिवर्तन की दर, परिवर्तन की दर किसके सापेक्ष? समय के वहां परिवर्तन की दर है, बस सीधे दर मतलब ही हो गया। वेग में परिवर्तन की दर को ही हम क्या बोलते हैं? त्वरण। सीधे यही लिखो, वेग में परिवर्तन की दर, इसी की बात हम बोलते हैं, इसको ही हम क्या बोलते हैं? त्वरण बोलते हैं। अब यहां पर हमें किसकी बात करनी है? जब हम यहां पर गणित में अपनी अवकलज के अनुप्रयोग में जो हमारे पास परिवर्तन की दर पूछी जाएगी वो किस पर ज्यादा पूछी जाएगी? मैक्सिमम जो क्वेश्चन बनते हैं आयतन की में परिवर्तन की दर। आयतन में परिवर्तन का दर का मतलब क्या है? dv upon dt। V यहां पर कैपिटल है, मतलब v मतलब क्या है? आयतन। तो v में परिवर्तन की दर है, ये समय के सापेक्ष है, v में परिवर्तन की दर, दर, ठीक। ये क्या है? dv upon dt, मतलब कि आयतन में परिवर्तन की दर। ऐसे ही क्षेत्रफल में परिवर्तन की दर हो सकती है, समय के सापेक्ष क्षेत्रफल में परिवर्तन की दर निकालेंगे तो D R D A upon D T, A मतलब हम एरिया को डिनोट करेंगे, या हम कैसे लिखा होगा D A upon D T, ये क्या हो जाएगी? क्षेत्रफल में परिवर्तन की दर हो जाएगी। किसी आयत की भुजा के सापेक्ष परिवर्तन की दर हो रही होगी तो वो भुजा कोई भी मान लो, एक्स वाई मान लो या ए बी सी कोई भी नाम दे दो, तो D A upon D T, D B upon D T. तो ये सारी चीजें हम यहाँ पर कैलकुलेट करने वाले हैं कि किस प्रकार से राशियों की में परिवर्तन की दर हो रहा है। किसी एक राशि में परिवर्तन हो रहा होगा, वो किसी के सापेक्ष हो सकता होगा, वो समय के सापेक्ष हो सकता है, जैसे यहाँ पर हमें एक्स के सापेक्ष दिया गया, किसी अन्य चीज के सापेक्ष भी हो सकता है। मैक्सिमम केस में आपको समय के सापेक्ष ही परिवर्तन की दर की हमें यहाँ पर चर्चा करनी होगी। ठीक है, अब इसमें परिवर्तन की बात आती है तो दो चीजें होती हैं, एक छोटी सी चीजें और समझ लेते हैं, बस छोटी छोटी चीजें, फिर क्वेश्चन ही लगाएंगे तभी सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। दो चीजें हो सकती हैं। अब परिवर्तन, या तो परिवर्तन हो सकता है, परिवर्तन ये भी हो सकता है कि चीजें बढ़ रही हो समय के सापेक्ष, ये भी हो सकता है कि चीजें घट रही हो। तो जब चीजें बढ़ती हैं, जब चीजें क्या होती हैं, बढ़ती हैं, तो बढ़ने को हम प्लस के चिन्ह के माध्यम से डिनोट करते हैं। सिर्फ चिन्ह यहां पर यह डिनोट करेंगे कि चीजों में जो परिवर्तन हो रहा है वो बढ़ रहा है या घट रहा है। हो सकता है समय के सापेक्ष कोई चीज घट रही हो, हो सकता है कोई चीज समय के सापेक्ष बढ़ रही हो। तो जब समय के सापेक्ष कोई चीज बढ़ती है तो उसको हम प्लस के साइन से डिनोट करते हैं। अगर कोई चीज घटने लगे, घटती है, कोई चीज अगर घटती है तो उसको हम माइनस के साइन से डिनोट करते हैं। बस इतना ही मतलब है यहां पर चिन्ह का। जब भी प्लस माइनस का कोई भी माइनस का चिन्ह लगा दिखे आपको, तो बस इतना समझ लेना कि वहां पर जो चीजों में जो चीजों में परिवर्तन की दर है वो किसी ना किसी चीज के सापेक्ष घट रही है। अगर वो घट रही है तो वो निगेटिव साइन से डिनोट की जाएगी, अगर वो बढ़ रही है तो पॉजिटिव साइन से डिनोट की जाएगी। बहुत अच्छे क्वेश्चन बनते हैं, सिंपल क्वेश्चन बनते हैं, फिक्स पैटर्न है क्वेश्चन का, कहीं ना कहीं इसी प्रकार से क्वेश्चन सारे सॉल्व हो रहे होंगे। चलते हैं अपने क्वेश्चंस की ओर। मैंने सारे क्वेश्चन अच्छे क्वेश्चन उठाए हुए हैं। पहले मैं क्वेश्चन नंबर दो कर रहा हूं एक्सरसाइज का, 6.1 एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर दो है। एनसीईआरटी के सारे क्वेश्चन लिए हुए हैं ताकि सारे बोर्ड्स के कॉन्सेप्ट कंप्लीट हो सके। ठीक है, तो बिना किसी देरी के हम अब क्वेश्चन लगाना स्टार्ट करते हैं। इसी पैटर्न पे सारे मैक्सिमम क्वेश्चन लगने। तो पहला क्वेश्चन हमने जो क्वेश्चन नंबर दो लिया, क्वेश्चन नंबर पे नहीं जाना जैसा कि मैं बोलता रहता हूं, आप सीधे क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, कह रहा है एक घन का आयतन 8 सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड की दर से बढ़ रहा है, पृष्ठ क्षेत्रफल किस दर से बढ़ रहा है, जबकि इसके किनारे की लंबाई 12 सेंटीमीटर हमें दी गई है। ठीक, कह रहा है एक घन का आयतन 8 सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड की दर से बढ़ रहा है। अब यहां पर यह क्या दिया गया है, आयतन दिया गया है, और आयतन किसके सापेक्ष दिया गया है, समय के सापेक्ष। अब हमें यहां पर इसने समय कहीं डायरेक्टली नहीं दिया, लेकिन इनडायरेक्टली इसने बोला है कि 8 सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड, मतलब ये हमें क्या दिया गया है, आयतन तो दिया गया है डीवी, बट किसके सापेक्ष दिया गया है, समय के सापेक्ष, डीवी अपॉन डीटी, क्योंकि यही तो लिखा है 8 सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड। सेकेंड किसका मतलब है, समय का मात्रक है ना, समय की बात कर रहा है ना, तो डीवी अपॉन डीटी हमें कितना दिया गया है, 8 सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड, ये हमें इनडायरेक्टली उसने दिया हुआ है।
आयतन हमें पता है सेंटीमीटर क्यूब है, मात्रक जो होता है उसका क्यूब में होता है। पर सेकंड यही दिखा रहा है कि डीवी अपॉन dt हमें क्वेश्चन में दिया गया। इस क्वेश्चन, जब भी ये क्वेश्चन आएंगे पहले आप ये समझना इंपॉर्टेंट है कि हमें क्वेश्चन में दिया क्या है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, इसमें टेंथ के कुछ फार्मूलों का यूज होना है। जैसे यहाँ घन के आयतन की बात हो रही है, कभी घन का क्षेत्रफल, कभी घनाभ का आयतन, कभी शंकु का आयतन, तो ये चीजें हमें फार्मूले देखो याद होने चाहिए। ये टेंथ के पढ़े हुए फार्मूले हैं, अगर किसी को नहीं याद है तो फार्मूले सारे आपको अवेलेबल मिल जाएंगे, तो पहले वो फार्मूले जरूर अपनी कॉपी पे लिख लेना, ठीक है। बाकी यहाँ जो मैं फार्मूले यूज करूंगा वो मैं साइड में लिखता रहूंगा ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, तो आपको याद आ जाए। जिसको याद है अच्छी बात है, नहीं याद है तो याद होने चाहिए इस चैप्टर से पहले। इस चैप्टर को आप कर ही नहीं पाओगे अगर वो टेंथ के फार्मूले नहीं याद है, इसलिए पीछे की क्लासेस कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट होती हैं, हर जगह कहीं ना कहीं यूज आती है। अब इसकी बात करते हैं, हमें डीवी अपॉन डीटी क्वेश्चन में दिया है, कह रहा है पृष्ठ क्षेत्रफल किस दर से बढ़ रहा है, ये हमें ज्ञात करना। पृष्ठ क्षेत्रफल को हम डीए लिख देते हैं अपॉन डीटी, वो भी समय के सापेक्ष ही बात होगी, डीटी के सापेक्ष ही, उसकी भी दर की बात हो रही है। तो डीए अपॉन डीटी हमसे पूछ रहा है, अगर उसने कहा कि किनारे की जो लंबाई है वो 12 सेंटीमीटर है, माना किनारे की लंबाई मतलब किसी एक भुजा की लंबाई दी है, घन की किसी एक भुजा की लंबाई हमें दी है, तो माना किनारे की लंबाई लिख देते हैं, सीधा किनारा लिखा है तो किनारे की लंबाई, इसको किसी से दिखा देते हैं ना, लंबाई ए बराबर 12 सेंटीमीटर है, ये हमें दी है। ए यहां पर भुजा की लंबाई है, मतलब वेरिएबल है, परिवर्तन हो रहा है उसमें, तो भुजा में कुछ भी परिवर्तन भी हो सकता है, तो ए हमें 12 सेंटीमीटर दिया हुआ है। अब अच्छा बात करते हैं, यहां पर हमें डीवी अपॉन डीटी दिया है 8 सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड, डीए अपॉन डीटी हमें ज्ञात करना है। अच्छा क्षेत्रफल होता क्या है, घन का अगर हम क्षेत्रफल लिखें तो घन का क्षेत्रफल ए बराबर क्या होता है, सिक्स ए स्क्वायर, यही होता है। ए यहां पर क्या है, भुजा की लंबाई या किनारे की लंबाई, ए यही हमने लिखा हुआ है, सिक्स ए स्क्वायर होता है। अब इसमें परिवर्तन की दर ज्ञात करना है, समय के सापेक्ष इसका अवकलन करते हैं, डीए अपॉन डीटी, तो सिक्स कांस्टेंट है, कोई दिक्कत नहीं, ए कांस्टेंट ना मान लेना, भुजा की लंबाई है, इसमें परिवर्तन हो रहा है, वेरिएबल की तरह ट्रीट होगा, ए ना मान के आप एक्स भी मान सकते हो, जो दिमाग में आए वो मान सकते हो, लेकिन ये ना सोचना कि ए कांस्टेंट है यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि इसमें परिवर्तन हो रहा है, मतलब कि कुछ ना कुछ वेरिएबल है यहाँ पर। सिक्स ए स्क्वायर, ए का ए स्क्वायर का अवकलन कर देंगे तो ये आ जाएगा टू ए और ये आ जाएगा D A upon D T, ठीक, मतलब यहां से आ गया D A upon D T बराबर छह दूना बारह A D A upon D T. अब यहां पर एक चीज समस्या हो गई, हमें ज्ञात ये करना है, ए की वैल्यू हमें पता है कि 12 सेंटीमीटर है, लेकिन डीए अपॉन dt हमें नहीं पता कि इसकी जो भुजा है, ये किनारा जो है, इसकी किनारा में जो परिवर्तन की दर है वो हमें यहां पर नहीं ज्ञात है, डीए अपॉन dt नहीं ज्ञात, उसके लिए हमें ये दिया गया है, ये आयतन हमें उसी लिए दिया गया है। हमें पता है कि घन का जो आयतन होता है v बराबर, वो क्या होता है, भुजा क्यूब होता है। भुजा यहां पर a है या किनारा a है तो वो क्या हो जाएगा, a cube. इसका हम परिवर्तन कर देते हैं t के सापेक्ष, t के सापेक्ष ही क्यों, क्योंकि वही दिया गया है हमें। तो dv upon dt हमें यहां से क्या हो जाएगा, three A square D A upon dt, यही हो जाएगा, कोई दिक्कत। अब यहाँ पे हमें ये तो पता है ना x की पावर n के फार्मूले लग रहे हैं। देखो अवकलन अब डायरेक्ट लिखेंगे, अब अवकलन नहीं समझाएंगे क्योंकि पिछला अवकलन का लेक्चर पूरा हो चुका है कि किस प्रकार से अवकलन करना है, तो वो आना चाहिए अपने को। अब dv upon dt हमें यहां पर कितना दिया गया, आठ, रख दो आठ, ये थ्री, ए की वैल्यू हमें कितनी दी गई है, ये बारह, तो बारह का क्यूब रख दो, ये बारह का स्क्वायर, और dA upon dt हम यहां से निकाल लेंगे। ठीक, तो यहां से dA upon dt निकालते हैं, dA upon dt, d upon dt ये नीचे आ जाएगा, तो आठ बटे तीन गुणे बारह का स्क्वायर कितना हो जाएगा, एक सौ चौवालीस, बारह बारह एक सौ चौवालीस, आठ से इसको काट दो, आठ एकम आठ, छह बचा अठी अठी चौसठ, मतलब D A upon D T जो है वो हमारे पास कितना आ गया, एक बटे अठारह तिया चौवन। ठीक, ए हमारे पास लंबाई है, सेंटीमीटर में दी गई, हाँ सेंटीमीटर में, सेंटीमीटर, नीचे टी समय है तो सेंटीमीटर पर सेकेंड, एक बटे चौवन हमारे पास आ गया सेंटीमीटर पर सेकेंड। मात्रक याद रखना, यूनिट याद रखना कि डीए क्या होता है, यहाँ पे ए क्या है, लंबाई सेंटीमीटर, नीचे टी है समय है, सेकेंड हो जाएगा सीधे। ठीक है, एक बटे चौवन सेंटीमीटर पर सेकेंड रख दो यहाँ पर, ए की वैल्यू हमें पता ही है कितनी है, बारह, डीए अपॉन डी टी आ जाएगा, तो डीए अपॉन डी टी कितना आ जाएगा, ये सर हो जाएगा बारह गुणे बारह, ए की वैल्यू बारह है और डीए अपॉन डी टी आ गया एक बटे चौवन। ठीक, यहाँ पर ये सेंटीमीटर में दिया गया, सब सेंटीमीटर में है ना, हाँ ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, सारी चीजें सेंटीमीटर में, तो यहां से सॉल्व कर लो, कितना हो जाएगा, यहां से काट लेते हैं, चार तिया बारह, चार एकम चार, नहीं चार से तो नहीं कटेगा यार, छह से कट जाएगा, छह छचरंग छत्तीस, छः अड़तालीस, छः नेम चौवन, हाँ छः से कट जाएगा ना, छः दूना बारह, छः नेम चौवन, तीन चौको बारह, तीन त्रिका नौ, तो चार दूना आठ बटे तीन, और ये हमारे पास है D A upon D T. D A मतलब ए, ए कैपिटल ए मतलब क्षेत्रफल, क्षेत्रफल मतलब सेंटीमीटर स्क्वायर वर्ग होता है ना, और डी टी मतलब समय सेकेंड, तो सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकेंड, आठ बटे तीन centimetre square per second is the right answer for this question कि D A upon D T जो होगा, जो क्षेत्रफल में परिवर्तन की दर हो रही है, यहाँ पर जो क्षेत्रफल में परिवर्तन हो रहा है वो आठ बटे तीन सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकेंड हो रहा है। बताओ किसी क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में कोई डाउट? बेहद आसान क्वेश्चन है, इसी पैटर्न पे चलेंगे। एक चीज कोई हमें क्वेश्चन में दी होगी कि इसमें परिवर्तन इस प्रकार हो रहा है, जैसे इसमें आयतन में परिवर्तन हमें क्वेश्चन में दिया था, और दूसरी चीज में पूछेगा और उसके लिए कुछ ना कुछ दे रखा था, जैसे इसने भुजा की लंबाई दे रखी थी। अब इसमें एक चीज बन गई कि डीए अपॉन डी टी बन गया, इसका हमें मान नहीं पता था, इसके लिए ही उसने ये चीज दी थी कि यहां से आप डीए अपॉन डी टी निकाल सको, और डीए अपॉन डी टी निकाल के वापस रख दो और आंसर आ जाएगा। इसी प्रकार के क्वेश्चन हमारे पास चलने वाले हैं सारे।
क्लियर सभी को? थोड़ा स्पीड में ही चलेंगे क्योंकि लंबा होने वाला है तो सब लोग अच्छे से करेंगे। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। सारे अच्छे क्वेश्चन लिए, फर्जी का कोई क्वेश्चन नहीं लिया है कि ताकि आसान आसान क्वेश्चन करके खत्म करूं। मैंने वो क्वेश्चन लिए जो अच्छे लेवल के। क्या कह रहा है अगला क्वेश्चन? कह रहा है एक आयत एक आयत की लंबाई x पांच सेंटीमीटर पर मिनट की दर से घट रही है। ठीक, आयत की जो लंबाई है वो पांच सेंटीमीटर पर मिनट की दर से घट रही है। अब यहां पर देखो क्या शब्द लग गया, घट रही है। इसीलिए मैंने बताया था कि घट रही है मतलब कि माइनस चिन्ह के साथ डिनोट करोगे, बढ़ रही है तो प्लस लगा रहने दो। अगर चीज कोई घटती है तो हमें माइनस चिन्ह के साथ उसको डिनोट करना होगा। लंबाई है आयत की, हमने लिख दिया सीधे dx upon dt। dt क्यों लिखा नीचे? पर मिनट। बस हमें इससे यूनिट से समझ लेना है कि क्या दिया है। सेंटीमीटर पर मिनट, सेंटीमीटर तो मतलब उसकी लंबाई की बात हो गई, मिनट मतलब कि समय के सापेक्ष। वो कितनी दी गई हमें? पांच सेंटीमीटर पर मिनट, और साथ में हमें माइनस चिन्ह लेना पड़ेगा सर, क्योंकि यहां पर ये घट रही है। अगर बढ़ रही होती तो प्लस का ले लेते, कोई दिक्कत नहीं। आगे इसने कहा कि y जो चौड़ाई है dy upon dt, वो हमें कितनी दी है? चार सेंटीमीटर पर सेकेंड पर मिनट, ये भी दी हुई है कि दर से बढ़ रही है तो प्लस का लिख दो, कोई दिक्कत नहीं। जब x बराबर आठ सेंटीमीटर है, ठीक, लंबाई मतलब हमें दी है आठ सेंटीमीटर, y चौड़ाई जब छह सेंटीमीटर है, तब आयत का a परिमाप और क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना है। इतनी चीजें हमें क्वेश्चन में गिवन है, ये हमें क्वेश्चन में दिया है। जो चीजें दी होती है वो हमें पहले लिखनी है, हमेशा याद रखना है किसी क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले जो जो इन्फॉर्मेशन दी गई वो इसको एक जगह नोट कर लो, ताकि आइडिया लग जाए कि क्या क्या चीजें हमें पता है, इसका कैसे यूज कर सकते हैं, सामने दिखेगी वो चीजें। ठीक है, अब क्या करना है, हमें पहले ए बात करनी है परिमाप की। पहले हम परिमाप की बात ही कर लेते हैं, ए पार्ट परिमाप। अब आयत का परिमाप आप लोग जानते हो क्या होता है। अगर आयत की भुजा हमें डायरेक्टली एक्स वाई से दे ही दी है, एक्स वाई ले लेते हैं, हमें मानने की जरूरत नहीं है। तो परिमाप क्या होता है, दो लंबाई प्लस चौड़ाई, टू एक्स प्लस वाई होता है। ठीक, यहाँ आयत का परिमाप भी लिख सकते हैं। तो परिमाप हो गया दो एक्स प्लस वाई। ठीक, परिमाप को हम क्या करते हैं, किसी चीज से डिनोट कर देते हैं कि परिमाप हमारे पास पी से डिनोट कर देते हैं, यहां पहले लिख देते हैं आयत का परिमाप। ठीक, हमने लिख दिया आयत का परिमाप, और इसको हम कैपिटल पी से मान लो डिनोट कर देते हैं। ठीक, कि परिमाप पी है पेरीमीटर से। तो यहां से हम क्या करते हैं, डीपी अपॉन dt निकाल लेते हैं, समय के सापेक्ष इसका अवकलन कर देते हैं। क्यों डीपी अपॉन dt निकाल लेते हैं, वही हमें परिवर्तन की दर ही ज्ञात करना है परिमाप और क्षेत्रफल में। अब यहां पर इसका अवकलन कर दो, टू टू तो कांस्टेंट है, कोई दिक्कत नहीं। एक्स का अवकलन क्या हो जाएगा, dx upon dt x के सापेक्ष, और वाई का अवकलन dy upon dt हो जाएगा समय के सापेक्ष। ठीक, सब टी के सापेक्ष अवकलन चल रहा है। अब यहां पर क्या होगा, dx upon dt dy upon dt हमें क्वेश्चन में गिवन है, रख दो dp upon dt दो dx upon D T हमें कितना दिया हुआ है, ये सर दिया हुआ है माइनस का पांच plus dy upon D T कितना दिया हुआ है चार, तो ये हमारे पास कितना आ गया माइनस पांच चार हो गया माइनस का एक, मतलब माइनस दो आ जाएगा। ठीक, माइनस दो आ गया। मात्रक क्या होगा, परिमाप है वो तो वही रहेगा सेंटीमीटर में ही, कोई दिक्कत नहीं, परिमाप सेंटीमीटर में ही रहेगा, मतलब लंबाई चौड़ाई का ही जोड़ चल रहा है, और समय में आ जाएगा पर मिनट आ जाएगा, क्योंकि मिनट में ही सारी यूनिट हमने ली है। देखो ये भी मिनट है, ये भी मिनट है, तो परिमाप आ गया माइनस टू सेंटीमीटर पर मिनट का। इसी प्रकार हम क्षेत्रफल निकाल लेंगे। दूसरा पार्ट बी पार्ट, क्षेत्रफल, क्षेत्रफल, क्षेत्रफल को हम कैपिटल ए से दर्शा रहे हैं। क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई, लंबाई एक्स है चौड़ाई वाई है, तो एक्स इंटू वाई। अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज, एक्स वाई दो फलन गुणा में लिखे हैं, इसका हम क्या करेंगे अवकलन, किसके सापेक्ष, समय के सापेक्ष, उसी में परिवर्तन की दर ज्ञात करना है, D A upon D T. तो दो फलन है तो गुणा नियम लगाओगे, कोई कांस्टेंट नहीं है, कुछ भी नहीं है, सारे वेरिएबल है, तो गुणा नियम दो फलन लिखे हुए हैं। मान लो आपने एक्स को छोड़ा, वाई का अवकलन किया तो d y upon d t, plus y को छोड़ा, एक्स का अवकलन किया तो d x upon d t. इसीलिए उसने एक्स और वाई की वैल्यू दे रखी है, ये एक्स दे रखा, वाई यहीं पे यूज कर दी थी। D A upon D T कितना आ जाएगा, ये आ गया d A upon d t, x की वैल्यू हमारे पास कितनी है आठ, dy upon D T कितना हो जाएगा, dy upon D T हो जाएगा चार गुणे चार प्लस वाई हमारे पास कितना है छह गुणे dx upon D T कितना है माइनस का पांच, कर दो इनका d A upon D T, आठ चौको बत्तीस, पांच छक्का तीस, मतलब दोनों सेम ही आ रही है, अच्छा ये प्लस का आ रही है बस, D A upon D T आ गया दो, और यहां से मात्रक क्या हो जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर पर मिनट, स्क्वायर क्यों, क्योंकि क्षेत्रफल है, और प्लस का आ जाएगा तो two centimetre square per minute is the right answer for क्षेत्रफल। ठीक, कि क्षेत्रफल इसका क्या होने वाला है, d A upon D T two centimetre square per minute होने वाला है। ठीक है, सारी वैल्यू रख दी, आराम से यहां से आंसर आ जाएगा। हमें क्वेश्चन में क्या क्या दिया था, हमें इसने भुजा में जो लंबाई थी उसमें परिवर्तन की दर दी थी, वो घट रही थी इसलिए माइनस के साइन के साथ लिखी है, ये बढ़ रही थी इसलिए प्लस के साइन के साथ लिखी है। ठीक, एक्स वाई लंबाइयां दी थी, परिमाप सूत्र पता ही है, दो भुजा लंबाई प्लस चौड़ाई होता है, लंबाई एक्स वाई चौड़ाई। इसका अवकलन dx upon D T, dy upon D T, dx upon D T minus का पांच है, dy upon D T चार है, तो दोनों को रख दो, माइनस पांच और चार हो जाएगा माइनस का एक, और माइनस एक गुणे दो माइनस का दो आ जाएगा सेंटीमीटर पर सेकेंड। इसी प्रकार एक्स वाई क्षेत्रफल रख दो, उसमें वैल्यू रख दो, आंसर आ जाएगा कि क्षेत्रफल में परिवर्तन की दर क्या है। ठीक है, यहां तक बात क्लियर है सभी को, dy upon D T, ठीक ठीक है, सभी को समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत तो नहीं, कोई समस्या तो नहीं कि क्या चल रहा है। देखो थोड़ा सा रिवीजन होना चाहिए पिछले चैप्टर्स का, जैसे अवकलन का हमें हल्का सा रिवीजन पता ही होना चाहिए, अवकलन कैसे करना है, और थोड़े बहुत फार्मूले हमें पता होना चाहिए। जब ये चीजें पता होगी तो मजा आएगा फिर करने में। ठीक है, चले आगे अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन भी बेहद आसान क्वेश्चन और बढ़िया क्वेश्चन, मजेदार क्वेश्चन है, काफी बार पूछा गया क्वेश्चन। एक पांच मीटर लंबी सीढ़ी दीवार के सहारे झुकी हुई है, सीढ़ी का निचला सिरा जमीन के अनुदिश दीवार से 2 सेंटीमीटर पर सेकेंड की दर से खींचा जाता है। दीवार पर उसकी इसकी ऊंचाई किस दर से घट रही है, जबकि सीढ़ी के नीचे का सिरा दीवार से 4 सेंटीमीटर दूर है। क्या सिनेरियो है, थोड़ा सा फिगर के माध्यम से समझते हैं। एक 5 सेंटीमीटर लंबी दीवार के सहारे झुकी है, क्या एक 5 सेंटीमीटर लंबी सीढ़ी, अगर हम दीवार मान लें कि ये दीवार है, ये नीचे हमारे पास जमीन है, ठीक, इस दीवार और जमीन पर क्या है, एक हमारे पास कुछ इस प्रकार से ये सीढ़ी झुकी हुई है, ठीक, ये हमने मान लिया कि सीढ़ी हमारे पास कुछ इस प्रकार से झुकी हुई है, ठीक, ये हमने सीढ़ी मान ली। ये हमारे पास क्या है, ये इधर हमारे पास हमने मान ली ये दीवार है, नहीं दो, ये हमारे पास दीवार है, फिगर के माध्यम से अच्छे से क्लियरिटी आ जाएगी। ये हमारे पास कुछ जमीन का सिनेरियो है और ये सीढ़ी दी है। सीढ़ी की लंबाई हमें दी है कि 5 मीटर लंबी ये सीढ़ी है, ठीक, ये 5 मीटर लंबी सीढ़ी हमें क्वेश्चन में दी गई है। अब आगे बात करते हैं, कह रहा है सीढ़ी का नीचे का सिरा जो है, सीढ़ी का नीचे का सिरा मतलब ये वाला सिरा, ठीक, जमीन के अनुदिश दीवार से 2 सेंटीमीटर की सेंटीमीटर पर सेकेंड की दर से खींचा जाता है। क्या हो रहा है ध्यान समझना, जो निचला सिरा है ना, इस निचले सिरों को क्या कर रहे हैं, इसको हटाओ यार, तो समझ गए तुम जमीन है, ठीक। अब इसका जो ये निचला सिरा है ना सीढ़ी का, इसको खींचा जाता है इधर, किस दर से खींचा जा रहा है, इसको खींचा जा रहा है दूर 2 सेंटीमीटर पर सेकेंड की दर से ये खींचा जाता है। सीधी सी बात ये समझो, 2 सेंटीमीटर पर सेकेंड की दर से ये इस तरफ खींचा जा रहा है, 2 सेंटीमीटर पर सेकेंड की दर से। मतलब क्या है, देखो ध्यान समझो, अगर ये खींचा जाएगा तो ये चीज तो बढ़ेगी, जमीन के अनुदिश तो ये हमारे पास सीढ़ी इधर बढ़ेगी, लेकिन यहां पर जब ये खींचा जाएगा तो ये नीचे आएगा। सीधी सी बात ये, अगर इसको हम यहां से सीढ़ी है ये, इस सीढ़ी को यहां से ऐसे खींचेंगे, करके देख लेना, सीढ़ी को आप अगर खींचोगे ऐसे इधर की तरफ तो ये सिरा नीचे आएगा, ये सिरा इधर जाएगा, तब ये सिरा नीचे आएगा, मतलब ये सिरा यहां पर घटेगा और ये सिरा इधर तक बढ़ेगा। अगर इसकी लंबाई को हम क्या करें, इसकी लंबाई को हम x मान लें, इसको हम y मान लें कि ये हमारे पास y है, ठीक, यहां से अगर देखें ये x मान ली, ये y मान ली, तो dy upon D T जो है ये हमारे पास दिया गया है 2 सेंटीमीटर पर सेकेंड। क्यों dy upon D T लिखा, y ये हमारे पास लंबाई है। अब इसमें परिवर्तन की दर जो है इस तरफ जो खींचा जा रहा है वो 2 सेंटीमीटर पर सेकेंड की दर से खींचा जा रहा है, तो वो हमने dy upon D T लिख दिया 2 सेंटीमीटर पर सेकेंड। ये घट रहा है, ये हमारे पास क्या है dx upon D T हो जाएगा, वो हमें यहां से ज्ञाती करना है। यही तो कह रहा है कि दीवार जिसकी ऊंचाई किस दर से घट रही है, दीवार की जो यहां से ऊंचाई जो ये घट रही है, dx upon D T जो घट रहा है। अब ये देखना, जब ये dx upon D T आप निकालोगे तो निगेटिव आएगा क्योंकि ये वैल्यू घट रही है, ये तो बढ़ रही है, ये हमें ज्ञात करनी है। दीवार इसकी ऊंचाई किस दर से घट रही है जबकि सीढ़ी नीचे के सिरा दीवार से 4 सेंटीमीटर की दूरी पर है।
जबकि सीढ़ी का नीचे का सिरा, ये वाला जो सिरा है ना, नीचे वाला सिरा, इस दीवार से चार सेंटीमीटर की दूरी पर है। ये हमें दूरी दी गई, चार मीटर की दूरी हमें ये क्वेश्चन में दी गई। ये चार मीटर दी गई है यहां से यहां तक की दूरी। सीढ़ी की पांच सेंटीमीटर पांच मीटर की लंबाई दी गई है। हमें यहाँ पर इसकी लंबाई नहीं दी गई, वो हम लेकिन निकाल सकते हैं क्योंकि यहां से हमें पता है ये समकोण त्रिभुज बनेगा, ये पांच है, ये चार है, तो यक्स जो हमारे पास है, ये जो हमारे पास दीवार की लंबाई है, ये हम यहाँ पर ज्ञात कर सकते हैं, जहां तक सीढ़ी ये लगी हुई है वो हम आराम से ज्ञात कर सकते हैं। और dx upon dt भी हमें क्वेश्चन में ज्ञात करना है कि जब इसको दो सेंटीमीटर पर सेकंड की दर से इधर खींचा गया तो ये किस दर से नीचे आई है, वो दर हमें यहां पर ज्ञात करनी है। क्वेश्चन का सिनेरियो ये है। ये सबको बात क्लियर हुई कि क्या हो रहा है इस क्वेश्चन में? ये चीज क्लियर है तो क्वेश्चन बहुत आसान है। अब हमें एक ही चीज यहां पर समझ में आ रही, वो है पाइथागोरस प्रमेय, बाकी कोई चीज हमें नहीं समझ में आ रही, क्योंकि ये ट्रायंगल बन गया, समकोण, समकोण त्रिभुज बन गया, राइट एंगल ट्रायंगल बन गया, वही चीज यहां पर काम आएगी। हमें ये पता है चार मीटर, ये पांच, इसको निकाल लेते हैं पहले। अगर इसमें पहले हम पाइथागोरस प्रमेय लगा दें, मान लो इसको पी पॉइंट दे दो, इसको ए दे दो, इसको बी दे दो, ठीक। ए पी बी में अगर हम देखें त्रिभुज ए पी बी में, ठीक, तो ए पी बी में हम क्या करेंगे, अगर हम यहां से कर्ण का स्क्वायर, पांच का स्क्वायर, या अभी हम ये लिख देते हैं, ये x माना ये y माना है, तो x square plus y square बराबर कर्ण का स्क्वायर मतलब पांच स्क्वायर। x की वैल्यू तो ज्ञात करनी है, y का स्क्वायर मतलब चार का स्क्वायर, पांच का स्क्वायर, ये हमारे पास कर्ण का स्क्वायर, तो x square बराबर पांच का स्क्वायर हो जाएगा पच्चीस, चार का स्क्वायर हो जाएगा सोलह, तो x square बराबर क्या आ जाएगा यहाँ से, ये नौ, तो x बराबर हमारे पास क्या आ जाएगी तीन। ये तीन मीटर की हमारे पास क्या आ जाएगी यहाँ से, इसकी हमारे पास ऊंचाई आ जाएगी। ये पांच है, ये चार है, ये तीन, बस ये हमने ऊंचाई यहाँ पर ज्ञात कर ली कि यक्स जो हमारे पास दीवार की ऊंचाई है वो तो आ गई। अब हमें एक चीज और ज्ञात करने को रह गई कि ये जब खींचा हमने दो सेंटीमीटर पर सेकंड की दर से इस तरफ, तो ये किस दर से नीचे आई, इसमें घटाव कितना हुआ है, कितनी दर से घटी है, वो हमें ज्ञात करना है। तो एक बार फिर से हमें पाइथागोरस प्रमेय ही लगानी पड़ेगी और कोई ऑप्शन नहीं है। फिर से एक बार पुनः लिखते हैं हम, पुनः त्रिभुज ए पी बी में, ठीक, ए पी बी में हम लिखते हैं, हमारे पास ए पी का स्क्वायर प्लस बी पी का स्क्वायर बराबर है ए बी के होल स्क्वायर के, ठीक, ये लंब का स्क्वायर आधार का स्क्वायर बराबर कर्ण का स्क्वायर। एपी के स्क्वायर की अगर आप बात कर लें तो एपी का स्क्वायर अभी हमने निकाल लिया, ये तीन है, सीधा तीन स्क्वायर रख दो यहाँ पर, तीन स्क्वायर। बीपी हमारे पास क्या है, बीपी हमारे पास चार है, ये चार रख दो यहाँ पर। ऐसा करते हैं, हमें तो निकालना ना परिवर्तन की दर, तो वैल्यू ना रखो, एक सेकंड रुको, एक सेकंड, मान रख देंगे तो कोई फायदा नहीं, वो तो हमारे पास एपी तो हमने निकाल ही लिया। एपी का स्क्वायर यहाँ पर हमारे पास क्या था, ये एक्स स्क्वायर है, ये वाई स्क्वायर है, ठीक, और ये हमारे पास क्या है, ये पांच का स्क्वायर है बी, ठीक, ये हमने रख दिया, कोई दिक्कत नहीं। अभी एक्स रखा, ये वाई रखा, क्योंकि हमें परिवर्तन की दर चाहिए, मतलब इसका पहले हम समय के सापेक्ष अवकलन कर देते हैं, तब हमें यहां से dx अपॉन dt मिल जाएगा। अब यहां से क्या करते हैं, इसका हम x के सापेक्ष अवकलन कर देते हैं और कुछ नहीं। अगर हम वहां पे वैल्यू रखेंगे उससे कोई फायदा नहीं, x के सापेक्ष अवकलन, x नहीं t के सापेक्ष, क्योंकि हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए dx अपॉन dt, तो t के सापेक्ष अवकलन करने पर, तो t के सापेक्ष जब अवकलन करोगे तो ये क्या हो जाएगा, ये सर हो जाएगा two x d x upon d t, two y d y upon d t और इक्वल टू जीरो, क्योंकि पांच का स्क्वायर पच्चीस होगा और पच्चीस का अवकलन जो होगा वो जीरो हो जाएगा क्योंकि कांस्टेंट है। बस एक ही काम करना था, क्वेश्चन आसान हो गया। अब x y सबकी वैल्यू तुम्हारे पास है, dy अपॉन dt की वैल्यू भी है, बस dx अपॉन dt जो ज्ञात करना है उसकी वैल्यू निकाल लेंगे। पहले ऐसा करते हैं, इसको उस साइड लिख लेते हैं, बीच में प्लस है टू, यहां से हम क्या करते हैं, पहले dx अपॉन dt की वैल्यू निकालना है ना, तो two x d x upon d t, इसको उस साइड ले जाते हैं, तो माइनस का two y d y upon d t, two से टू उड़ा दो, तो यहां से dx अपॉन dt कितना आ गया, माइनस का y upon x d y upon d t, minus y upon x. अच्छा एक चीज इसमें बहुत सोचने की बात है, अगर छोटी सी गलती हो गई तो मामला गड़बड़ हो जाएगा। dy अपॉन dt हमें टू सेंटीमीटर पर सेकेंड दिया है, ये मीटर में है, ये मीटर में है, ये मीटर, सारी लंबाइयां मीटर में है, बस परिवर्तन की दर सेंटीमीटर पर सेकेंड दी है। इसको ऐसा करो, इसको भी मीटर पर सेकेंड लिख लो, तो सेंटीमीटर में है, मीटर में बदलेंगे तो दो बटे सौ मीटर पर सेकेंड हो जाएगी। ये बात तो समझ में आ गई कि इसको हम क्या लिख सकते हैं, दो बटे सौ मीटर पर सेकेंड, क्योंकि यहाँ पर ये सेंटीमीटर है, इसको मीटर में बदलना है तो सौ से भाग कर दो, तो दो बटे सौ मीटर पर सेकेंड आ जाएगी। तो यहाँ पर जो मान रखेंगे वो दो बटे सौ रखेंगे, किसका मान, जो हमारे पास x d y upon d t का मान है, बस रख दो। Minus y upon x, y की वैल्यू रख दो फोर, तो माइनस फोर, एक्स की वैल्यू कितनी है थ्री, थ्री रख दो, d y upon d t अभी निकाला दो बटे सौ, और यहां से हमारे पास इसको काट छाट लो जो कट जाए, जितना कट जाए, चार एकम चार, चार दूना आठ, चार पंचे बीस, पच्चीस, पचास, दो ही बाई यही आएगा बस, माइनस दो बटे पच्चीस, पच्चीस पचास, दस पचहत्तर, माइनस का दो बटे पचहत्तर, और यहाँ से क्या हो जाएगा d x upon d t, x upon t, मतलब मीटर पर सेकेंड में हमारे पास क्या आ जाएगा आंसर। और देखो माइनस का आ रहा है, माइनस क्या डिनोट कर रहा है कि ये दर घट रही है, तो dx अपॉन dt में जो परिवर्तन की दर है वो माइनस दो बटे पचहत्तर मीटर पर सेकेंड की यहाँ पर क्या दर हो जाएगी। बस यही काम करना है और कुछ नहीं, इतना ही काम से आपका आसान हो जाएगा काम। क्लियर है बात सभी को? बस दो बार हमें पाइथागोरस प्रमेय लगानी थी, एक बार इसलिए लगाई क्योंकि ये लंबाई हम निकालें, क्योंकि एक्स वैल्यू में यहाँ पे जरूरत पड़ती है। देखो यहाँ पे एक्स की वैल्यू हमने रखी है ना तीन, अगर हम डायरेक्ट यहाँ पे टी के सापेक्ष अवकलन करते तो ये ऐसा कुछ बनता, फिर भी हमें एक्स निकालना पड़ता, तो फिर हम एक्स निकालने के लिए ये करते। तो एक्स निकालने के लिए आपको एक बार एक्स की पाइथागोरस प्रमेय लगाकर एक्स की वैल्यू निकाल लो। दोबारा जब अब एक्स यहाँ पे पाइथागोरस प्रमेय लगाओ तो यहाँ मैं इसको एक्स माना, इसको वाई माना है, ये पांच है, तो फिर टी के सापेक्ष अवकलन करके dx upon dt बनाओ, क्योंकि हमें निकालना क्या है, हमें तो dx upon dt निकालना है। तो जब तक वो बनेगा नहीं हम निकालेंगे कैसे, तो वो बनेगा कैसे जब इसका टी के सापेक्ष हम अवकलन करेंगे। तो इसका जब टी के सापेक्ष आप अवकलन करोगे तो यहाँ से dx upon dt, dy upon dt बनेगा। dy upon dt हमें क्वेश्चन में गिवन है, dx upon dt निकालना है, आराम से आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है सभी को? बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और अच्छा क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना है, सिंपल आसान वे में इससे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। निगेटिव साइन यही डिनोट कर रहा है कि दर घट रही है, इससे आइडिया लगता है कि हमारा क्वेश्चन सही चल रहा है। निगेटिव आया मतलब कि हाँ ये हमें सर पता है निगेटिव इसलिए आया है क्योंकि यहाँ पर इसने बोला था कि इसकी ऊंचाई किस दर से घट रही है, और वैसे भी हमें पता है कि यहाँ खींचेंगे इधर तो ये घटेगा ही, हमेशा घटेगा, घटेगा तो निगेटिव आएगा। क्लियर? बढ़िया क्वेश्चन है, सबको क्लियर है ना? चले आगे अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये भी बढ़िया क्वेश्चन है। चौदह नंबर क्वेश्चन मैंने लिया हुआ है, कह रहा है एक पाइप से रेत 12 सेंटीमीटर पर सेकेंड की दर से गिर रही है। गिरती रेत जमीन पर एक ऐसा शंकु बनाती है जिसकी ऊंचाई सदैव आधार की त्रिज्या का छठा भाग है। रेत से बने शंकु की ऊंचाई किस दर से बढ़ रही है जबकि ऊंचाई 4 सेंटीमीटर दी गई है। फिगर बना लेते हैं इसका भी। देखो यहां पर फिगर बनाना इंपॉर्टेंट था <clears throat> कि फिगर जब बन गया तो समझ में आया, और क्वेश्चन जब आएगा तो इसका फिगर बनाकर ही आओगे, तभी क्वेश्चन आसानी से क्लियर होगा कि कैसे पाइथागोरस प्रमेय कहां लगा रहे हो। यहां पर वैसे फिगर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर डायरेक्ट आपको करने बैठ जाओगे तो कर लोगे, लेकिन थोड़ा आइडिया लग जाएगा कि हो क्या रहा है। मैं देखो बना के देखता हूं, यहाँ पे दो क्या हो रहा है। एक मान लो पाइप है, कुछ इस प्रकार से मैंने मान लिया ये पाइप है, ठीक। इस पाइप से क्या हो रहा है, रेत यहां से गिर रही है, यहां से क्या है, रेत गिर रही है, ठीक, कुछ इस प्रकार से यहां पर रेत गिर रही है, ठीक। जब ये रेत गिरी यहां पर तो उसने कुछ शंकु बना लिया। यहां पर हमेशा देखोगे रेत आपने लोगों ने अगर गिराई होगी तो वो शंकु के शेप में ही गिरती है। कुछ इस प्रकार से जब रेत गिरी तो यहाँ से जब रेत ऐसी गिरी तो ये शंकु बना लिया। फिगर इंपॉर्टेंट नहीं है, ये नहीं सोचना कि सर फिगर एग्जाम में बनाना है, लेकिन क्लियरिटी मिल जाएगी। टाइम है तो बना देना अच्छा सा, अच्छा ही से बनाना, ऐसा नहीं कुछ गलता सा बना दिया, मेरी तरह नहीं, थोड़ा अच्छा सा स्केल स्केल लेके, मुझे हाथ से बनाना इसलिए। तो रेत यहाँ से गिर रही है और कुछ शंकु का शेप ले रही है। अब इसने क्या कहांगे कि रेत जो है 12 सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड की दर से गिर रही है। अब यहाँ पे क्या है, सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड, तो हमें तुरंत आइडिया लग गया कि ये डीवी अपॉन dt दिया गया है। सेंटीमीटर क्यूब मतलब आयतन होता है, तो ये 12 सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड जो हमें दिया गया है, ये हमें क्या दिया गया है, आयतन दिया गया है। ठीक, बात क्लियर है यहाँ तक। चलो अब कह रहा है गिरती रेत जमीन पर जो शंकु बनाती है जिसकी आधार सदैव, आधार जो है जिसकी ऊंचाई सदैव आधार की त्रिज्या का छठा भाग है। अगर हम इसका ऊंचाई मान लें, ऊंचाई हमेशा ये लंबवत ऊंचाई होती है, ये ना ले लेना, तिर्यक ऊंचाई एल होती है, और ये आधार हमने मान लिया, ऊंचाई हमने ये एच मान ली, आधार हमने ये आर मान लिया। जो इसकी ऊंचाई है, ऊंचाई मतलब एच जो है वो आधार का छठा भाग है, एक बटा छह, यही तो कह रहा है। उसकी ऊंचाई सदैव आधार की त्रिज्या का छठा भाग है, तो ऊंचाई जो एच है वो आधार की त्रिज्या जो ये आर है इसका छठा भाग है, एक बटा छह। तो यहां से हमने लिख दिया एच बराबर एक बटे छह आर, ये प्रश्नानुसार इस लाइन से हमने लिख दिया। कह रहा रेत से बने शंकु की ऊंचाई किस दर से बढ़ रही है। अच्छा, शंकु की ऊंचाई किस दर से बढ़ रही है, मतलब D H upon D T जो है ये हमें ज्ञात करना है क्वेश्चन में। ये बात तो हमें क्लियर हो गई। ये तो कह रहा है रेत से बने शंकु की ऊंचाई, ये ऊंचाई किस दर से बढ़ रही है, मतलब D H upon D T जो है समय के सापेक्ष जो इसमें परिवर्तन हो रहा है, जो बढ़ रही है, वो हमें ज्ञात करना है। जबकि ऊंचाई एच बराबर चार सेंटीमीटर हमें दिया गया है, एच बराबर हमें चार सेंटीमीटर क्वेश्चन में गिवन है, यहां से हम ये देख सकते हैं। इतनी बातें हमें दी गई है, हमें D H upon D T ज्ञात करना है, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। अब सबसे पहली चीज, अब हमें एक ही चीज यहां पर पता है कि सर ये dv अपॉन डी टी जो है वो हमारे पास 12 सेंटीमीटर पर सेकेंड है। मतलब अगर शंकु की हम बात करें तो शंकु का आयतन वैसे होता क्या है, शंकु का सर जो आयतन होता है v बराबर वो एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच होता है, ठीक। अब बहुत इंपॉर्टेंट चीज यही होता है, शंकु आयतन एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच. अब यहां पर आर भी है, यहां पर एच भी है, हमें पूरे को एक में रखना पड़ेगा, या तो आप आर में रखो या पूरा एच में रखो। किस में रखना चाहिए? अच्छा, किसी के दिमाग में कोई चीज आ रही है कि यहां से हम आर की वैल्यू भी ज्ञात कर सकते हैं, एच की भी, एच बराबर आर बटे छह भी रख सकते हैं और आर बराबर छह एच भी रख सकते हैं, कि आर बराबर अगर लिखे तो छह का इधर गुणा कर देंगे। तो यहां पर आर में वैल्यू पूरी इक्वेशन रखें या एच में रखें, किसी के दिमाग में आ रहा है कि क्या रखना सही होगा, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने एच बराबर आर बटे सिक्स यहां पर रख दिया तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा? अगर एच बराबर आर बटे छह रखोगे तो पूरी समीकरण आर में हो जाएगी। अब आप अगर dv अपॉन डी टी निकालोगे तो यहाँ पे d r upon D T बनेगा, आर यहाँ पे वाले पद रहेंगे, आर वाले पद रहेंगे तो d r upon D T बनेगा। जबकि क्वेश्चन में तुम्हें क्या ज्ञात करना है, d h upon D T, मतलब ऊंचाई में परिवर्तन की दर ज्ञात करनी है। तो यहां से क्या करोगे, यहां से आप कुछ नहीं, आर बराबर निकालोगे सिक्स एच, यहां से हम लिख सकते हैं ना आर बराबर सिक्स का इधर गुणा करके, तो यहां पर आर की जगह वैल्यू रख दो one upon three pi six h, और यहां से इसका हो जाएगा स्क्वायर और गुणे में एच। तो यहां से v बराबर हो जाएगा एक बटे तीन और छचरंग छत्तीस हो जाएगा पाई एच स्क्वायर और ये एच, तीन से इसको काट दो, तीन एकम तीन, तीन दूना छह, तो v बराबर हो जाएगा बारह पाई एच क्यूब।
ये हमारे पास आ गया एच के पदों में इस शंकु का आयतन। समझ में आया क्योंकि आर की जगह क्यों रखा, एच की जगह ये आर बटे छह क्यों नहीं रखा, क्योंकि यहां पर फिर आर के पदों में बनता, या आर बनता, आर बनता तो dv अपॉन dt जब यहाँ निकालते तो यहाँ पर dr upon dt बनता, और dr upon dt का हमें कोई मतलब नहीं ना हमें क्वेश्चन में कहीं दिया गया है ना कहीं हमें ज्ञात करना है, तो हमें ज्ञात क्या करना है, dh upon dt। अगर हम यहाँ पे r की जगह h की वैल्यू रखेंगे तभी dh upon dt बनेगा। तो ये टिक करना दिमाग में बहुत इंपॉर्टेंट है कि कब कहां पर क्या रखना है। अब इसका अवकलन कर दो समय के सापेक्ष, तो समय के सापेक्ष अवकलन कर दिया dv upon dt, बारह पाई तो कांस्टेंट है, h का हो गया टू एच स्क्वायर और ये बन गया dh upon dt, जो कि हमें ज्ञात करना। H जो बना है वो हमें क्वेश्चन में गिवन है, कहां पे h given है, h, जबकि इसकी ऊंचाई चार सेंटीमीटर, h बराबर चार सेंटीमीटर में दिया गया, तो dv upon dt जो हो गया वो हो गया बारह पाई। अच्छा dv upon dt भी तो दिया गया, रख दो उसकी वैल्यू। dv upon dt कितना दिया गया है, ये भी बारह दिया गया है, तो बारह सब सेंटीमीटर में चल रहा है, कोई मीटर में तो नहीं है, सब सेंटीमीटर सेंटीमीटर, ठीक है। टू एच स्क्वायर, एच की वैल्यू क्या हो जाएगी, चार का स्क्वायर, चार का स्क्वायर, और ये हो गया dh upon dt। जो कैंसिल हो रहा है उसको काट दो, ये कट गया, ठीक। चार चौको सोलह, सोलह और सोलह दूना कितना हो जाएगा, चार चौको सोलह दूना बत्तीस पाई, तो यहां से हो जाएगा dh upon dt। कहीं पे कुछ हुआ है क्या, तीन एकम तीन, तीन दूना छह, तो बारह पाई छह रंग छत्तीस होता है, ठीक है, एच स्क्वायर सही है ना, कोई दिक्कत तो नहीं, कोई नहीं, देखते हैं कैलकुलेशन देख लेना एक बार। dh upon dt कितना हो जाएगा, चार चौको सोलह दूना बत्तीस पाई, तो मतलब एक बटे बत्तीस पाई, और यहाँ से h है, h मतलब है ऊंचाई, तो सेंटीमीटर पर सेकेंड, ठीक, dh upon dt आ गया एक बटे बत्तीस पाई सेंटीमीटर पर सेकेंड। कैलकुलेशन एक बार चेक कर लेना, बाकी सही है, कोई दिक्कत नहीं है। h की वैल्यू यहाँ से रख दी तो सिक्स आर हो गई, ठीक, सिक्स आर है, ये चार सेंटीमीटर क्वेश्चन में गिवन थी, ये भी बारह सेंटीमीटर गिवन थी, एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच हो गया, आर की जगह हमने यहाँ पर सिक्स एच रख दिया, तो छह रंग हो गया छत्तीस, एच स्क्वायर हो गया, एच स्क्वायर ये एच क्यूब हो गया, तीन से इसको काट लिया, एक बटे तीन होता है, ठीक, फार्मूला एक बार देख लेना, एक बटे तीन ही होता है, हाँ एक बटे तीन होता है पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है, ठीक है, यही आएगा। तो एक बटे बत्तीस पाई इस, एक बटे बत्तीस पाई सेंटीमीटर पर सेकेंड इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। बाकी पैटर्न आपको पता चल गया कि कैसे क्वेश्चन को करना है। तो यहाँ पर हमारे पास देखो ये फिगर देखो, इसमें इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, फिगर का कोई रोल नहीं है अगर चीजें पता है, लेकिन थोड़ा आइडिया लग जाता है, थोड़ा समझ में आ रहा है कि क्या चीजें हो रही है, कुछ शंकु बन रहा है, इससे आर और एच हो रही है, तो बस उससे लगा तो अगर नहीं बनाओगे तो चल जाएगा। ये ना सोचना कि सर फिगर बनाना है, क्वेश्चन भी पूछने लगोगे ना सर फिगर बनाना है एग्जाम में, इंपॉर्टेंट है फिगर बनाना, ये दिमाग में क्वेश्चन बहुत रहता है ना कि फिगर सर बनाना है, फिगर आएगा सर क्वेश्चन बनाने में, नहीं बनाएंगे तो नंबर कट जाएगा क्या, नहीं कट जाएगा भाई, बना दोगे तो अच्छा ही रहेगा, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक, कोई दिक्कत तो नहीं, सभी चीज समझ में आ रही है? अच्छा ऐसा तो नहीं चल रहा है कुछ भी चल रहा है, अच्छा चैप्टर है यार, बहुत बहुत ये राशियों में परिवर्तन की दर के क्वेश्चन तो बहुत ही आसान होते हैं, बेहद सिंपल क्वेश्चन होते हैं, बस फार्मूले याद रखने।
ठीक है, ठीक, चल लेते हैं आगे। अब अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। एक इस प्रकार का क्वेश्चन और दिया गया, उदाहरण नंबर पांच दिया गया है। लिखा बहुत गंदा सा है लेकिन क्वेश्चन बेहद आसान है। पढ़ो क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्योंकि लिखा जो लिखा भी है वो भी बहुत क्लिष्ट हिंदी में लिखा हुआ है। कह रहा है किसी वस्तु की एक्स इकाइयों का उत्पादन कुल लागत सी एक्स रुपए में हमें दिया गया है। सी एक्स का मतलब समझ रहे हो, जैसे सी एक्स में मतलब एक्स के रूप में एक फलन दिया गया, जैसे एफ एक्स होता है वैसे सी के रूप में एक फलन दिया गया है। कुछ लागत का हमारे पास फलन का वो दिया गया, मार्जिनल कॉस्ट वगैरह का, उसी के लिए कॉस्ट का कोई हमारे पास फलन दिया गया है, cost C for cost, X में कोई फलन दिया गया, उससे कोई लेना देना नहीं। ये कुछ फलन हमें इस प्रकार से गंदा सा दिया है। कह रहा से प्रदत्त है, प्रदत्त मतलब वही दिया गया, उसी का फलन ये रूप दिया गया। सीमांत लागत ज्ञात कीजिए। आधे लोग सीमांत लागत सर क्या होती है, लिखा है इसी में आगे क्या है सीमांत लागत। सीमांत लागत ज्ञात कीजिए जब तीन इकाई उत्पादित की जाती है, जहां सीमांत लागत मार्जिनल कॉस्ट जिसे बोलते हैं से हमारा अभिप्राय है किसी स्तर पर उत्पादन के संपूर्ण लागत में तत्कालीन परिवर्तन की दर से। दिया तो गया है लेकिन पता ही नहीं है कि क्या दिया गया है, पढ़ के लगता है सर पता ही नहीं क्या दिया है कि जहां सीमांत लागत से हमारा अभिप्राय है किसी स्तर पर उत्पादन के संपूर्ण लागत में तत्कालीन परिवर्तन की दर। आहा, बड़ा कठिन कुछ संस्कृत में ऐसा लग रहा लिखा, कुछ नहीं दिया है। जो ये हमारे पास सी एक्स दिया है, सीमांत लागत कुछ नहीं होता है, सीमांत लागत सिंपल सी डैश एक्स होता है बस। तत्कालीन परिवर्तन की दर ही तो पूछ रहा है। और अवकलन होता क्या है, जब हम अवकलन करते हैं किसी किसी राशि में परिवर्तन की दर ही देखते हैं, इंस्टेंट उसमें परिवर्तन की दर क्या है, तत्कालीन भाव से जो उसमें परिवर्तन की दर होती रही होती है, एक्स दिया गया कोई फलन टी के सापेक्ष अवकलन कर रहे हैं तो समय के सापेक्ष उसमें तत्कालीन कितना परिवर्तन आया, थोड़े समय में कितना परिवर्तन आया, तत्कालीन मतलब बहुत अल्प समय में, तो dx अपॉन dt ही यहां पर ज्ञात करना है। इसका मतलब cx का हमें अवकलन ही करना है, केवल c डैश एक्स निकालना है। तो बस c डैश एक्स निकाल दो, वही सीमांत लागत है। सीमांत लागत का मतलब यहां पर c डैश एक्स से है, वही कह रहा है तत्कालीन परिवर्तन की दर बताओ। cx हमें क्या दिया गया लिख लो, cx दिया गया, क्वेश्चन सिर्फ तीन लाइन का है, जीरो दशमलव जीरो जीरो पांच एक्स स्क्वायर माइनस जीरो दशमलव जीरो दो एक्स स्क्वायर, ये एक्स क्यूब है, ठीक, और प्लस का तीस एक्स और प्लस का पांच हजार। सी डैश एक्स निकाल दो ना, सी डैश एक्स मतलब कि अवकलन कर दो इसका, ठीक है, एक्स के सापेक्ष अवकलन कर रहे हैं, कर दो। तो यहां से कितना हो जाएगा, ये तो रहेगा जीरो दशमलव जीरो पांच, ये नीचे आ जाएगा टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक, माइनस का ये हो जाएगा जीरो दशमलव जीरो दो, यहां से कितना आ जाएगा, ये टू एक्स आ जाएगा, प्लस तीन सौ तीस एक्स का करेंगे तीस हो जाएगा, पांच हजार का जीरो हो जाएगा, कांस्टेंट है, एक्स का वन हो जाएगा तो सिंपल तीस हो जाएगा। अब क्या ज्ञात करना है, सिंपल देखो सी डैश एक्स पहले लिख ही लेते हैं, सी डैश एक्स क्या हो जाएगा, दो दूला एक से कितना हो जाएगा, दो का गुणा कर दो इसमें, कहाँ पे गया, थ्री एक्स स्क्वायर था ना, हाँ थ्री, अच्छा थ्री नीचे आएगा ना, थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक, यहाँ पर टू एक्स, तीन का इधर गुणा कर दो, जीरो दशमलव जीरो पाँच दिया पंद्रह एक पाँच एक्स स्क्वायर माइनस इधर दो से गुणा कर दो, जीरो दशमलव जीरो चार एक्स और प्लस का तीस। अब क्या करना है, ये सी डैश एक्स आ गया, सीमांत लागत आ गई। अब तीन इकाई उत्पादित की जाती है तो कितना कॉस्ट होएगा वो हमें मार्जिनल कॉस्ट बताना है। तीन इकाई जब उत्पादित कर दी तो सीमांत लागत कितनी हो गई, तो सी डैश थ्री निकालना है, मतलब एक्स बराबर तीन पर सीमांत लागत क्या होगी, बस जहां जहां एक्स दिख रहा है वहां पे तीन रख दो, कुछ नहीं करना। जीरो दशमलव जीरो एक पाँच, तीन का स्क्वायर हो जाएगा नौ माइनस जीरो दशमलव जीरो चार गुणे तीन प्लस का तीस। भाई इसको सॉल्व कर लेना, कैलकुलेशन कर दें क्या, कर लोगे यार, इतना तो हमें परेशान करोगे। पंद्रह नौया होता है एक सौ पैंतीस, तो एक सौ पैंतीस माइनस चार तिया बारह एक दो प्लस तीस, ये हो जाएगा सी डैश थ्री बराबर तीस दशमलव एक तीन पाँच माइनस जीरो दशमलव एक दो, ठीक, चार तिया बारह। आप घटा दो भाई इसको, एक दो मतलब पाँच एक जीरो दशमलव तीन जीरो, यही आ जाएगा। ये लागत है, रुपए में होगी तो भाई इकाई लिखिए, इकाई लिख दो केवल, रुपए होता तो रुपए लिख देते, अब इकाई लिखा है तो केवल इकाई लिख दो, यूनिट लिख दिया करो, बहुत इंपॉर्टेंट रहता है इकाई। तो तीस दशमलव जीरो एक पाँच जो इकाई जो होगी वो इसकी लागत हो जाएगी। बस चार पांच लाइन का क्वेश्चन है, क्वेश्चन गंदा सा दिया हुआ है, बस इसका एक्स के सापेक्ष अवकलन कर दो, जितने पे पूछ रहा है उतने पर उसका मान रख दो, आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पांच ये दिया गया है गंदा संदा सा, इस प्रकार का एक क्वेश्चन ये है, और क्वेश्चन ये पूछा जाता है और तीन से चार नंबर में ये क्वेश्चन बन जाता है, सिर्फ इतना क्वेश्चन। एक ऐसा ही सेम क्वेश्चन अगला एग्जाम्पल छह दिया गया, ये तुम लोग करोगे एच डब्ल्यू में, कुछ काम खुद से भी करोगे, मैं दिख रहा हूँ। ये सेम क्वेश्चन है, कह रहा है एक्स वाई विक्रय मूल्य प्राप्त करने के लिए आर एक्स एक फलन दे दिया गया, ये आर एक्स दिया गया, कुछ नहीं सोचो, आर एक्स जो दिया गया है इसका एक्स के सापेक्ष अवकलन कर दो और फिर आर एक्स बराबर पांच पर इसका मान निकाल दो, वही हमारे पास सीमांत आय हो जाएगी। सीमांत आय मतलब यही, यहाँ पे क्या करना है, पहले आर डैश एक्स निकालोगे, फिर आर डैश एक्स में बाद क्या निकालोगे, एक्स बराबर पांच पर मान आर डैश फाइव निकाल दोगे, आंसर आ जाएगा, कुछ नहीं करना है। ये क्वेश्चन ट्राई करोगे, सेम इसी पैटर्न का क्वेश्चन है, ये तो, तो भी दशमलव में थोड़ा करना था, वो तो कुछ भी नहीं है। दो नीचे लाओगे छह एक्स, यहाँ से छह एक्स और छत्तीस आ जाएगा, एक्स की जगह पाँच रख दोगे तो पाँच छः एक सौ छत्तीस और छः पच्चीस तीस और छत्तीस कर दोगे छाछठ, छाछठ होगी इसकी कास्ट, और छः एक्स और प्लस छत्तीस इसका वो हो जाएगा क्या, सीमांत आय फलन में, ठीक है, यही सही कर रहा है क्वेश्चन। तो ये बात हो गई हम लोगों की सिक्स पॉइंट वन के बारे में। सिक्स पॉइंट वन एक्सरसाइज जो है वो हम लोगों ने फिनिश कर ली। इसी प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं, पहले मैक्सिमम सारे कॉन्सेप्ट के क्वेश्चन करा दिए हैं, आप क्वेश्चन ट्राई करना, जो मैंने बताया बस इसी प्रकार के क्वेश्चन, बस फार्मूले कहीं ना कहीं लग रहे होंगे, किसी की वैल्यू कहीं उठा के रख दोगे आपका आंसर आ जाए, बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं। इसी प्रकार के सारे क्वेश्चन दिए गए, मैंने अच्छे लेवल के सारे क्वेश्चन करा दिए। अब इसके बाद बात शुरू करते हैं वर्धमान और ह्रासमान फलन के बारे में। बेहद इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग फंक्शन क्या होते हैं इनके बारे में बात करते हैं। बेसिकली चार प्रकार के हैं, वर्धमान और ह्रासमान, निरंतर वर्धमान, निरंतर ह्रासमान, वर्धमान और ह्रासमान। थोड़ा थोड़ा अंतर होता है निरंतर वर्धमान और निरंतर या केवल वर्धमान में, या निरंतर ह्रासमान या केवल ह्रासमान में। किसी किसी बुक में एक ही चीज के माध्यम से समझा दिया गया, लेकिन हल्का सा अंतर होता है, वो अंतर भी समझ लेंगे। अंतर होता है, ऐसा नहीं है कि एकदम सेम बात है, दोनों में अंतर होता है, उसको भी समझ लेंगे। क्या होता है देखो समझते हैं। चार प्रकार के होते हैं। मान लो निरंतर वर्धमान की अगर बात करें, जैसे ये x के सापेक्ष y जो है हमारे पास लगातार बढ़ रहा है, जैसे ऐसे x में बढ़ रहा है वैसे वैसे y में भी बढ़ रहे हैं, तो निरंतर ये क्या हो गया वर्धमान। ऐसे ही निरंतर ह्रासमान, जैसे ऐसे इधर इधर घट रहे हैं उधर भी घट रहे हैं, दोनों तरफ से घट रहे हैं, मतलब निरंतर ह्रासमान। तीसरा प्रकार क्या हुआ कि थोड़ा बढ़े फिर थोड़ी देर रुके फिर बढ़े, तो ये होता है वर्धमान फलन। ऐसे क्या हुआ, थोड़ी देर घटे फिर रुके फिर घटे, तो ये क्या हो गया हमारे पास ह्रासमान फलन। पहला प्रकार हमने जो लिखा है ये, ये कौन सा फलन है, मैं इधर साइड में लिख देता हूं। चार प्रकार है, चारों प्रकार में लिख देता हूं। ये हमारे पास हो गया निरंतर वर्धमान, ठीक, फलन, निरंतर ह्रासमान फलन, ह्रासमान फलन, ठीक। ये हमारे पास थर्ड वाला हो गया, ये पहला हो गया, ये दूसरा हो गया, ये तीसरा। तीसरा हमारे पास है वर्धमान फलन। रिवीजन चल रहा है तो थोड़ा जल्दी में ही करेंगे इसको, प्रॉपर आप डिटेल में कोई डेरिवेशन नहीं करेंगे। इतना बता दें कि क्वेश्चन आपके आसान से होने लगे। ह्रासमान फलन, ह्रासमान फलन, ये चार प्रकार के बेसिकली फलन है। एक निरंतर वर्धमान है जो लगातार बढ़ता है, निरंतर ह्रासमान मतलब लगातार घट रहा है, कहीं बीच में कुछ और नहीं हो रहा है। यहाँ पे वर्धमान में क्या होता है कि कभी घट चढ़ बढ़ तो रहा है लेकिन थोड़ी देर के लिए रुक गया, यहाँ पर, यहाँ पे जीरो हो गया और फिर उसके बाद फिर बढ़ा, सीधी लाइन मिल गई एकदम। यहाँ पर क्या हुआ, घटा लेकिन लगातार नहीं घटा, थोड़ी देर रुक गया, मतलब बढ़ेगा नहीं बीच में, थोड़ी देर रुक गया फिर घट गया, तो ये क्या हो गया, ह्रासमान फलन हो गया। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर एफ डैश एक्स जो होता है वो ग्रेटर देन जीरो होता है।
आप कहीं पर भी अवकलन करोगे, एफ डैश एक्स जो निकालोगे वो हमेशा ग्रेटर देन जीरो होता है। एफ डैश एक्स का मतलब अच्छा क्या होता है, ये बात हमें पता है, इसको dy by D x बोलते हैं और इसी को स्पर्श रेखा की प्रवणता भी बोलते हैं, जिसे हम टेन थीटा से भी लिखते हैं। ये बात आपको पता है ना, इसी को स्पर्श रेखा की प्रवणता भी बोलते हैं, जिसे टेन थीटा से लिखते हैं। अगर आप इसको पीछे बढ़ा दो तो ये जो कोण बनता है एक्स अक्ष के साथ, जो ये कोण बनाता है ये थीटा, ये इसी का टेन जो होता है वो क्या होता है, वो अवकलन ही होता है, वो एक प्रकार से डिफरेंशिएशन होता है। तो टेन थीटा न्यून कोण होता है, इसलिए एफ डैश एक्स हमेशा ग्रेटर देन जीरो रहता है। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर जो ये इसको अगर पीछे बढ़ाओगे, यहाँ पर जो ये कोण बनता है ये थीटा, ये अधिक कोण हो जाता है, सेकंड चतुर्थांश में चला जाता है। थीटा प्रथम चतुर्थांश में टेन पॉजिटिव है, इसलिए एफ डैश एक्स हमेशा कैसा रहता है, पॉजिटिव, ग्रेटर देन जीरो रहता है। यहाँ थीटा अधिक कोण हो जाता है, सेकंड चतुर्थांश में चला गया। यहाँ पर एफ डैश एक्स क्या होता है, हमेशा लेस देन जीरो होता है, जीरो से छोटा होता है, क्योंकि न्यून कोण जो होगा वो अधिक कोण में परिवर्तित हो चुका होगा और सेकंड चतुर्थांश में टेन थीटा हमेशा पॉजिटिव निगेटिव रहता है, इसलिए एफ डैश एक्स क्या होता है, लेस देन जीरो होता है। यहां पर क्या होता है, यहां पर f dash x greater than और इक्वल टू जीरो होता है। इक्वल टू क्यों हो गया, यहां पर तो आपको पता है कि यहां पर भी न्यून कोण बनेगा, यहां पर भी, यहां पर भी एफ डैश एक्स जो होगा वो ग्रेटर देन जीरो होगा, यहां पर भी एफ डैश एक्स जो होगा वो ग्रेटर देन जीरो होगा। लेकिन यहां पर क्या हो जाता है, यहां पर देखो, यहां पर ये ये चीज, यहां पर जो एफ डैश एक्स है वो इक्वल टू जीरो है। क्यों? क्योंकि ये जो इसका अगर थीटा देखो तो एक्स अक्ष के समांतर है, एक्स अक्ष के समांतर मतलब theta equal to zero degree, क्योंकि एक्स अक्ष के साथ कोण क्या बनेगा, जीरो डिग्री बनेगा, और टेन थीटा टेन जीरो का मान क्या होता है, जीरो, तो इसलिए यहां पर इक्वल टू जीरो भी आ जाता है, क्योंकि यहां पर f dash x equal to zero. Same ऐसा यहां पर क्या होता है, यहां पर भी कि f dash x, f dash x less than equal to zero होता है, क्योंकि यहां पर तो एफ डैश एक्स हमें पता है लेस देन जीरो है, यहां पर भी f dash x less than zero है। ये तो बात समझ में आ रही है, लेस देन जीरो। ये देखो अधिक कोण बनेगा, यहां पर भी ये अधिक कोण बनेगा, नब्बे डिग्री से बड़ा कोण बनेगा, थीटा हमारे पास यहां पर सेकंड चतुर्थांश में जाएगा, निगेटिव हो जाएगा, टेन निगेटिव हो जाएगा, इसलिए लेस देन जीरो, इस दिन लेस देन जीरो। यहां पर लेकिन क्या होता है, समांतर रेखा हो जाती है, यक्स अक्ष के जस्ट समांतर हो जाती है, तो यहाँ पर जो अवकलन होगा टेन एक्स जो टेन थीटा आएगा वो इक्वल टू जीरो आएगा, तो अवकलन जीरो होगा, इसलिए f dash x equal to zero होता है, इसलिए f dash x less than equal to zero आ जाता है। बस यही बेसिक सा डिफरेंस है, ग्रेटर देन ये भी ग्रेटर देन है, बस यहाँ पर जीरो हो सकता है, यहाँ पर कभी जीरो नहीं होगा, किसी भी परिस्थिति में जीरो नहीं आएगा। यहाँ पर भी ये जीरो हो सकता है, यहाँ पर किसी भी परिस्थिति में जीरो हो सकता है, मतलब यहाँ पर परिस्थिति में जीरो हो सकता है, यहाँ पर कभी जीरो नहीं होगा, क्योंकि ये सीधा चलेगा, सीधा घटता रहेगा, कभी रुकेगा नहीं, तो इसलिए लेस देन जीरो। यहाँ पे इक्वल टू साइन इस वजह से आता है कि कभी कभी ये जीरो भी बीच में हो जाता है। तो ये बेसिक सी बात हो गई वर्धमान और ह्रासमान फलन के बेसिक चार प्रकार के ये हमारे पास फलन होते हैं। निरंतर वर्धमान क्या है, निरंतर ह्रासमान क्या है, वर्धमान क्या है और ह्रासमान क्या है। एक जैसे हम एक फलन लेते हैं, साइन एक्स की थोड़ी सी बात करते हैं, इंपॉर्टेंट है।
क्योंकि साइन एक्स एक जो मतलब कुछ फलन ऐसे भी होते हैं ना जो हमारे पास वर्धमान और ह्रासमान दोनों होते हैं, वो अलग अलग अंतराल में होते हैं। जैसे ये हमारे पास एक आवर्ती फलन है, पीरियोडिक फंक्शन फलन है। पीरियोडिक फलन मतलब कि यहाँ से क्या हो रहा है कि साइन एक्स का अगर हम ग्राफ बनाएं, कुछ इस प्रकार से साइन एक्स का ग्राफ बनता है। ये क्या है, ये हमारे पास एक्स अक्ष हो गए, ये y बराबर साइन एक्स का आपने ग्राफ बनाया। ये जीरो है, ये पाई है, ये टू पाई है। यहाँ पे बीच में बात कर ले तो ये पाई बटे दो है और ये थ्री पाई बटे दो है। ये बात यहां तक क्लियर है। ये साइन एक्स का हमने ग्राफ बना लिया। अब अच्छा एक चीज देखो यहाँ पर साइन एक्स में क्या चीज देखो कि यहां से इधर जीरो से चले इधर तक जब चले यहां तक, तब तक तो फलन हमारे पास लगातार बढ़ता रहा, मतलब वर्धमान है फलन। यहां से यहां तक अगर देखो तो फलन वर्धमान है। ये हमारे पास क्या हो जाएगा, वर्धमान फलन हो जाएगा, लिखेंगे अभी। और यहां से सेम ऐसा यहां से आओ, जब ये, इसके बाद क्या है, यहां से वहां, उसके बाद देखो ए, इसको ऐसा करते हैं, इससे बना देते हैं। यहां से इसके बाद आगे आओ तो ये देखो ये फलन जो है यहाँ से लगातार घट रहा है, घट रहा है, घट रहा है और घट रहा है, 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 यहाँ तक घटा। ये फलन क्या हो गया, ह्रासमान हो गया। इस अंतराल से इस अंतराल तक फलन क्या हो गया, ह्रासमान। इस अंतराल से इस अंतराल तक क्या हो गया, वर्धमान। यहां से देखो फिर बढ़ रहा है, तो यहां से अगर फिर बढ़ रहा है तो यहां से देखो ये फिर इस प्रकार से बढ़ रहा है, मतलब फलन क्या हो गया, वर्धमान हो गया। तो इसके अंतराल लिखे, जिस अंतराल में वर्धमान है और जिस अंतराल में ह्रासमान है उसकी बात करें तो यहां से दिख सकते हैं। देखो ध्यान से समझना, हाँ पहले हम वर्धमान लिख रहे हैं, वर्धमान। तो वर्धमान का अंतराल अगर देखो तो पहले जीरो से पाई बटे दो तक, हम जीरो से पाई बटे दो तक गए, जीरो से पाई बटे दो तक ये क्या था फलन, पूरा वर्धमान था, जीरो से जब पाई बटे दो तक गए। फिर इधर तो ह्रासमान था, लेकिन फिर थ्री पाई बाई टू से टू पाई तक फिर से वर्धमान है, तो यूनियन लगा के इसका आगे का लिख देते, यूनियन लगाया और हमने क्या लिख दिया, थ्री पाई बाई टू से टू पाई तक फिर से वर्धमान है। तो ये इसका वर्धमान का अंतराल हमने लिख दिया कि जीरो से टू पाई बटे दो और थ्री पाई बटे दो से टू पाई तक ये क्या है, इस अंतराल में फलन ये हमारा वर्धमान है। अगर हम इसी प्रकार ह्रासमान फलन की बात करें, ह्रासमान, ह्रासमान मैं ह्रासमान लिख रहा हूं, यहां पे रा होती है, ये पता है आप लोगों को ना, ह्रासमान। ह्रासमान का अंतराल क्या होगा सर, पाई बटे दो से और यहां से थ्री पाई बटे दो तक, पाई बटे दो से थ्री पाई बटे दो तक, इस अंतराल में ये ह्रासमान है। ये हमें यहां से दिख रहा है कि ये निरंतर फलन घट रहा है, तो इस अंतराल में ये ह्रासमान फलन। अब इसी में एक छोटी सी बात और कर लेते हैं। अब इसी में अगर हम निरंतर वर्धमान लिखें, क्योंकि दोनों में अंतर स्पष्ट कर देते हैं यहीं से, ताकि आपको ये डाउट ना रहे कि सर निरंतर वर्धमान और निरंतर ह्रासमान में अंतर क्या है। अरे भाई निरंतर तो लिख लो सही से, अगर हम निरंतर की बात करें, निरंतर वर्धमान लिखते हैं, ठीक, निरंतर वर्धमान अगर हम लिखें तो निरंतर वर्धमान का जो अंतराल होगा, देखो बात समझो, वर्धमान में मैंने बताया कि वर्धमान में ये इक्वल टू का साइन लगता है और के, जो वर्धमान केवल निरंतर वर्धमान होता है उसमें इक्वल टू का साइन नहीं लगता है। वर्धमान में तो इक्वल टू का साइन लगता है, लेकिन वर्धमान में इक्वल टू का साइन नहीं लगता है, मतलब निरंतर वर्धमान में। और निरंतर वर्धमान में अगर इक्वल टू का साइन नहीं लगता और जहां पर इक्वल टू का साइन लगता था वहां बड़े ब्रैकेट यूज करते थे, और जहां पर इक्वल टू का साइन नहीं लगता मतलब वो चीज सम्मिलित नहीं होती है तो वहां पे छोटे ब्रैकेट लगाते हैं। तो निरंतर वर्धमान में क्या होगा, निरंतर वर्धमान में ये पाई बटे दो, जीरो, थ्री पाई बटे दो और टू पाई पर क्या करेंगे, छोटे ब्रैकेट लगाएंगे। वहां पे स्पेशली वो भी पाई बटे दो और थ्री पाई बटे दो पर, क्यों, देखो बात समझ में आ जाएगी। जीरो से पाई बटे दो और पाई बटे दो पे छोटा ब्रैकेट यूनियन थ्री पाई बटे दो और फिर उससे टू पाई और थ्री पाई बटे दो पर भी हम क्या करेंगे, छोटा ब्रैकेट लगाएंगे। थ्री पाई बटे दो और पाई बटे दो पर हम छोटा ब्रैकेट लगाएंगे। क्यों लगाएंगे, अभी देखो अंतर स्पष्ट हो जाएगा। यहां पर इस पॉइंट पर जब तुम पहुंचोगे तो यहां से अगर स्पर्श रेखा की प्रवणता देखो तो यहां पर जो ये एफ डैश एक्स होगा वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। सेम इसी प्रकार यहां पर जब पहुंचोगे तो यहां से जब स्पर्श रेखा की प्रवणता देखोगे तो वो भी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। क्यों? क्योंकि यहां से ये भी एक्स अक्ष के समांतर होगा, ये थीटा इनके बीच एंगल क्या होगा, एक्स अक्ष के साथ ये कोण क्या बना रहा है, ये बिंदु जीरो डिग्री, और जीरो डिग्री बना रहा है मतलब कि वहां से टेन थीटा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। सिंपल सी बात ये है, तो टेन थीटा जीरो हो जाएगा, सिंपल सी बात ये है। तो टेन थीटा अगर यहां पर जीरो हो जाएगा, सीधी सी बात ये है, यहां पर जीरो हो जाएगा तो इसे हम सम्मिलित नहीं करेंगे, इस पॉइंट को भी नहीं करेंगे और इस पॉइंट को भी नहीं करेंगे, क्योंकि हमें पता है एफ डैश एक्स निरंतर वर्धमान में जीरो वाला हम सम्मिलित नहीं करते, सिर्फ ग्रेटर देन जीरो को सम्मिलित करते। यहां पर इक्वल टू को जीरो को सम्मिलित कर लेते हैं, इसलिए यहां पर हमने यहां पर बड़ा ब्रैकेट लगाया, यहां पर भी बड़ा ब्रैकेट लगाया, लेकिन यहां पर छोटा ब्रैकेट लगाएंगे। जीरो और टू पाई पर कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि यहां पर जीरो नहीं हो रहा फलन का मान। देख लो, जैसे ये साइन एक्स है, अगर हम एफ एक्स बराबर जो फलन हमने लिया है वो क्या लिया, साइन एक्स लिया है, अगर इसका अवकलन कर दो, एफ डैश एक्स निकाल लो तो क्या आ जाएगा, कॉस एक्स आ जाएगा। अगर हम यहां से एफ जीरो का मान निकालें, एक्स बराबर जीरो पे यहां पे मान निकालें तो कॉस जीरो आएगा, और कॉस जीरो का मान क्या होता है, वन, मतलब फलन का मान क्या हो जाएगा सर, यहां पर हम देख सकते हैं कि यहां पर फलन का मान जीरो नहीं हो रहा है, इसलिए जीरो को हमने सम्मिलित कर लिया। तो जहां पर फलन का मान जीरो हो रहा होता है उसको हम कभी निरंतर वर्धमान में सम्मिलित नहीं करते हैं। बस इतनी बात याद रखो। वही चीज हमने लिखी कि यहां पर इक्वल टू का साइन नहीं आता है, यहां पर इक्वल टू का साइन आता है। यहां पर क्यों आता है, यहां पर इसलिए आता है क्योंकि यहां पर जीरो हो सकता है, मतलब जीरो वाला मान ले सकते हैं, लेकिन यहां पर जीरो वाला मान नहीं ले सकते। ऐसे ही थ्री पाई बाई टू पर देखोगे तो यहां पर भी फलन का मान क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, इसलिए वहां पर क्या होगा कि वहां पर हम इक्वल, जहां पर थ्री पाई बटे दो है और थ्री पाई बटे दो है वहां पे छोटा ब्रैकेट लगाते हैं। यही बेसिक अंतर है वर्धमान फलन और निरंतर वर्धमान में, ह्रासमान फलन और निरंतर ह्रासमान में। अब इसी प्रकार निरंतर ह्रासमान का लिख दो, निरंतर ह्रासमान का लिख लेते हैं।
निरंतर ह्रासमान। निरंतर ह्रासमान में क्या होगा, पाई बटे दो थ्री पाई बटे दो पे छोटा ब्रैकेट लग जाएगा, क्योंकि हमें पता है कि हम सर ह्रासमान जो फलन होता है या निरंतर ह्रासमान या निरंतर वर्धमान होता है, वहां पे हम इक्वल टू का कहीं साइन नहीं रखते। मतलब जहां पर भी फलन का मान जीरो हो रहा होगा उसका अवकलन करने पर तो वहां पर हम उसको सम्मिलित नहीं करते। इसलिए पाई बटे दो थ्री पाई बटे दो पे छोटा ब्रैकेट, पाई और टू पाई पे बड़ा ब्रैकेट लगा रहने दो, क्योंकि वहां से हमें कोई फर्क नहीं पड़ रहा। जब टू पाई भी रखोगे तो भी फलन का मान जीरो नहीं होगा, वन आएगा, यहां रखोगे तो भी वन आएगा। लेकिन यहां पर देखो, यहां पर फलन के दोनों पॉइंट पर मान जीरो हो रहे हैं, इसलिए हम इनको क्या करते हैं, छोटे ब्रैकेट में रखते हैं और इन्हें निरंतर वर्धमान और निरंतर ह्रासमान में लेते हैं, क्योंकि वहां इक्वल टू का साइन नहीं रखना है, यहाँ पे रखना है, इसलिए हमने इनको बड़े ब्रैकेट में रखा। बेसिक अंतर है, लेकिन अंतर है। कोई अगर आपको पढ़ा रहा है कि अंतर नहीं है तो वो नहीं, गलत बात है, वो गलत है, उसको नहीं समझना है। हमारा थोड़ा सा अंतर है, अगर ये दो शब्द लिखे गए तो किसी कारणवश लिखे गए कि दोनों में कुछ ना कुछ अंतर, अंतर इतना ही है, क्योंकि ज्यादा अंतर नहीं समझ में आया, सिर्फ ब्रैकेट का यूज है और ब्रैकेट कोई नहीं ध्यान देता इतना कि क्या, लेकिन ध्यान देना है, आप सारी चीजें ध्यान देना है। नाइन टेंथ तक हम कोई ब्रैकेट की तरफ ध्यान नहीं देते थे, इलेवन ट्वेल्थ में आके हमें सारे ब्रैकेट का अलग अलग यूज समझना है कि सेट को हम मछले ब्रैकेट में क्यों रखते हैं, छोटे ब्रैकेट का मतलब क्या है, बड़े ब्रैकेट का मतलब क्या है, सारी चीजें अपनी जगह इंपॉर्टेंट है। तो ये बात हो गई, बेसिक अंतर होगा निरंतर वर्धमान और ह्रासमान में, ठीक। अब इस पर हम बात करेंगे अपने क्वेश्चंस की। सबसे पहले हमने चौथा नंबर क्वेश्चन लिया, कुछ पहले सिंपल क्वेश्चन करेंगे, फिर हम अपने बड़े क्वेश्चन यहां से स्टार्ट करेंगे। अब अगर इस फोर्थ क्वेश्चन की बात करें तो इसमें हमें एक क्या दिया गया है, एक अंतराल दिया गया है। अंतराल मतलब कि हमें ज्ञात करना है, एक बहुपद फलन हमें एफ एक्स बराबर दिया गया है, two x square minus three x से प्रदत्त फलन एफ है, और हमें वो अंतराल निकालने हैं जिस अंतराल में फलन वर्धमान हो या फलन हमारे पास ह्रासमान हो। तो कुछ नहीं करना है, सारा खेल हमारे पास किसका है, जो हमने पीछे भी सीखा, एफ डैश एक्स का। तो सबसे पहले हमें एफ डैश एक्स निकालना ही है, मतलब कि अवकलन तो करना ही है जो फलन हमें दिया जाए। तो फलन हमें क्या दिया गया, पहले फलन लिख लो, एफ एक्स बराबर हमें एक फलन दिया गया है टू एक्स स्क्वायर माइनस का थ्री एक्स, ठीक। सारा खेला किसका है, एफ डैश एक्स का। तो एफ डैश एक्स निकालो सबसे पहले। एफ डैश एक्स बहुपद फलन है, आराम से अवकलन कर लेंगे, काफी सारा सीख रखा है। फोर एक्स माइनस थ्री आ गया हमारे पास इसको अवकलन करने पर, ये आ गया एफ डैश एक्स। इस प्रकार के क्वेश्चंस में क्या करना है, आसान सा क्वेश्चन लिया, पहला क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है। अब इस प्रकार के क्वेश्चन में तुम्हें क्या करना है, जब एफ डैश एक्स तुम निकाल लोगे फिर आप क्या करोगे, एक्स का मान निकालोगे कि ये हमारे पास एफ डैश एक्स जो आया है इसमें एक्स का मान क्या है, क्योंकि एफ डैश एक्स में ही हमें ये देखना है कि एक्स की किस वैल्यू पर एफ डैश एक्स पॉजिटिव है और कब निगेटिव है। जब वो greater than equal to zero है तो वो वर्धमान है और less than equal to zero है तो वो ह्रासमान है। यही बात हमें पता करनी है। तो क्या करोगे, यहां से, यहां से simple f dash x equal to zero कर दो। एफ डैश एक्स क्या है, four x minus three equal to zero, तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा, तीन बटे चार। ये हमारे पास एक एक्स का मान आ गया।
ऐसा हो सकता है किसी क्वेश्चन में x के दो तीन मान आए, अभी एक मान वाला किया, आगे करेंगे दो या तीन मान आ जाते हैं एक ही फलन के। तो सिंपल यहां पर x का एक मान आया है, इसको आप क्या करोगे, एक संख्या रेखा बनाओगे। आप यहां से एक संख्या रेखा बनाते हो x के मान के लिए। x का मान क्या आया है तीन बटे चार, आपने x का मान ले लिया यहां पर तीन बटे चार। अब यहां पर तुम्हें क्या करना है, संख्या रेखा जब आप बना लेंगे उसके बाद क्या करेंगे, आप इस तीन बटे चार के दाईं ओर और बाईं ओर की वैल्यू रखेंगे। मतलब क्या है कि x का मान जब तीन बटे चार से कोई बड़ा मान लेते हैं तो इस f डैश x का मान क्या है, और तीन बटे चार से छोटा मान लेते हैं तो f डैश x का मान क्या है, दोनों पर हम वैल्यू यहां पर ज्ञात करेंगे। मान लो कि तीन बटे चार से कोई हम बड़ा मान की बात करें, हम ये जो येलो पेन से लिख रहे हैं वो रफ का काम है, फेयर में नहीं लिखना है, सीधे समझो। तीन बटे चार से कोई भी बड़ी वैल्यू ले सकते हैं। मान लो x बराबर हम वन ले लें, तीन बटे चार से बड़ा है ना वन, यहां पर अगर देखें तो x बराबर वन अगर हम इस f डैश x में रखें तो क्या आएगा f dash x, f dash x आ जाएगा सर चार एक्स की जगह वन रख दो माइनस थ्री, मतलब f डैश x जो आ जाएगा वो हमारे पास चार माइनस तीन बराबर एक। जबकि हमें मान से नहीं लेना देना, हमें सिर्फ ये देखना है कि f डैश x पॉजिटिव आ रहा है कि नेगेटिव, क्योंकि जिस अंतराल में वो पॉजिटिव हो जाएगा वहां वर्धमान हो जाएगा, जहां निगेटिव हो जाएगा वहां ह्रासमान हो जाएगा। तो हमें दिख रहा है कि f डैश x कैसा आ रहा है, पॉजिटिव मान आ रहा है, और तीन बटे चार से कोई छोटी वैल्यू रखोगे तो निगेटिव आएगा। और एक छोटी सी बात, एक छोटी सी इंफॉर्मेशन याद रखनी है, जब भी बहुपद फलन दिया जाए, ये बहुपद फलन है, घात कैसी है इसकी, विषम है, घात एक लगी है, घात विषम है, तो जब भी घात विषम हो, अगर यहाँ प्लस आया है तो यहाँ माइनस आएगा, यहाँ माइनस आया तो प्लस, हमेशा अल्टरनेट चलता है, plus minus plus minus plus minus, तो एक निकाल दो एक माइनस अपने आप पता ही चल जाएगा। वैसे आप तीन बटे चार से कोई छोटी वैल्यू रखकर देख भी सकते हो, हमेशा निगेटिव मान आएगा जब भी तीन बटे चार से कोई छोटी वैल्यू आप यहाँ पर रखोगे। तीन बटे चार से दाईं ओर मतलब कि पॉजिटिव वैल्यू, मतलब इससे हम दाईं ओर चल रहे हैं, मतलब तीन बटे चार से बड़ी वैल्यू जाएंगे, तीन बटे चार से निगेटिव वैल्यू जाएंगे, ठीक है। तो ये रख लिखने की जरूरत नहीं है, ये मैंने रफ का काम है, येलो से लिखा है जो, बस आप देख सकते हो रख के कि कहां पर पॉजिटिव है कहां पर निगेटिव है। तो अब हमें यहां से क्या दिख रहा है कि सर तीन बटे चार से जब बड़ा मान है इस तरफ अंतराल जा रहे हैं प्लस अनंत की तरफ तो वैल्यू पॉजिटिव है, जब इस तरफ माइनस अनंत की तरफ आ रहे हैं तो निगेटिव है। अब अंतराल लिखने में कोई दिक्कत ही नहीं है, क्या लिखेंगे, पहले हम लिख देते हैं ए पार्ट के लिए, वर्धमान के लिए। तो वर्धमान के लिए अंतराल क्या हो जाएगा, वर्धमान, सर वर्धमान के लिए जो अंतराल हो जाएगा वो हो जाएगा x बिलोंग्स टू तीन बटे चार से अनंत तक, तीन बटे चार से अनंत तक, ठीक। तीन बटे चार पे बड़ा ब्रैकेट लगाएंगे क्योंकि वर्धमान की बात हो रही है तो हम बड़ा ब्रैकेट लगाएंगे, ठीक, क्योंकि इक्वल टू जीरो वहां पर सम्मिलित होता है। ऐसे ही बी पार्ट अगर हम ह्रासमान की बात कर लें तो ह्रासमान में क्या होगा सर, ह्रासमान में होगा x बिलोंग्स टू माइनस अनंत से माइनस अनंत से तीन बटे चार, तो माइनस अनंत से तीन बटे चार। इस अंतराल में क्या हो जाएगी, इस अंतराल में हमारे पास जो हमें फलन का अंतराल होगा वो हमारे पास ह्रासमान होगा, जबकि इस अंतराल में फलन का अंतराल वर्धमान होगा। बात सबको समझ में आई? यहाँ पर x का मान आया, सिंपल सा क्वेश्चन था, आप x को इक्वल टू जीरो करो, जो x की वैल्यू आ जाए उसे संख्या रेखा पर निरूपित करो, एक बार उससे बड़ी वैल्यू, एक बार छोटी वैल्यू। इसको सिर्फ दो अंतराल तो बने, तीन बटे चार में दो हिस्सों में काट दिया, इस संख्या रेखा को दो भागों में तोड़ दिया, एक ये भाग एक ये भाग। तो इस भाग में देख लो, इस भाग में देख लो, जब दो इस, और इससे हो जाएंगे तो अलग अलग सारे भागों में देख लेंगे कहां पर क्या वैल्यू। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें अगर देखें इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें, एक क्वेश्चन और हमारे पास होगा, एक क्वेश्चन और था, चलो कोई नहीं, वैसे एक क्वेश्चन और था मेरे पास, देख लेता हूं, इसमें दो वैल्यू आ रही थी हमारे पास, मैं खुद से ले लेता हूं। फॉर एग्जांपल अगर क्वेश्चन की बात करूं, एक सेकेंड, एक क्वेश्चन मैंने और लिया था,
साइन के कॉस के।
मैं खुद से लिख लेता हूं। जैसे क्वेश्चन है, एक अंतराल में लिखता हूं यहां से, एफ एक्स बराबर एक फलन हमारे पास है, ये हमारे पास है टू एक्स क्यूब, इसी एनसीईआरटी से ही लिया है मैंने, थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का छत्तीस एक्स और प्लस का सात, ठीक। इसके लिए भी हमें वर्धमान और ह्रासमान दोनों अंतराल बताने। मैंने फॉर एग्जांपल एक एफ एक्स एक फलन ले लिया, इस एफ एक्स फलन के लिए भी हमें ए पार्ट में क्या करना है, बताना है किस अंतराल में फलन हमारे पास वर्धमान है, और यहां पर भी यही चीज बतानी है बी पार्ट में कि किस अंतराल में फलन हमारे पास ह्रासमान है, ठीक। यही चीज हमें यहां पर बतानी है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, बताएंगे। फिर से वही काम करना है, ये अभी एक पीछे क्वेश्चन मैंने सातवां छोड़ दिया है, इसी के आगे का एक पांचवा पार्ट कर रहा हूं। मान लो मान लो यहां से हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो एफ डैश एक्स निकालेंगे। निकालो एफ डैश एक्स, कैसे निकलेगा, एफ डैश एक्स सीधा अवकलन कर दो, तीन दूना छह सिक्स एक्स माइनस तीन दूना छह सिक्स एक्स, ये सिक्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा, सिक्स एक्स माइनस छत्तीस। इससे क्या करो, एफ डैश एक्स में छह कॉमन मिल रहा है तो छह कॉमन निकाल लो, छह मैंने कॉमन निकाल लिया, ये आ गया एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स माइनस का छह, ये इस प्रकार से आ गया। अगर इसके फैक्टर हो रहे हैं x square minus x minus छह तो गुणनखंड भी कर लो, जितना सिंप्लीफाई हो सकता है आराम से हो जाने दो, तो सिक्स ऐसे रहने दो, गुणनखंड कर लेते हैं। घटाने पर एक चाहिए, तीन दूना छह होता है, तीन और दो में तोड़ लो तो minus three x minus two x minus का छह, ब्रैकेट यहां से बंद कर दो, ये हो गया एफ डैश एक्स बराबर सिक्स।
एक्स कॉमन ले लो तो ये हो गया एक्स माइनस थ्री, यहाँ से माइनस टू कॉमन ले लो तो एक्स क्या यहाँ पे माइनस दो, अच्छा यहाँ पे माइनस का चाहिए ना, तो ये प्लस है, ये प्लस है तो प्लस का टू कॉमन आ जाएगा, एक्स माइनस थ्री हो गया। यहाँ से आ गया एफ डैश एक्स बराबर सिक्स, एक्स माइनस थ्री दोनों से कॉमन, एक्स माइनस थ्री आ गया, ये आ गया एक्स प्लस टू। तो यहां से अगर हम बात करें, आ गया एफ डैश एक्स हमारे पास निकल आया। अब हम क्या करते हैं, f dash x equal to zero करके एक्स के मान निकालते हैं। F dash x equal to zero किया तो एक बार तो हो गया x minus three equal to zero, तो एक्स बराबर एक मान आ गया थ्री, और दूसरी वैल्यू अगर निकालें तो x plus two equal to zero, तो एक्स बराबर आ गया माइनस टू। मतलब इस बार एक्स के दो मान आए। हमने इसलिए ये क्वेश्चन लिया क्योंकि पिछले केस में एक्स का केवल एक मान आया था, तो इस प्रकार से आगे और पीछे दोनों तरफ चेक कर लिया था, अंतराल देख लिया था कहां पर क्या है। अब इस बार एक्स के दो मान आ गए सर, एक तो तीन है, एक माइनस दो है। करना सेम तरीका है, आप वही काम करोगे, क्या संख्या रेखा बनाओगे, बनाई संख्या रेखा सर, ये इधर प्लस अनंत है, ये माइनस अनंत है, क्या क्या है तीन और माइनस दो है, तो कहीं माइनस दो है यहां पर, ये मान लिया तीन है, दोनों अंतराल हमने यहां पर देख लिए कि यहां पर माइनस दो है, यहां पर तीन है। अब इस बार इसने क्या किया, तीन हिस्सों में डिवाइड किया, यहां पर भी, यहां पर भी, यहां पर भी। आप किसी एक पर पहले निकाल लो, तीन से अधिकतम के लिए निकाल लो। मान लो तीन से कोई बड़ी वैल्यू ले ले, एक्स का कोई मान हम तीन से बड़ा लेकर रख लें। मान लो यहां पर हम क्या करते हैं, एफ डैश एक्स जो हमारे पास आया, कहां पर एफ डैश एक्स, ये इसको अलग से लिख लेते हैं, ये एफ डैश एक्स आया। तो इस एफ डैश एक्स में क्या करते हैं, तीन से कोई भी बड़ी वैल्यू यहां पर रखकर देख लेते हैं, क्योंकि यही हमें देखना पड़ेगा। या माइनस दो से किसी बीच की वैल्यू देख लो, या माइनस दो से छोटी देख लो कोई वैल्यू, माइनस दो से तीन के बीच की वैल्यू देख लो। तो मान लो हम तीन से बड़ी वैल्यू लेते हैं, यहां से हम क्या करते हैं, एक एक्स बराबर चार लेते हैं, ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तीन से बड़ी कोई भी वैल्यू ले सकते हो, चार पांच छह आठ दस सारी इस जगह रखकर देख सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं। चार मान लो हमने लिया तो एफ डैश एक्स कितना आ जाएगा, ये हमारे पास हो जाएगा छह, ये हो जाएगा चार माइनस तीन, ये चार प्लस दो। हमें वैल्यू से मतलब है नहीं, ये तो दिख रहा है कि पॉजिटिव आएगी वैल्यू, ये पूरा पॉजिटिव है, दिख रहा है कि वैल्यू क्या आएगी, पॉजिटिव आएगी। पॉजिटिव आएगी तो यहाँ पर प्लस लग जाएगा। और अभी मैंने बताया अगर घाते विषम है, जैसे घाते यहाँ पर भी विषम है, यहाँ पर भी विषम है, तो अल्टरनेट क्रम में चलेगा प्लस माइनस प्लस। आप वैल्यू रख के भी देख सकते हो, बाकी आपको याद पता होना चाहिए कि अगर प्लस है फिर माइनस आएगा, फिर प्लस आएगा, ऐसे ही अंतराल चलेगा अगर यहाँ पर घाते विषम है। ठीक, यहाँ पर भी घात विषम, यहाँ भी घात छह, तो हमारा कांस्टेंट संख्या है, उसके पॉजिटिव वैल्यू उसकी कोई लेना देना नहीं, एक्स पे कोई डिपेंडेंट नहीं है वो। तो इसको खत्म किया मैंने। यहां से हमें दिख रहा है, क्या दिख रहा है कि सर जो हमारे पास पॉजिटिव है अंतराल, वहां में अगर लिखें तो तीन से प्लस अनंत है और माइनस अनंत से माइनस दो है। यहां पर तो पॉजिटिव है मतलब वर्धमान है, और माइनस दो से माइनस तीन के बीच में ह्रासमान फलन है क्योंकि अंतराल में निगेटिव आ रही है वैल्यू। तो सिंपल आप ए पार्ट में वर्धमान कैसे लिखोगे सर, वर्धमान का अगर हमें अंतराल लिखना है तो हम क्या लिखेंगे, ये लिखेंगे x belongs to minus अनंत से, तो छोटा ब्रैकेट रहता है तो माइनस अनंत से बाएं से दाएं तरफ हमेशा सोल्यूशन लिखते हैं, माइनस अनंत से इस तरफ चलेंगे तो माइनस अनंत से माइनस दो, माइनस दो की तरफ बड़ा ब्रैकेट लगा दो क्योंकि वर्धमान की बात हो रही है, हम इक्वल टू जीरो वाला केस लेके चलते हैं। यूनियन फिर कहां थे, तीन से अनंत, तीन से अनंत, अनंत की तरफ हमेशा छोटा ब्रैकेट। बी पार्ट आ जाओ, ह्रासमान। ह्रासमान फलन की अगर बात करो तो ह्रासमान का अंतराल क्या हो जाएगा सर? ह्रासमान का जो अंतराल होगा वो दो से तीन के बीच होगा, मतलब माइनस दो से माइनस तीन के बीच, तो सीधे माइनस दो से माइनस ए प्लस का तीन, ये हमारे पास ह्रासमान का अंतराल हो जाएगा। ठीक है, सिंपल है क्वेश्चन, आसान है क्वेश्चन, बस चैप्टर लंबा है, थोड़ा सा लेंदी है, इस वजह से सारी चीजें कोई कोई नहीं कर पाता है, लेकिन चैप्टर में ऐसा कुछ भी नहीं है जो आराम से आप ना कर सको। दो वैल्यू आ जाए, तीन वैल्यू आ जाए, पांच वैल्यू आ जाए, सब आप ऐसे ही संख्या रेखा पे रख के आप प्लस माइनस के चिन्ह आराम से पहचान सकते हो। वैल्यू रखना कोई बड़ी बात नहीं है कि सर ये प्लस माइनस प्लस कैसे लग रहे हैं। आप यहां से एफ डैश एक्स निकालना, अवकलन तो बहुत ही सिंपल है कि अवकलन सर यहां से एफ डैश एक्स आ गया। उसके अलावा फिर आप एक्स के इक्वल टू जीरो करके एक्स के मान निकाल लो और इन एक्स के मानों को आप संख्या रेखा पर निरूपित कर दो। संख्या रेखा पर आप निरूपित करो, संख्या रेखा कोई वैसी चीज ही नहीं है, आपको पता ही है कि माइनस पहले आता तो माइनस की, फिर प्लस की, फिर ऐसी जैसी अब पांच आ जाता आगे रखते, चार आ जाता आगे रखते, माइनस का एक आ जाता यहां रखते। तो इस प्रकार से हमें पता है संख्या रेखा पर कहां रखना है, तो वैसे हम रख लेते। फिर उसके अलावा तीन से बड़ी वैल्यू के लिए इस तरफ हमें तीन अंतराल मिल गए ना, एक तीन से बड़ा अंतराल है, एक माइनस दो से एक माइनस एक तीन के बीच में, एक माइनस दो से माइनस अनंत के बीच में। तो यहां की कोई वैल्यू उठा के रख लो, माइनस का पांच है, माइनस का छह है, माइनस का सात है, रख के देख लो ना, निगेटिव आएगी, पॉजिटिव आएगा क्योंकि पॉजिटिव आ रहा है, दिख भी रहा है, यहाँ पे रख सकते हो आप, देख सकते हो इसमें एफ डैश एक्स में माइनस दो से तीन के बीच में कोई वैल्यू रख के देख लो, निगेटिव आएगा। तीन से बड़ी वैल्यू कोई भी लेके देख लो, हमेशा पॉजिटिव आएगा। आराम से आप अंतराल लिख सकते हो कि प्लस जहां पर है वहां वर्धमान, जहां ह्रासमान होगा जहां पर निगेटिव होगा। ब्रैकेट का चिन्ह का ध्यान रखना कि जहां पर वर्धमान ह्रासमान की बात हो रही है आप बड़ा ब्रैकेट ही लगाओगे, चाहे वो वहां पर एफ डैश एक्स जीरो हो रहा हो, ठीक, क्योंकि अगर निरंतर वर्धमान ह्रासमान होता तो छोटा ब्रैकेट लगाते, क्योंकि वहां पर इक्वल टू का केस नहीं लेते। ये पीछे हमने बात करी थी कि जहां पर हमारे पास निरंतर वर्धमान ह्रासमान होता है वहां पर हम इक्वल टू वाला केस नहीं लेते हैं, इसलिए वहां पर greater than less than zero, यहां पर इक्वल टू का केस चलता है, इसलिए हम क्या करते हैं बड़ा ब्रैकेट यूज करते हैं। यहां पे मैंने समझाया भी था, ठीक है। चले आगे, ये हो गए दो छोटे छोटे से क्वेश्चन। अब थोड़ा कुछ अच्छा क्वेश्चन करते हैं, जैसे ये क्वेश्चन लिखा है, बढ़िया क्वेश्चन है एक, कह रहा है सिद्ध कीजिए कि y बराबर log one plus x minus two x upon two plus x, x greater than minus one अपने संपूर्ण प्रांत में एक वर्धमान फलन है। मतलब यह है कि इस कहने का मतलब है कि ये वर्धमान है पूरे अंतराल में, मतलब इसका जब एफ डैश एक्स निकाला जाएगा या dy by D x जब निकाला जाएगा तो ये प्रत्येक x के greater than minus one value के लिए क्या होगा, वर्धमान होगा, हमेशा पॉजिटिव वैल्यू देगा। देख लेते हैं, समझते हैं कैसे। जैसे मान लो y बराबर हमें जो कोई भी कुछ भी दिया जाए फलन, आपको उसका अवकलन ही करना है और कुछ नहीं करना है। विदाउट अवकलन हम कुछ आगे नहीं कर सकते हैं, तो जो दिया गया उसको ऐसे लिख के अवकलन करना स्टार्ट कर दो। फलन दिया गया, एक प्रकार से अवकलन की भी प्रैक्टिस हो रही है हम लोगों की। Y बराबर एक फलन दिया गया, आप कुछ ना करो, सीधे अवकलन स्टार्ट करो। dy by D x अवकलन किया, log x का वन अपॉन एक्स, तो x की जगह one upon one plus x है, रख दो। वन प्लस एक्स का दोबारा करेंगे वन हो जाएगा, ठीक। अवकलन हम नहीं बाई बेसिक से बताएंगे, अब अवकलन समझ रहे हो ना, कोई दिक्कत तो नहीं। भाग नियम लग जाएगा, टू एक्स है, टू प्लस एक्स है, हर का स्क्वायर किया, हर का सर स्क्वायर हो गया, हर को छोड़ा, अंश का अवकलन हुआ तो अंश का अवकलन होगा, टू एक्स का अवकलन होगा तो टू हो जाएगा माइनस, फिर हमारे पास टू एक्स को छोड़ा, हर का अवकलन हुआ तो जीरो प्लस वन, ठीक, ये आ गया d y by d x बराबर एक बटे वन प्लस एक्स माइनस नीचे हमारे पास क्या है टू प्लस एक्स का होल स्क्वायर, ऊपर दो से गुणा कर दिया तो टू दो दो दूना चार और प्लस का टू एक्स, माइनस का टू एक्स का अंदर गुणा हो जाएगा तो माइनस का two x, minus two x से प्लस टू एक्स उड़ जाएगा तो d y by d x हमारे पास कितना आ जाएगा, ये सर आ जाएगा one upon one plus x minus four upon two plus x का होल स्क्वायर। और सिंप्लीफाई हो सकता है, एलसीएम ले लेते हैं, एलसीएम ले लो, d y by d x ले लो, एलसीएम ले लेते हैं, ये वन प्लस एक्स है इधर, इधर है टू प्लस एक्स का होल स्क्वायर, इसका इधर गुणा हो गया टू प्लस एक्स का whole square minus four one plus x, ये हमारे पास एलसीएम आ गया। होल स्क्वायर खोल लो, जितना सॉल्व हो सकता है, जितना सिंप्लीफाई हो सकता है कर लेते हैं, फिर आगे बात करेंगे। अभी अवकलन ही चल रहा है, बाकी क्वेश्चन का आंसर देखना कितनी जल्दी आता है। ए प्लस बी के होल स्क्वायर से खोल दो, टू प्लस एक्स का whole square four x square plus four x, minus four का अंदर गुणा कर दो, माइनस फोर माइनस का फोर एक्स, बटे में हमारे पास क्या आ जाएगा वन प्लस एक्स और one plus two plus x का whole square, two plus x का होल स्क्वायर, फोर एक्स से फोर एक्स उड़ गया, फोर से फोर उड़ गया, क्या बचा d y by d x equal to x square बटे वन प्लस एक्स और टू प्लस एक्स का होल स्क्वायर। बहुत ध्यान से, अब बहुत ध्यान से देखना, बस यहीं तक सॉल्व होगा, इससे ज्यादा नहीं सॉल्व होगा। हमने कुछ नहीं किया, सिंपल अवकलन परफॉर्म किया है, यही अवकलन खत्म हो गया, इसके बाद कैलकुलेशन कर ली, जो कट सकता था कट लिया, एलसीएम लेना था एलसीएम ले लिया, जो जहां खुल सकता था खोल के बस यहां तक पहुंच गए। क्लियर है यहां तक बात, कोई दिक्कत तो नहीं? अब बहुत ध्यान से समझना मैं क्या कहना चाह रहा हूं। अच्छा एक चीज बताओ, अब हमें यही देखना होता है आखिरी में आके, ये क्या लिखा है d y by d x, f dash x ही तो है, अवकलन ही तो हुआ है, यही देखना होगा कि कहां कहां पर एक्स की किस वैल्यू के लिए ये पॉजिटिव है और किस वैल्यू के लिए ये निगेटिव है, कहां पर पॉजिटिव होगा कहां पर निगेटिव होगा। बस यही आखिरी में आके वर्धमान ह्रासमान में हमें यही देखना है कि कहां पर ये पूरा फलन पॉजिटिव हो रहा है, किन वैल्यू पर ये निगेटिव हो रहा है, ये हमें खुद से सोचना है, ये खुद से ऑब्जर्व करना है, बस यही आखिरी में आके करना है। हर क्वेश्चन में यही कर रहे हैं, इस वाले क्वेश्चन में भी यही किया, यहां पर जब पहुंच गए तो यहां से हमने अंतराल में देखा कि किस अंतराल में पॉजिटिव हो रहा है किसमें निगेटिव, ये खुद से सोच रहे हैं कि तीन से बढ़कर देखें, बीच में देखें, फिर छोटे से देखें, ऐसा पिछले वाले क्वेश्चन में भी किया, इस क्वेश्चन में भी यही यहां पर करना है। अच्छा एक चीज बताओ, ये तो हमेशा पॉजिटिव रहेगा क्योंकि एक्स का स्क्वायर लगा है, निगेटिव वैल्यू रखो एक्स की, चाहे पॉजिटिव रखो, माइनस अनंत से प्लस अनंत तक कोई भी वैल्यू रखोगे ये हमेशा पॉजिटिव रहेगा, क्योंकि वर्ग लगा है, वर्ग में हमेशा चीजें पॉजिटिव हो जाती। टू प्लस एक्स का होल स्क्वायर भी पॉजिटिव रहेगा। तो जहां भी तुम्हें वर्ग दिख जाए, जहां पर भी तुम्हें होल स्क्वायर दिख जाए, उसको तो भूल जाओ, ये दोनों जगह वैल्यू कैसी रहने वाली है, पॉजिटिव रहने वाली है। समस्या सिर्फ वन प्लस एक्स खड़ा करेगा, बाकी कोई समस्या नहीं खड़ा करेगा। ये भी पॉजिटिव वैल्यू देगा, ये भी पॉजिटिव वैल्यू देगा, क्योंकि दोनों जगह वर्ग है। यहाँ पे भी एक्स की कोई भी वैल्यू रख लो, हमेशा स्क्वायर होगा, पॉजिटिव हो जाएगी। यहाँ पर भी एक्स का कोई भी मान रख लो, स्क्वायर होगा, हमेशा पॉजिटिव हो जाएगी। समस्या कौन दे रहा है, वन प्लस एक्स। तो वन प्लस एक्स को समस्या को हटाने के लिए उसने क्वेश्चन में ही देखो समस्या हटा दी। क्या हटा दी कि एक्स का मान जो उसने दिया वो ग्रेटर देन माइनस वन दिया। क्या दिया, दिया है क्वेश्चन में, क्या दिया है कि x greater than minus one, minus one को इस साइड लाओ तो x plus one greater than zero, ये उसने क्वेश्चन में दे दिया। समस्या खत्म हो गई। ये पहले से पॉजिटिव था, ये भी पॉजिटिव रहेगा, और n plus x जो हमारे पास है ये भी ग्रेटर देन जीरो हो गया। x plus one या वन प्लस एक्स बात एक ही है, वो ग्रेटर देन जीरो हो गया, मतलब कि हमेशा पॉजिटिव रहेगा, मतलब पूरा फलन कैसा हो गया, ग्रेटर देन जीरो हो गया। अब यहां से क्या लिखोगे, अतः dy by d x greater than equal to zero होगा, हमेशा greater than equal to zero. अगर greater than equal to zero हो गया, फलन कैसा है, फलन वर्धमान है, क्योंकि जब भी फलन हमारे पास greater than equal to zero हो गया, फलन हमारे पास वर्धमान है। यही सिद्ध करना था, क्वेश्चन आसान था, डेरिवेशन था, केवल, केवल डिफरेंशिएशन था और बाकी उसकी कैलकुलेशन थी। बस यहां से हमें चार स्टेप में केवल सोचना था कि ये वर्ग है, ये पॉजिटिव रहेगा, ये भी पॉजिटिव रहेगा। वन प्लस एक्स के खेल जो बिगाड़ रहा था उसके लिए उसने कंडीशन दे रखी थी कि एक्स जो है वो ग्रेटर देन माइनस वन है, माइनस वन को इस साइड लाए तो x plus one greater than zero हो गया, मतलब ये पूरा greater than equal to zero हो गया, सब equal to zero greater than equal to zero हो गया, मतलब फलन ही वर्धमान हो गया। बढ़िया क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, ऐसे क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में। ठीक है, चले आगे। आ रहा है समझ में, क्लियर है ना? यहां तक कोई डाउट तो नहीं, किसी को समस्या तो नहीं, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं लग रही है कि सर क्या ही है? चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। एक और क्वेश्चन इस प्रकार का और देखते हैं। जैसे ये क्वेश्चन है, सिद्ध कीजिए कि जीरो से पाई बाई टू में y बराबर four sine theta upon two plus cos theta minus theta, theta का एक वर्तमान फलन है। बढ़िया क्वेश्चन है ये भी, सेम उसी तरह से होगा जैसे पहले भी हमने लॉग वाला क्वेश्चन किया। इसने इस बार अंतराल भी दे रखा है कि इस अंतराल में आपको चेक करना है और इस अंतराल में ये वर्धमान है, ये हमें सिद्ध करके बताना है। ठीक, बताएंगे, कोई दिक्कत नहीं। पहले जो फलन दिया गया उसका एक ही काम करना है हमें, बिना सोचे समझे आप क्या करोगे, सीधे अवकलन स्टार्ट करोगे, वही करना ही पड़ेगा, कोई ऑप्शन नहीं। Two plus cos theta minus का थीटा, आप इसका अवकलन कर दो सीधा, थीटा के सापेक्ष करेंगे। ठीक, तो dy upon D theta क्या हो जाएगा, ये तो यहाँ पे अंश बटे हर वाला रूल लगेगा, तो अंश बटे हर वाला रूल लगेगा तो मतलब कि हर का तो हो जाएगा square, two plus cos theta का तो हो गया स्क्वायर, हर को छोड़ा, ठीक, अंश का अवकलन किया तो फोर साइन थीटा का अवकलन करेंगे तो आ जाएगा फोर कॉस थीटा माइनस, ठीक। इसके बाद क्या करना है, इस बार हमने क्या किया, अंश को छोड़ा, फोर साइन थीटा को छोड़ दिया, हर का अवकलन किया तो टू का तो हो जाएगा जीरो, कॉस थीटा का हो जाएगा माइनस का साइन थीटा, ये आ जाएगा। ठीक, थीटा का अवकलन माइनस का वन हो जाएगा, साथ में थीटा का अवकलन थीटा के सापेक्ष होगा, वो माइनस का वन आ जाएगा। थीटा में फलन दिया गया इसलिए याद रखना d y by d theta लेके चलना, डी एक्स ना लेके चलने लगना। ठीक है, फोर का अंदर गुणा कर लेते हैं, ये फोर कॉस थीटा का, तो d y by d theta आ गया हमारे पास। फोर कॉस थीटा का अंदर गुणा हो गया तो चार दूना आठ, चार दूना आठ cos theta plus four cos square theta minus का अंदर इधर गुणा कर देते हैं तो जीरो हो गया, ये हो गया minus minus plus four sine square theta, और बटे में हमारे पास क्या आ गया, बटे में तो यही टू प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर, और माइनस का वन चल रहा है, चलने तो उसको कोई बिल्कुल छेड़ने की जरूरत नहीं है। यहाँ से देखो फोर फोर कॉमन होके sine square theta cos square theta one हो जाएगा। कर लो, जो जितना सॉल्व हो सकता है उतना सिंप्लीफाई करते रहो, क्योंकि ऐसे अभी हम कुछ नहीं बता पाएंगे कौन पॉजिटिव है कौन निगेटिव है। तो आठ कॉस थीटा प्लस फोर हमने कॉमन ले लिया तो sine square theta plus cos square theta बचा अंदर, और बटे में हमारे पास क्या आ गया, टू प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर, बीच में ये माइनस वन आ गया। ठीक है, यहां तक बात क्लियर है। ये इसको वैल्यू वन कर दो, क्या बचेगा, d y by d theta बराबर आठ कॉस थीटा, और ये हमारे पास हो गया प्लस का फोर, नीचे हमारे पास आ गया टू प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर माइनस वन। अब ये माइनस वन गड़बड़ कर रहा है, ये तो बात समझ गए, ये माइनस वन और लगा है। ऐसा करो एलसीएम ले लो, इसको भी उधर करो, क्योंकि माइनस वन घटाएंगे पता ही नहीं चलेगा कौन पॉजिटिव है कौन नेगेटिव है। इसको भी एलसीएम ले लो, आठ कॉस थीटा प्लस फोर, ये एलसीएम ले लेंगे तो minus two, two plus cos theta का होल स्क्वायर, और बटे में हमारे पास क्या आ जाएगा, बटे में आ जाएगा टू प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर। ठीक, d y by d theta क्या आ गया, होल स्क्वायर खोलना पड़ेगा ऊपर, कोई ऑप्शन नहीं है। Eight cos theta plus four minus, ये दो का स्क्वायर चार, minus cos square theta, minus का अंदर गुणा भी कर रहे हैं, माइनस का फोर कॉस थीटा, बटे में हमारे पास क्या आ गया, टू प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर। कुछ कट रहा है, फोर से फोर उड़ गया, आठ कॉस थीटा से ये फोर कॉस थीटा कम हो गया, तो d y by d theta हमारे पास कितना आ गया, ये हमारे पास आ गया फोर कॉस थीटा, आठ वाई थीटा से, ये आठ कॉस थीटा से फोर कॉस थीटा कम हो गया, ये बचा माइनस का कॉस स्क्वायर थीटा, और बटे में हमारे पास आ गया जो चल रहा था उसको छेड़ा नहीं है हमने, टू प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर। ऊपर से कॉस थीटा और कॉमन ले लो, और कॉमन लिया कॉस थीटा तो क्या बचा, ये हमारे पास बचा फोर माइनस कॉस थीटा बटे में टू प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर। बस इतना ही सिंप्लीफाई होगा, अब नहीं होगा। डी वाई बाई थीटा यहीं तक सिंप्लीफाई होगा, इससे ज़्यादा हमें नहीं लग रहा आप सिंप्लीफाई हो सकता, इतने में हम लोगों का काम हो जाएगा। यहाँ तक कोई समस्या तो नहीं, अभी हमने सिर्फ अवकलन किया है और कुछ भी ऐसा नहीं किया है, कोई कुछ भी अभी हमने इसमें वर्धमान या ह्रासमान फलन का उपयोग किया है। सिंपल हमें y बराबर एक फलन दिया गया था, अवकलन जैसे हमने अभी तक करना सीखा है उसी से किया कि अंश बटे हर में दो फलन लिखा था तो ये अंश भाग रूल लगा लिया, थीटा का अवकलन वन हो गया। ठीक, इसी को सिंप्लीफाई कर लिया, ये अंदर गुणा हो गया, ये इधर गुणा हो गया, यहाँ से हमने देखा ये वन बनना है तो वन बना लिया, बाकी जब इतना ये बचा तो इधर करना ही पड़ा, वन से हम माइनस वन हो रहा है तो अब ये वैल्यू पॉजिटिव होगी तब माइनस वन करेंगे तो वो निगेटिव आएगा कि पॉजिटिव, तो बहुत कंफ्यूजन होता। तो इसको यहाँ पर आके और थोड़ा सिंप्लीफाई करा, और सिंप्लीफाई कैसे, इसको उधर ले गए, इसको भी खोला, इससे जो कटा वो कटा, जो बचा वो बचा, बस इतना हमारे पास क्या आ गया, d y by d theta आ गया। अब यहीं से थोड़ा सा दिमाग लगाना है, यहीं से हम वर्धमान की पहचान करेंगे। कैसे, जैसे d y by d theta जो आया इसको पहले मैं लिख देता हूं एक बार, क्या आया डी वाई बाई थीटा, फिर मैं आपसे बात करता हूं। ये हो जाएगा कॉस थीटा, ब्रैकेट में क्या लिखा है फोर माइनस कॉस थीटा, और बटे में हमारे पास क्या है, बटे में हमारे पास टू प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर है, टू प्लस कॉस थीटा का होल स्क्वायर। अब छोटी छोटी बातें वही फिर से, कौन सा पॉजिटिव होगा कहां पर निगेटिव होगा, ये बात, ये तो हमेशा पॉजिटिव रहेगा, हमेशा पॉजिटिव रहेगा क्योंकि वर्ग लगा है, दिख रहा है ना, टू प्लस कॉस थीटा का वर्ग लगा है, जहां पर भी वर्ग लग के आ जाए आपको कुछ सोचना ही नहीं है, पता है कि वैल्यू हमेशा पॉजिटिव रहने वाली है, तो यहां पर वैल्यू कैसी रहेगी, पॉजिटिव रहेगी, तो ये वैल्यू तो पॉजिटिव रहेगी। अच्छा ये वैल्यू बताएगा क्या रहेगी, कोई बताएगा ये वैल्यू क्या रहेगी जो ब्रैकेट में लिखी है फोर माइनस कॉस थीटा वाली। यार कॉस थीटा की जो हमारे पास रेंज होती है वो माइनस वन से वन के बीच में होती है, ठीक, ये माइनस वन से वन के बीच में मान आता है, इसका जो भी वैल्यू आएगी, इसकी जो भी वैल्यू आएगी कॉस थीटा की वो माइनस वन से वन के बीच में आती है, साइन थीटा कॉस थीटा दोनों माइनस वन से वन के बीच में आते हैं, और उसको हम चार से घटाएंगे तो माइनस वन से वन के बीच की वैल्यू को, कोई भी वैल्यू को अगर चार से आप घटाओगे पॉजिटिव वैल्यू आएगी, चार बहुत बड़ा है माइनस वन और वन के बीच के, कोई भी मान ले लो, ठीक है, तो ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव, ये भी क्या रहेगी पॉजिटिव। समस्या कौन खड़ी कर रहा है इस बार, कॉस थीटा। क्या कॉस थीटा के लिए इसने कुछ दिया है, जैसे पिछले केस में यहाँ पर ये समस्या खड़ा कर रहा था, कौन सा, ये वन प्लस एक्स, तो इसके लिए इसने x greater than minus one दिया था। सेम यहां पर भी क्या है, यहां पर समस्या कर रहा है कौन, कॉस थीटा, और कॉस थीटा के लिए इसने थीटा की जो रेंज दी है वो हमें किस बीच में देखनी है, जीरो से पाई बाई टू। और आप जानते हो कॉस थीटा के बारे में क्या जानते हो, जीरो से पाई बाई टू जीरो से pi by two. A S T C rule याद है सभी को कि यहाँ पर ऑल पॉजिटिव होते हैं, मतलब यहाँ पर कॉस क्या होता है, पॉजिटिव होता है, पहले और चौथे में पॉजिटिव होता है, और जीरो से पाई बाई टू के बीच में बात करी गई है, तो यहाँ से हमें जीरो से पाई बाई टू के बीच में वैसे भी कॉस थीटा पॉजिटिव रहेगा, तो ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव, सब पॉजिटिव, सब पॉजिटिव, मतलब कि फलन क्या हो गया, वर्धमान। सब चीजें हटा देते हैं भाई, ये समझाने के लिए था केवल, बाकी आपको लिखना नहीं है इस एग्जाम में। हट गई, हट गई, हट गई, बस समझ गए ना कि ये भी पॉजिटिव आएगा, ये भी पॉजिटिव आएगा। कॉस थीटा के हमें पता ही है कि थीटा जो है हमारे पास वो दिखाई रहा है कि सिद्ध की जीरो से पाई बाई टू के लिए, जो अंतराल दिया गया वो जीरो से पाई बाई टू के लिए दिया गया। अतः हम लिख सकते हैं d y by d theta जो होगा वो greater than equal to zero होगा, greater than equal to zero होगा, अतः फलन वर्धमान होगा, अतः फलन वर्धमान। समझ गए बात, क्लियर हुई बात कि कैसे क्या चल रहा है, क्या पीछे की साइंस चल रही है इसमें, सबको बात समझ में आ रही है, क्लियर है सभी को, कोई डाउट तो नहीं आता, कोई समस्या तो नहीं भाई, आराम से सभी को क्लियर है। ऐसे ही करने हैं सारे क्वेश्चन, बस ऐसे ही से हैं और कुछ खास नहीं है, इसी प्रकार के क्वेश्चन है वर्धमान और ह्रासमान में। कुछ त्रिकोणमिति के क्वेश्चन अच्छे बनते हैं, उन्हीं की मैंने प्रैक्टिस करनी है। और क्वेश्चन मैं कुछ एक दो लाया हूँ जो बहुत इंपॉर्टेंट। एक क्वेश्चन जैसे ये हुआ, एक ये वाला क्वेश्चन हुआ, और ये वाला क्वेश्चन तो बहुत ही मजेदार है, मस्त क्वेश्चन है एकदम, सारे हिला देगा दिमाग, मतलब ये कर लेंगे क्वेश्चन तो बस सारे कॉन्सेप्ट आप लोगों के मजबूत हो जाएंगे। अब थोड़े हल्के क्वेश्चन हो गए, काफी हल्का, ये ज्यादा टफ नहीं है, सिर्फ अवकलन ही करना है, बाकी समझना है कि कहाँ पर पॉजिटिव। ये तो बात आप समझ गए, थोड़ा सा त्रिकोणमिति के बारे में हमें पता है कि ये वर्ग है तो पॉजिटिव रहेगा, ये फोर से छोट इधर वैल्यू जो है ये कॉस थीटा क्या आएगी वो माइनस वन से वन के बीच में, ये भी पॉजिटिव है, इसके लिए उसने जीरो से पाई बाई टू दे रखा, वहां पॉजिटिव होता है तो ओवरऑल पूरा पॉजिटिव हो जाएगा। अब इस फलन की बात करें, ये एक फलन हमने लिया कि सिद्ध कीजिए प्रदत्त फलन एफ एक्स बराबर कॉस एक्स, एक कॉस एक्स लिया हमने एक फलन, और इसके लिए तीन हमने एक पार्ट लिए हैं, ये बताने ये सिद्ध करने हैं कि ये जीरो से पाई के बीच में ह्रासमान है, पाई से टू पाई में वर्धमान है, जीरो से टू पाई में ना तो वर्धमान है ना ह्रासमान है, ये हमें सिद्ध करना है। सबसे पहले तो वही काम जो हम अभी तक कर रहे थे कि एफ एक्स बराबर अगर फलन दिया गया है तो आप एफ डैश एक्स निकालोगे, तो एफ डैश एक्स क्या हो जाएगा, कॉस एक्स का अवकलन माइनस का साइन एक्स। बहुत अच्छे, साइन एक्स वाला तो मैंने किया था, साइन एक्स वाला समझ रहे हो जो ये किया था कि ये बताया था जो आपको ग्राफ के माध्यम से कि कहां पर किस अंतराल में वर्धमान है किस ह्रासमान है, ये ग्राफ के माध्यम से किया था। अब ग्राफ से नहीं करेंगे, वैसे ही करेंगे जैसे अभी तक सीखा है हम लोगों ने। और साइन एक्स निगेटिव आ रहा है तो और थोड़ा मजेदार होएगा, जानबूझ के ऐसा क्वेश्चन लिया है कि निगेटिव आए, पॉजिटिव आएगा तो, तो आसानी से हो ही जाएगा। अब देखो साइन एक्स आया निगेटिव, कोई दिक्कत नहीं। अब पहले बात करो साइन एक्स की, कहां पर साइन एक्स पॉजिटिव होता है कहां निगेटिव होता है, ये बात हमें पता है। वाई बराबर अगर हम साइन एक्स की बात करें सिंपल। तो पहले चतुर्थांश में पॉजिटिव होता है, दूसरे में पॉजिटिव होता है, तीसरे चौथे में निगेटिव होता है। ये बातें तो पता है ना भाई, ये तो नहीं किसी को डाउट है। A S T C rule से all positive, sine cosec positive, tan और कॉट और सेक और कॉसेक, ठीक है। तो यहाँ पर ये साइन पहले और दूसरे में क्या होता है, पॉजिटिव होता है, ये बात तो हमें पता है पहले और दूसरे में। लेकिन हमें बात करनी है माइनस साइन एक्स की, तो ये तो हमने बनाया y बराबर साइन एक्स। अगर हमें y बराबर माइनस साइन एक्स चाहिए तो कैसे होगा सर, जहां पर प्लस है वहां माइनस से गुणा कर दो, सिंपल माइनस से गुणा करो, प्लस का माइनस से गुणा माइनस माइनस, ये प्लस ये प्लस, अपोजिट हो जाएगा साइन एक्स, क्योंकि माइनस साइन एक्स है, क्योंकि माइनस साइन एक्स के लिए बात करनी है। हमारा सारा खेल सारा दारोमदार किस पे है, एफ डैश एक्स पर ही तो है, क्योंकि इसी एफ डैश की एक्स की वैल्यू पर ही डिपेंड करता है कि फलन वर्धमान है कि ह्रासमान है, कि वो कब greater than equal to zero है, कब less than equal to zero है। तो हमें तो बात इसकी करनी है। साइन एक्स के बारे में हमें पता है कि यहाँ पॉजिटिव होता है, यहाँ पॉजिटिव होता है, यहाँ निगेटिव, यहाँ निगेटिव, लेकिन सर हमारा फलन माइनस साइन एक्स है, तो हमारा जो फलन है हम उसके अकॉर्डिंग लिखेंगे। तो ये प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा, ये भी माइनस हो जाएगा, ये प्लस है ये प्लस हो जाएगा, क्योंकि माइनस से गुणा हो गया समझो एक प्रकार से, जो उल्टा हो जाएगा उसका अपोजिट हो जाएगा, ठीक। तो ये अपोजिट प्रकार से हमें मिल गया। अब तुम सारी चीजें बता सकते हो, ये जीरो हो गया, ये पाई बाई टू हो गया, ये पाई हो गया, ये थ्री पाई बाई टू हो गया दो सौ सत्तर, और ये तुम्हारा टू पाई हो गया। बस यही सारे अंतराल दिए गए। अब तुम देख के बता दो, ये बना दो फिगर, कोई दिक्कत नहीं, ये फिगर तुम्हें बना दो, कोई दिक्कत नहीं। माइनस साइन एक्स लिखो, अब यहाँ पर आप लिखना शुरू करो पहले वाले पार्ट से, बहुत आसान हो गया क्वेश्चन, बस इससे आसान तरीका नहीं हो सकता। जीरो से पाई बाई टू में हर समान है कि नहीं है? देखो जीरो से पाई तक, जीरो से पाई, जीरो से पाई, यहाँ भी निगेटिव है, यहाँ भी निगेटिव, ह्रासमान है, दिख रहा है, यहाँ भी वैल्यू निगेटिव, यहाँ भी निगेटिव, तो जीरो से पाई पूरा जाओगे, पूरे में ह्रासमान है। यहां से लिखते हैं x belongs to zero से पाई फलन ह्रासमान है, ठीक। दूसरा हो क्या बोल रहा है, देखो पाई से टू पाई में फलन वर्धमान है, पाई से टू पाई तक, ये देखो पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, फलन वर्धमान है। F dash x greater than zero है, क्योंकि ये भी वैल्यू पॉजिटिव देगा, ये भी वैल्यू देगा, तो greater than equal to zero. Simple हमारे पास दिख रहा है पाई से टू पाई के बीच में हमारे पास x belongs to पाई से टू पाई के बीच में फलन वर्धमान है, ठीक। और थर्ड हमारा सी हमें ये दिख ही रहा है कि जी, जीरो से टू पाई, जीरो से टू पाई समझ रहे हो, पूरा चक्कर। तो यहाँ पर आधे में ह्रासमान है, आधे में वर्धमान है, तो ये लिख रहा है जीरो से टू पाई में ना तो वर्धमान है ना ह्रासमान है, क्योंकि दिख रहा है कि आधे में ह्रासमान है आधे में वर्धमान है, कुछ एक तरफा नहीं है, मतलब पूरा नहीं है या पूरा वर्धमान नहीं है या पूरा ह्रासमान नहीं है। तो हम वही सी पॉइंट सीधा लिख देंगे कि जीरो से टू पाई जो लिखा है वो सिद्ध होता है सारी चीजें कि जीरो से टू पाई में ना तो फलन वर्धमान है और ना ही ह्रासमान है। बस यही लिख के आना है और कुछ नहीं, इससे आसान क्या हुई होगा, और ना ही ह्रासमान है।
ठीक, क्लियर है यहां तक बात? कोई समस्या तो नहीं यहां तक? यहां तक सभी को क्लियर हो गई बात? बस इसी प्रकार से हमें क्वेश्चंस को समझना है, इसी प्रकार से क्वेश्चंस को करना है और कुछ नहीं। आराम से आप सारे क्वेश्चन हल कर लोगे, परेशान होने की जरूरत नहीं। अगला क्वेश्चन चलते हैं, ठीक है, यहां तक बात सबको समझ में आ गई। इसी प्रकार का अगला क्वेश्चन जो मैंने लिया है, बढ़िया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट। अंतराल ज्ञात की जिसमें प्रदत्त फलन साइन थ्री एक्स ले लिया, इस पे साइन थ्री एक्स है या कॉस थ्री एक्स है या साइन टू एक्स है, कॉस टू एक्स है, उस पर बहुत क्वेश्चन बनते हैं और एक ही तरीके से सारे क्वेश्चन सॉल्व होंगे। सबसे आसान तरीका यही है, आप जो फलन दिया गया है एफ एक्स बराबर क्या दिया गया है हमें, हमें सर दिया गया है साइन थ्री एक्स, ठीक, और एक्स कहां से बिलोंग कर रहा है, जीरो से पाई बाई टू के बीच में, उसकी बात कर लेंगे। आप सबसे पहले तो वही काम करना है, बिना सोचे समझे एफ डैश एक्स तो निकाल ही दो। एफ डैश एक्स क्या आ जाएगा, थ्री कॉस थ्री एक्स आ जाएगा, यही आएगा। अवकलन कर दो, साइन थ्री एक्स को cos three x, three x का दोबारा करेंगे थ्री आ जाएगा, तो थ्री क्रॉस थ्री एक्स आ जाएगा हमारे पास इसका अवकलन करने पर। ठीक, अब यहां पर कॉस एक्स की बात हो रही है, लेकिन एक्स में भी वो भी थ्री एक्स है, एक्स नहीं है, क्या है, थ्री एक्स है। तो अच्छा, वैसे कॉस एक्स की अगर हम बात करें, मान लो कॉस थ्री एक्स हो, कोई दिक्कत नहीं, हमें ये पता है कि कहां पर पॉजिटिव होता है ये। अगर ये वाई बराबर मान लो कॉस थ्री एक्स है या सिंपल कॉस थ्री एक्स लिख दो, या अगर कॉस थ्री एक्स की बात करें तो हमें पता है कि पहले चतुर्थांश में तो पॉजिटिव होता है, चौथे में पॉजिटिव होता है, इधर निगेटिव होता है, इधर निगेटिव होता है। कॉस एक्स की हमने बात करी अभी तक, समझो कॉस एक्स है या कॉस थ्री एक्स है, छोटी सी बात है कि यहाँ प्लस प्लस होता है, यहाँ प्लस होता है, यहाँ माइनस, यहाँ माइनस होता है। ये बात हमें पता है कि पहले चतुर्थांश में कॉस पॉजिटिव होता है और चौथे में पॉजिटिव होता है, ठीक, इतनी बात तो हमें पता है। अब एक छोटी सी बात समझो, एक्स की वैल्यू दी गई है हमें जीरो से पाई बाई टू के बीच में, यही तो लिखा है, इस बात का मतलब यही लिखा है ना कि x जो है वो जीरो से पाई बाई टू के बीच में बिलोंग करती है, बड़ा ब्रैकेट इक्वल टू के साइन लग गए कि x की वैल्यू जीरो से पाई बाई टू के बीच में। लेकिन हमारा दारोमदार किस पे होता है, एफ डैश एक्स पे। हमें एफ डैश एक्स की बात करनी होती है और एफ डैश एक्स में देखोगे तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, थ्री एक्स। मतलब हमें बात किसकी करनी है, कॉस के अंदर क्या लिखा है, थ्री एक्स, ना कि एक्स। अगर एक्स लिखा होता तो हम इतने अंतराल में देखते कि जीरो से पाई बाई टू के बीच में क्या हो रहा है, तो ये तो हमें दिख जाता कि पॉजिटिव है, सीधे वर्धमान हम अंतराल लिख देते। लेकिन हमें बात करनी है थ्री एक्स की, कि अंतराल में हमें कहां पे कॉस के अंदर जो वैल्यू एक्स की जाएगी तो अपने आप वो तीन गुना हो जाएगी, क्योंकि हम तो एक्स की जगह रखेंगे लेकिन तीन से उसमें गुणा हो रहा है, तो इसलिए हम अंतराल की किसकी बात कर रहे होंगे, थ्री एक्स की। तो इसको पहले थ्री एक्स में चेंज करो, तीन से गुणा कर दो पूरे को, तो ये हो जाएगा थ्री एक्स और ये हो जाएगा थ्री पाई बाई टू। तो अब हम किस अंतराल तक जाएंगे, अब हम जीरो से थ्री पाई बाई टू के बीच तक देखेंगे। क्यों ऐसा किया, क्योंकि सर हम एफ डैश एक्स की वैल्यू देखते हैं कि वो पॉजिटिव है कि निगेटिव है, और एफ डैश एक्स में ये कॉस थ्री एक्स है, हम एक्स की जगह जैसे ही वैल्यू रखेंगे ये तीन गुना हो जाएगी, तो हमें अंतराल भी ये पूरा देखना पड़ेगा कि थ्री एक्स के अंतराल में ये क्या बनना है। तो जीरो से थ्री पाई बाई टू तक जाएंगे, मतलब ये जीरो, ये पाई बाई टू ये पाई और ये थ्री पाई बाई टू। तो हम कहां तक जाएंगे? हम सर यहां से यहां तक आएंगे, पूरा यहां से यहां तक, ठीक, थ्री पाई बाई टू तक देखेंगे। अब जीरो से, अब हमें यहां पे दिख रहा है, क्या दिख रहा है कि जीरो से पाई बाई टू के बीच में तो पॉजिटिव है वैल्यू, मतलब यहां पर फलन तो वर्धमान है। अब लिखना स्टार्ट करो, अब ए ऑप्शन डालो, ए मतलब कि वर्धमान के लिए। अब हमें पता है कि थ्री एक्स जब है, ये थ्री एक्स की बात करें, ये थ्री एक्स जब बिलोंग कर रहा है जीरो से पाई बाई टू के बीच में, कहां से? जीरो से पाई बाई टू के बीच में, तो फलन वर्धमान है। क्या है? फलन वर्धमान है। जब थ्री एक्स जो हमारे पास है जीरो से पाई बाई टू के बीच में बिलोंग कर रहा है, तो यहां से हमारे पास x जो बिलोंग करेगा वो कहां से कहां में करेगा, थ्री को इधर भेज दो, जीरो से पाई बाई सिक्स फलन वर्धमान है। ये बात समझ में आई सभी को कि थ्री को हमने इधर भेज दिया तो तीन दूना छह, तो जीरो से पाई बाई सिक्स में फलन क्या है, वर्धमान है। क्योंकि यहां से हमने जो बात करी है, हमने cos x के बारे में बात करी कि cos x जो हमारे पास होता है वो हमारे पास क्या होता है, यहाँ पे थ्री एक्स लिखा है, लिखा रहने दो, उससे कोई दिक्कत नहीं है। cos x जो होता है वो हमारे पास यहाँ पर पॉजिटिव होता है जीरो से पाई बाई टू के बीच में, तो वो तो जीरो से पाई बाई टू के बीच में पॉजिटिव है, लेकिन हमारे पास x की जगह यहाँ पे थ्री एक्स है, तो जो फलन में लिखा है, जब हम यहाँ पे x की जगह पाई बाई टू रखेंगे तो अपने आप ही थ्री पाई बाई टू हो जाएगा। तो हम थ्री पाई बाई टू के लिए अगर चेक करेंगे तो सिंपल थ्री एक्स हो जाएगा यहाँ पर, तो थ्री इधर भेज देंगे तो पाई बाई सिक्स हो जाएगा। ऐसे ही बी पार्ट में आ जाओ हास्यमान के लिए, हास्यमान क्या होगा, थ्री एक्स जब बिलोंग कर रहा है कहां से कहां तक सर, पाई बाई टू से थ्री पाई बाई टू तक, यहां भी निगेटिव है यहां भी निगेटिव है, तो जब एफ डैश एक्स निगेटिव होता है तो हास्यमान होता है, तो पाई बाई टू से three pi by two, sir pi by two से थ्री पाई बाई टू, ठीक। तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी, हमें तो x की रेंज चाहिए ना, तो x की रेंज क्या हो जाएगी, थ्री को नीचे भेज दो तो ये हो गया पाई बाई सिक्स, यहाँ थ्री से थ्री कट जाएगा तो पाई बाई टू, तो पाई बाई सिक्स से पाई बाई टू के बीच में फलन क्या है, वर्तमान है, ए हास्यमान है, फलन हास्यमान। बस यही इस बात का आंसर है। बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और सबसे आसान वे में, इससे ज्यादा क्या सिंपल हो सकता है, ज्यादा लिखना नहीं है, बस थोड़ा सा दिमाग लगाना है कि हमें x की रेंज दी गई है, बट बात यहाँ पर हमें तो थ्री एक्स की करनी है, तो x के अकॉर्डिंग अब थ्री एक्स को बदले कि हमें जीरो से थ्री पाई बाई टू तक जाना है, ना कि जीरो से पाई बाई टू तक देखना है। अगर यहाँ पर यह x होता है, साइन एक्स लिखा होता तो हम जीरो से पाई बाई टू तक देख रहे होते, क्योंकि उसका अवकलन भी कॉस एक्स केवल आया होता, ठीक। यहाँ पे थ्री एक्स आया है, मतलब कि हम अंतराल पूरा तीन गुने पर देखेंगे कि पाई बाई टू में, फिर हम तीनों में तीन से गुणा किया, ये यहाँ भी तीन से गुणा, यहाँ भी तीन से, यहाँ भी, तो थ्री पाई बाई टू तक देखेंगे तो हमारा अंतराल बढ़कर कितना हो गया, जीरो से थ्री पाई बाई टू हो गया। जब जीरो से थ्री पाई बाई टू हो गया तो फिर हम उसके अंतराल के अनुसार देखेंगे। अब हमें कॉस एक्स के बारे में पता है कि पहले चतुर्थांश में पॉजिटिव होता है, जीरो से पाई बाई टू में एक्स पॉजिटिव होगा क्योंकि कॉस एक्स की बात हो रही है, पर यहाँ पे थ्री एक्स है तो तीन को नीचे भेज दिया, यहाँ पर भी थ्री एक्स है तो तीन को नीचे भेज के उसी के अकॉर्डिंग अंतराल भी हमारा बदल जाएगा, जैसे अंतराल में गुना होके वो गुना हो जाता है, ठीक है। ये बात समझ गए सभी लोग।
ये सबको बात क्लियर है ना कि किस प्रकार से हम कर रहे हैं। तो ये बात हो गई हमारे पास क्वेश्चन नंबर बारहवें की। क्वेश्चन आसान है, देखो एक पेज में हो गया पूरा क्वेश्चन, लेकिन सोचने की बात है। इससे दमदार क्वेश्चन है अगला वाला क्वेश्चन जो ये लिया है, इसमें पूरा दिमाग खुल जाएगा, पूरा कॉस एक्स साइन एक्स सारी चीजें एकदम दिमाग में खुल जाएगी कि क्या चलता है कॉस एक्स साइन एक्स में। इसलिए त्रिकोणमिति बहुत इंपॉर्टेंट होती है कि अगर इलेवंथ में त्रिकोणमिति नहीं पढ़ो तो फिर दिक्कतें आती है। फिर अंतराल ज्ञात करना है कि एफ एक्स बराबर एक फलन है साइन एक्स कॉस एक्स और एक्स की वैल्यू है इस बार जीरो से टू पाई तक, मतलब जीरो से पाई बाई टू, फिर pi, three pi by two, two pi, पूरा एक चक्कर है। और एफ वर्धमान और ह्रासमान अंतराल यहां पर भी हमें बताना है, बताएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। पहला काम तो बिना सोचे समझे कर दो, क्या एफ एक्स बराबर sine x plus cos x. बड़ा ही मजेदार क्वेश्चन, ध्यान से देखना इस क्वेश्चन को पूरा। एफ डैश एक्स की अगर बात करें तो एफ डैश एक्स क्या हो जाएगा, कॉस एक्स माइनस का साइन एक्स, यही हो जाएगा। ये आ गया एफ डैश एक्स। अब एक बात ध्यान से समझो कि एफ डैश एक्स हमारे पास क्या है, cos x minus sine x. हमें तो एफ डैश एक्स पर ही पूरा खेल है कि कब एफ डैश एक्स पॉजिटिव है कब निगेटिव है। कब पॉजिटिव होगा एफ डैश एक्स, जब कॉस एक्स की वैल्यू साइन एक्स से बड़ी, क्योंकि कॉस एक्स में से साइन एक्स को हम घटा रहे हैं, तो जब कॉस एक्स की वैल्यू साइन एक्स से बड़ी होगी तो वैल्यू पॉजिटिव आएगी, फलन वर्धमान आएगा। और जब कॉस एक्स की वैल्यू साइन एक्स से छोटी होगी तो वैल्यू निगेटिव आएगी, फलन ह्रासमान आएगा। ये बात तो मैं इससे दिख के, इससे देख के, इस लाइन से देख के स्पष्ट है कि कॉस एक्स से हम कुछ घटा रहे हैं, कुछ बड़े में से कुछ छोटा घटाएंगे तो पॉजिटिव आएगा और कुछ छोटे में से बड़ा घटाएंगे तो हमेशा निगेटिव आएगा। तो कॉस एक्स जब पॉजिटिव होगा और ये निगेटिव होगा तो सिंपल वैल्यू पॉजिटिव, ये कॉस एक्स निगेटिव होगा मतलब कॉस एक्स की वैल्यू छोटी होगी और साइन एक्स की वैल्यू बड़ी होगी तो सिंपल हमारे पास क्या हो जाएगा, निगेटिव वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, ये बात तो हमें क्लियर हो गई। ठीक है, इतनी बात तो सच है। अच्छा एक बात समझो, छोटी सी बात समझो। मान लो मैं साइन एक्स और कॉस एक्स के कुछ मान रख रहा हूं कि कहां पर, क्योंकि हमें बात करनी है कहां तक, जीरो से टू पाई तक। ये जीरो डिग्री है, ये तीस डिग्री है, मैं रफ का काम है ये अभी हटा दूंगा, बस मैं समझाने के लिए कुछ लिख रहा हूं। पैंतालीस डिग्री, साठ डिग्री और नब्बे डिग्री, कुछ मान रखे। साइन जीरो का मान जीरो, ये वन बाई टू होता है, ये वन बाई रूट टू होता है, ये हमारे पास होता है रूट तीन बटे दो, ये वन होता है, ये कॉस एक्स हो जाएगा, उल्टा करके लिख दो वन रूट तीन बटे दो, वन बाई रूट टू, ये हो गया वन बाई टू और ये हो गया हमारे पास जीरो। यहां से एक चीज ध्यान से ऑब्जर्व करो कि साइन एक्स, अब देखते हैं कि कहाँ, कहाँ पे साइन एक्स बड़ा है, किस अंतराल में, किस अंतराल में कॉस एक्स बड़ा है, ये बात समझते हैं। तो आप जीरो से पहले पाई बाई फोर तक जाओ, पैंतालीस डिग्री तक, तो आप देखो यहां से पाओगे कि कॉस एक्स जो है वो बड़ा है साइन एक्स से।
दिख रहा है यहाँ कॉस एक्स की वैल्यू वन है, यहाँ जीरो है, ये रूट तीन बटे दो बड़ा है वन बाई टू से, यहाँ वन बाई रूट टू मतलब वन बाई रूट टू है, समान है, इक्वल है, उसकी बात नहीं ले रहे हैं, लेकिन हम आइडियल केस ले रहे हैं कि कॉस एक्स जो है वो हमारे पास बड़ा है जीरो से पाई बाई फोर तक। इसी प्रकार अगर पाई बाई फोर से आप पाई, पाई बाई टू तक जाते हो, 90 डिग्री तक जाते हो, फिर जैसे आप इस तरफ बढ़ोगे तो इस केस में देखोगे कि साइन एक्स जो है, या फिर कॉस एक्स कह सकते हो कि कॉस एक्स जो है वो छोटा है साइन एक्स से। कॉस एक्स क्या है, छोटा है साइन एक्स से, क्योंकि यहां पर देखो ये रूट तीन बटे दो, ये एक बटे दो, नाइनटी पे साइन एक्स वन हो गया जीरो, मतलब जीरो से 45 डिग्री तक कॉस एक्स हमेशा बढ़ता है, बढ़ रहा है, बड़ा होता है। आपने ग्राफ भी देखा होगा, दोनों का ग्राफ अगर आप देखते हो कि साइन एक्स का ग्राफ ऐसे स्टार्ट होता है और कॉस एक्स का ग्राफ कुछ ऐसे चलता है, मतलब पहले से ही ऊपर से आता है, तो पहले से ही वो बढ़ के आता है। तो हमेशा हमें पता है कि कॉस एक्स की जो हमारे पास वैल्यू होती है वो जीरो से पाई बाई फोर तक अगर जाएंगे तो वो बढ़ रही होती है, साइन एक्स पर भावी होती है, साइन एक्स से बड़ी होती है, जबकि पाई बाई फोर से जब आगे वो चलती है तो साइन एक्स हावी होने लगता है, कॉस एक्स छोटा होता है। इतनी बात तो हमें बेसिक सी पता है। अब इसको अभी दिमाग में रखना है कि ये बात हमें इतनी हमें ऑब्जर्वेशन से हमें पता है, इनकी वैल्यू से पता है। अब हम कुछ एक नई चीज बना रहे हैं, चतुर्थांश बनाते हैं, चतुर्थांश से और चीजें क्लियर होंगी, क्योंकि हमें तो बात करनी है पूरे चतुर्थांश की। क्यों पूरे चतुर्थांश की बात करनी है? जीरो से टू पाई तक। ये जीरो है, ये पाई बटे दो है, ये पाई है, ये थ्री पाई बटे दो है, और यहां पर टू पाई भी आ जाएगा। पूरे एक चक्कर की हमें बात करनी है। अब ध्यान से समझना, एक लाइन और मैं बना रहा हूं बीच में, ये कौन सी लाइन है अभी क्लियर हो जाएगा, क्योंकि सारा खेल इसी लाइन का है। ये लाइन कौन सी है? पाई बाई फोर की, 45 डिग्री, क्योंकि 45 डिग्री के पहले देखोगे तो कॉस एक्स बड़ा है, बाद में जाओगे तो साइन एक्स बड़ा है, मतलब उसी पर खेल बिगड़ रहा है। तो 45 के आगे पीछे की वैल्यू बदल रही है, क्योंकि 45 से पहले तो कॉस एक्स बड़ा था और 45 से इधर जैसे गए तो साइन एक्स हमारे पास बड़ा हो गया, तो ये पाई बाई फोर लाइन हो गई। यहाँ पर कौन सी वैल्यू होगी? Pi by four, pi by two, ये पाई, पाई में फिर से पाई बाई फोर जोड़ दो, फाइव पाई बाई फोर। ये बात क्लियर है ना? फाइव पाई बाई फोर कैसे? अरे ये पाई बाई फोर होगी ना यहाँ पर, क्योंकि ये एंगल ये एंगल समान है, 45 डिग्री होगी तो 180 में 45 जोड़ लो, मतलब पाई में पैंतालीस, पाई बाई फोर और जोड़ दो तो फाइव पाई बाई फोर हो गया। ठीक, अब यहाँ पर समझते हैं, अब देखते हैं कहां पर कौन पॉजिटिव है, कहां पर कौन निगेटिव है। सबसे छोटी सी चीज, हमें एएसटीसी रूल से इतनी बात तो पता है, इतनी बात तो पता है कि साइन यहां पर पॉजिटिव होता है, कॉस निगेटिव होता है, मतलब यहां पर तो ये बात पता है कि कॉस एक्स यहां पर छोटा होगा साइन एक्स से, मतलब साइन एक्स हमेशा बड़ा होगा यहाँ पर सेकेंड चतुर्थांश में, क्योंकि यहाँ पर क्या होता है कॉस एक्स निगेटिव होता है और साइन एक्स हमारे पास पॉजिटिव होता है। ऐसे चौथे चतुर्थांश में क्या होगा, कॉस एक्स जो होता है वो बड़ा होता है साइन एक्स से, क्योंकि कॉस एक्स जो होता है एसटीसी रूल से अगर हम देखें, यहाँ पर कॉस पॉजिटिव होता है और साइन निगेटिव होता है, और साइन निगेटिव हो गया और कॉस पॉजिटिव हो गया तो कॉस बड़ा हो गया साइन एक्स से। तो दूसरे और चौथे चतुर्थांश की कोई समस्या नहीं है। क्यों समस्या नहीं? क्योंकि यहाँ पर साइन एक्स बड़ा होता है, यहाँ पर कॉस एक्स बड़ा होता है, ये बात हमें अंडरस्टूड है, ये बात हमें पता है।
पहले और तीसरे में समस्या, क्योंकि पहले में साइन और कॉस दोनों पॉजिटिव होते हैं और तीसरे में साइन और कॉस दोनों निगेटिव होते हैं, तो कौन कहां पर बड़ा है कौन कहां पे छोटा है वो अब हमें ध्यान से समझना पड़ेगा, ऑब्जर्व करना पड़ेगा। कैसे? जैसे जीरो से पाई बाई फोर के बीच में हमने देख लिया, क्या देख लिया, जीरो से पाई बाई फोर तक देख लिया कि कॉस एक्स बड़ा है साइन एक्स से। यहां पर क्या है, यहां पर सर कॉस एक्स जो है वो बड़ा है साइन एक्स से, जबकि पाई बाई फोर से पाई बाई टू तक कॉस एक्स जो है वो छोटा है साइन एक्स से। ये पहले चतुर्थांश का मामला भी हम लोगों ने निपटा लिया। इतने मामले तो हम लोगों ने निपटा लिए कि कहां पर कौन सा पॉजिटिव है कहां पर कौन सा निगेटिव है। यहां तक बात क्लियर है सभी को, कोई समस्या तो नहीं? बढ़िया क्वेश्चन है कि पहले चतुर्थांश में हमने ये देख लिया इस टेबल के माध्यम से जीरो से पाई बाई टू तक, जीरो से नाइन्टी तक, कि यहां से 45 तक तो सर देखा कि कॉस एक्स बड़ा था साइन एक्स छोटा था, और यहां पर साइन एक्स बड़ा था और कॉस एक्स छोटा था, तो यहां पर वो चीजें लिख ली। सेकंड चतुर्थांश में हमें पता है साइन एक्स बड़ा होता है इसलिए साइन एक्स को बड़ा कर दिया। फोर्थ चतुर्थांश में हमें पता है कॉस एक्स, कॉस एक्स पॉजिटिव होता है, कॉस एक्स बड़ा होगा, साइन एक्स निगेटिव होता है, छोटा ही रहेगा। अब बात फंसती है थर्ड में, क्योंकि थर्ड में दोनों निगेटिव होते हैं। अब इसको मैं हटा दे रहा हूं, ये रफ वाला काम था, ये बात दिमाग में रहेगी ना कि ये मैंने सिर्फ जीरो से पाई बाई टू के लिए आपको समझाया था कि जीरो से पाई बाई टू में कहां पे मसला हो सकता है पाई बाई फोर तक। इसको लिख लेना वैसे आप रफ में, ताकि आप जब कभी रिवाइज करो तो आपको याद रहे कि कैसे इसको समझना था। अब हो गया बात, काम इतने में हो जाएगा, क्वेश्चन हमारा इतने में सॉल्व हो जाएगा। अब बात करते हैं, अब इसकी बात कर लेते हैं। अगर हम इस अंतराल में बात करें, इस अंतराल में, इस अंतराल की, इधर के अंतराल की बात करें, तो यहीं पे कहीं 210 डिग्री आएगा। एक मान काम करते हैं, अब मान ही निकालना पड़ेगा क्योंकि हमें इसका आइडिया नहीं लग रहा है कि यहां पर क्या होगा क्या नहीं होगा। ऐसा करते हैं, यहां पर x का मान रख के सीधे चेक कर लेते हैं कि कब ये पॉजिटिव हो रहा है कब ये निगेटिव हो रहा है, और मैनुअली बता देते हैं। 180 के बाद कहीं 210 डिग्री आएगा, ये 180 डिग्री है, यहाँ पे कहीं 210 डिग्री आएगा, तो 210 पे मान दोनों के चेक कर लेते हैं। मान लो कॉस 210 का मान चेक करना है तो क्या आएगी, कॉस 210 होता है कॉस 180 और प्लस 30, मतलब कॉस 30 माइनस का आएगा क्योंकि थर्ड चतुर्थांश है, तो थर्ड चतुर्थांश है तो माइनस का कॉस 30 मतलब कि माइनस का रूट तीन बटे दो। और यहाँ पर साइन 120 का मान अगर निकाला जाए, 220 का, 210 का, तो ये आ जाएगा साइन 180 प्लस 30, मतलब हो जाएगा माइनस का साइन 30, क्योंकि ये भी थर्ड चतुर्थांश में होगा, यहाँ भी निगेटिव होगी, साइन कॉस दोनों निगेटिव होंगे, यहाँ पे भी कॉस 30, यहाँ पे भी कॉस साइन 30, ये आएगा माइनस का वन बटे दो। कौन सी वैल्यू बड़ी है? वैल्यू तो रूट तीन बटे दो बड़ी है, लेकिन यहाँ पर माइनस चिन्ह लग गया, माइनस चिन्ह लग गया मतलब कि कॉस एक्स छोटा हो गया, रूट तीन दो बटे वैल्यू तो बड़ी है भाई, एक बटे दो से रूट तीन बटे दो वैल्यू बड़ी है, लेकिन निगेटिव साइन लगा, ये देख लेना भाई कि निगेटिव साइन लगा है मतलब माइनस वन बाई टू बड़ा हो गया, माइनस रूट तीन बाई टू छोटा हो गया। यहां पर हम क्या कहेंगे सर, यहां पर आप ये कहोगे कि कॉस एक्स जो है वो छोटा है साइन एक्स से।
और यहीं पर इसी का उल्टा यहाँ पर हो जाएगा, आप वैल्यू रख कर भी देख सकते हो कि यहाँ पर कॉस एक्स जो होगा वो बड़ा हो जाएगा साइन एक्स से। बस यही बात समझाना चाह रहे हैं। चारों चीजें हम लोगों ने सारे अंतराल निकाल लिए, हर जगह हमने देख लिया कि कहाँ कॉस एक्स बड़ा है, कहाँ साइन एक्स बड़ा है, और कॉस एक्स साइन एक्स जहां जहां पता चल जाएगा बड़ा है अगर छोटा है, हम प्लस माइनस का चिन्ह आराम से लगा लेंगे। जहां कॉस एक्स बड़ा होगा वहां प्लस आएगा, जहां कॉस एक्स छोटा होगा वहां माइनस आएगा, क्योंकि कॉस एक्स जैसे ही छोटा होगा ये वैल्यू निगेटिव हो जाएगी, जैसे ही कॉस एक्स बड़ा होगा ये वैल्यू पॉजिटिव हो जाएगी, पॉजिटिव पे वर्धमान, निगेटिव पे ह्रासमान। तो अब कहाँ कहाँ पे पॉजिटिव मिल रहा है, एक तो ये पॉजिटिव मिल जाएगा, और कहाँ पे और कॉस एक्स बड़ा है, एक ये बड़ा है और एक ये बड़ा है, तो ये अंतराल हो गए वर्धमान। इसको हटा दे अब 210 वाला, ये हटा दे रहे 210 वाला, ये रफ का काम है, इसका कोई जरूरी नहीं है, बस काम उसी टेबल का, ये पूरा फिगर बना के आओगे वैसे ही विधिवत जैसे बना है, ठीक। तो इतना अंतराल हो गया। अब लिख देते हैं वर्धमान, लिख रहे हैं पहले वर्धमान का अंतराल क्या हो गया, जहां जहां कॉस एक्स बड़ा है, एक तो जीरो से पाई बाई फोर, सारे बड़े ब्रैकेट में ही चलेगा क्योंकि वर्धमान की ही केवल बात है, जीरो से पाई बाई फोर यूनियन, ठीक। और कहाँ कॉस एक्स बड़ा है भाई, यहां से फाइव पाई बाई फोर से सीधा चले जाओ टू पाई तक, ये भी पॉजिटिव है, ये भी पूरा पॉजिटिव है, तो फाइव पाई बाई फोर से टू पाई तक, फाइव पाई बाई फोर से टू पाई, इस अंतराल में क्या है, ये हमारे पास पॉजिटिव है। हाशिमान, हाशिमान कहां पर होगा, हाशिमान निगेटिव जहां जहां पे है भाई, एक तो ये निगेटिव है, एक ये निगेटिव है, एक ये निगेटिव है, जहां पर साइन एक्स बड़ा है, ठीक, यही तीन जगह है। तो पाई बाई फोर से सीधे चलो और पूरा ये निगेटिव है, फाइव पाई बाई फोर तक चले आओ, पाई बाई फोर से चलो और फाइव पाई बाई फोर तक पूरा चले आओ, तो पूरी वैल्यू कैसी है, निगेटिव है। ये हमारे पास हो जाएगा आंसर। लेकिन देख लो आंसर सिर्फ एक पेज में पूरा सॉल्व हो रहा है क्वेश्चन, लेकिन दिमाग पूरे पेज का लग रहा है, दस पेज का, कि दिमाग पूरा आपको सोचना पड़ेगा कि कहाँ पर कॉस एक्स पॉजिटिव है, कहाँ पर कॉस एक्स निगेटिव है, कहाँ पर साइन एक्स पॉजिटिव है, कहाँ पर साइन एक्स निगेटिव है, तभी आपको अच्छे से बात की क्लियरिटी मिलेगी। सबको ये बात समझ में आई जो मैंने यहाँ पर समझाई कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये क्वेश्चंस आप अगर कर लोगे तो आपको कोई नहीं पीछे कर सकता, 90 प्लस आप स्कोर करने वाले हो, कोई कंफर्म है, गारंटी है। बस इस प्रकार के क्वेश्चन पे आपको पूरी कमांड होनी चाहिए कि कैसे क्वेश्चंस को बस किया जा रहा है, ठीक है ना। बात समझ में आ गई सभी को। आपको पहले तो अवकलन करना ही है एफ डैश एक्स, फिर इसके अकॉर्डिंग ही हमें चलना है। यहाँ पर हमें खुद से सोचना ही है कि किस अंतराल में वैल्यू पॉजिटिव होगी, वो वैल्यू हमें अपने मन से रखनी है, वो सब हमें अपने मन से सोचना है कि कॉस एक्स और साइन एक्स के बारे में सब चीज़ें हमें पता होनी चाहिए। जब तक हम कॉस एक्स और साइन एक्स के बारे में चीज़ें नहीं जानते हम ये चीज़ नहीं जान सकते। ये चीज़ कैसे निकाल पाएंगे कि कब पॉजिटिव होता है, कब कब हम A S T C rule ये हम कब लगाते हैं, या किस चतुर्थांश में कौन पॉजिटिव होता है कौन निगेटिव होता है, ये इसी पर डिपेंड करेगा। हमें पता है कि इस अंतराल में पॉजिटिव है, इस अंतराल में साइन पॉजिटिव है, इस अंतराल में कॉस पॉजिटिव है, तो हमने यहाँ पे डायरेक्ट लिख दिया कि यहाँ साइन पॉजिटिव होता है इसलिए डायरेक्ट ग्रेटर देन है, यहाँ पे निगेटिव होता है तो डायरेक्ट छोटा हो जाएगा।
ये हमने देख लिया जीरो से पाई बाई टू तक की टेबल बना के, सिंपल आसान भाषा में समझ लिया, टेबल बना दिया आपके सामने कि कैसे दिख रहा है आपको, कौन सी वैल्यू, सीधा कंपैरिजन दिख रहा है। अगर हम इसे ग्राफ के माध्यम से बनाएंगे तो उलझ जाएगा मामला, इसलिए मैंने ये चतुर्थांश के माध्यम से कोशिश की, क्योंकि चतुर्थांश बनाना सिंपल है और आसान से समझ में आ जाता है, ग्राफ में थोड़ा मामला फंस जाता है, इस वजह से इस अंतराल में फंस रहे थे थर्ड चतुर्थांश में, तो हमने वैल्यू रख कर देख ली। आप इधर की वैल्यू कोई रख के देख लेना, एक बार ट्राई कर लेना, 200 कुछ आगे की वैल्यू रख के, 270 से कम कोई वैल्यू लेना, 250 वगैरह, और ट्राई करके देख लेना, वैल्यू रख के वैल्यू निकाल देना कॉस और साइन की, देख लेना कॉस हमेशा बड़ा आ रहा होगा साइन से, आंसर आपका प्योर आ जाएगा। ठीक है, तो ये बात हो गई हमारे पास वर्धमान और ह्रास फलन के आधारित कुछ क्वेश्चन की, कुछ बेसिक क्वेश्चन की, कुछ हमने अच्छे लेवल के भी क्वेश्चंस कर लिए। अब हम लोग जो टॉपिक स्टार्ट करेंगे वो हम लोग उच्चतम और निम्नतम स्टार्ट करेंगे। अंतिम टॉपिक है और बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, मैक्सिमम मिनिमम, इससे भी क्वेश्चन आने। तीनों टॉपिक अपने जगह इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पहले स्पर्श लेखा और अभिलंब भी होता था, सन्निकटन भी होता था, अप्रॉक्सीमेशन भी, ये दोनों हट गए, यूपी बोर्ड ने भी हटा रखे, काफी बोर्ड ने हटा दिए, इससे क्वेश्चन आएगा ही नहीं, सॉरी। तो इनसे क्वेश्चंस बढ़ने के चांस ज्यादा हो जाते हैं, तो जितना वेटेज है वो इन्हीं से आएगा, अब इन्हीं में आएगा तो क्वेश्चन ज्यादा आने के चांसेस हो जाते हैं। तो मैक्सिमम मिनिमम जो हमारे पास टॉपिक है, उच्चिष्ट निम्निष्ट बोलो या उच्चतम निम्नतम बोलो, बात एक ही है, इस पे मैक्सिमम क्वेश्चन, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आने के चांसेस हैं। तो अब हम पहले स्टार्ट करते हैं, इसका थोड़ा सा बेसिक पार्ट समझ लेते हैं कि उच्चतम निम्नतम होता क्या है, फिर हम क्वेश्चंस की बात करेंगे। यहाँ से समझते हैं इसको, पहले ऐसा करते हैं ग्राफ बना लेते हैं, एक ग्राफ के माध्यम से समझते हैं। मान लो कोई हमारे पास ग्राफ है, कैसा भी हो सकता है, ग्राफ कैसा भी हो सकता है, उसके लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है। मान लो इस प्रकार से मैं कुछ भी ले लेता हूं, कुछ उतार चढ़ाव से, मान लो ऐसा कुछ मैंने ग्राफ ले लिया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, कैसा भी हो सकता है, कहीं ऊपर कहीं नीचे, वैसा कुछ भी हो सकता है, ऐसे पहाड़ से बनने हैं, उन्हीं की बात कर लेता हूँ, इसी के माध्यम से अच्छे से समझ में आ जाएगा। ये मान लिया एक्स अक्ष है हमारे पास, ये हमारे पास वाई अक्ष है, और इसी वाई को ही हम एफ एक्स बोलते हैं, मतलब उस पर, उस बिंदु पर फलन का मान बोलते हैं। ठीक, थोड़ा सा इसको ऊपर कर लेते हैं, वाई बराबर एफ एक्स, बड़ा यार, ठीक ठीक है, यहां तक बात क्लियर। अब इसमें एक छोटी सी बात समझ लो, जो ये पहाड़ से बन रहे हैं ना ऊपर से, जो ऊपर जा रहे हैं, मतलब पहाड़ से बन रहे हैं, इन बिंदुओं को ही हम क्या बोलते हैं, स्थानीय उच्चतम बिंदु। और जो ये गड्ढे से बन रहे हैं, एक ये हुआ, जैसे एक ये हुआ, और भी हो सकते हैं, उन्हें ही हम बोलते हैं स्थानीय निम्नतम बिंदु या निम्निष्ठ बिंदु बोल सकते हो, स्थानीय निम्निष्ठ बिंदु या स्थानीय उच्चिष्ट बिंदु। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि यहां पर मैं बना देता हूं, जैसे पहला बिंदु यहां पर अगर हम देखें, ये हमें जो सबसे मैक्सिमम पॉइंट मिल रहा है, इसको मान लो एक्स वन नाम दे दो, ये हमें एक बिंदु मिल रहा है, इसको हमने मान लो एक्स टू नाम दे दिया, एक हमें इस प्रकार ये बिंदु मिल रहा है एक्स थ्री बोल दिया, एक ये बिंदु मिल रहा है एक्स फोर बोल दिया, एक ये बिंदु मिल रहा है, इसको हमने एक्स फाइव बोल दिया। ठीक, X one, X two, X three, X four और एक्स फाइव। तो जैसे कि X one, X two, X three, X four, X five जो ये बिंदु है, इनकी अगर हम बात कर लें, X one comma X two comma X three, इन बिंदुओं में जो हमारे पास अधिकतम वाले, मतलब जहां पहाड़ बन रहे हैं, एक्स वन, एक्स थ्री और एक्स फाइव जो उच्चतम बिंदु है, एक्स वन, एक्स थ्री और एक्स फाइव जो इसमें तीन बिंदु हैं, इन्हें हम बोलते हैं स्थानीय उच्चतम बिंदु, स्थानीय उच्चतम बिंदु। कुछ छोटी छोटी चीजें हैं वो समझ लेते हैं, फिर सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। इसी प्रकार x2 और x4 क्या हो जाएंगे, x2 और x4 हो जाएंगे स्थानीय निम्नतम बिंदु, स्थानीय निम्नतम बिंदु। ठीक, ये हो गया हमारे पास स्थानीय उच्चतम बिंदु जो ये पहाड़ से बन रहे थे, और ये हो गया स्थानीय निम्नतम बिंदु जो नीचे हमारे पास खाई सी बन रही थी। अब जैसे ये तो बिंदु हो गए, अब इस बिंदु पर जो ये हम y अक्ष पर देखते हैं, इस बिंदु पर अगर हम y अक्ष में देखें तो ये फलन का मान होता है। जैसे ये हो गया हमारे पास क्या, एफ एक्स वन, इसी प्रकार ये हो गया, ये हो गया हमारे पास एफ एक्स टू, इसी प्रकार एफ एक्स थ्री ये मिल गया, ये हमारे पास एफ एक्स थ्री हो गया। ठीक, ऐसे ही एफ एक्स फोर हो गया हमारे पास, ये हमारे पास एफ एक्स फोर हो गया। ठीक, ये हमारे पास एफ एक्स फाइव हो जाएगा कुछ इस प्रकार से, ये हमारे पास क्या हो गया, एफ एक्स फाइव। ठीक, तो स्थानीय उच्चतम बिंदु पर जो स्थानीय उच्चतम मान मिलेंगे, स्थानीय उच्चतम बिंदु जो है, जैसे हमारे पास x1 है, x3 है और x5, इन बिंदुओं पर जो y अक्ष पर हमें वैल्यू मिलेंगी वो उसके मान होते हैं। इन बिंदुओं पर जो इधर y अक्ष पर हमें जो मान मिलेंगे वो क्या हो जाएंगे, स्थानीय उच्चतम मान। तो इसी प्रकार हमारे पास एफ एक्स वन और एफ एक्स थ्री और एफ एक्स फाइव ये क्या हो जाएंगे, ये हो जाएंगे स्थानीय उच्चतम मान, ठीक, एक प्रकार से। और ये हमारे पास क्या हो जाएंगे, एफ एक्स टू और एफ एक्स फोर, ये हमारे पास क्या हो जाएंगे, स्थानीय न्यूनतम मान, स्थानीय न्यूनतम या निम्नतम या न्यूनतम लिख देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, वो तो एक ही बात है, निम्नतम या न्यूनतम मान हो जाएंगे, ठीक, क्योंकि उन बिंदुओं पर स्थानीय उच्चतम बिंदु और स्थानीय उच्चतम निम्नतम बिंदु जो मिल रहे हैं, इन्हीं पर जो फलन के मान आएंगे उन्हें स्थानीय उच्चतम मान और स्थानीय निम्नतम मान बोलेंगे। इसी में कुछ स्पेशल टाइप होता है, इनमें आज हम देखें कि सबसे अधिकतम मान, सबसे बड़ा पहाड़ कहां मिल रहा है, तो ये हमें दिख रहा है एक्स थ्री पर। तो ये एक्स थ्री पर जो फलन का मान है, जैसे एफ एक्स थ्री जो होगा, इसमें इसमें जो स्पेशल टाइप की अगर हम बात करें तो एफ एक्स थ्री जो होगा इसे हम बोलते हैं निरपेक्ष उच्चतम मान। क्या बोलते हैं? निरपेक्ष उच्चतम मान, मतलब जहां पर फलन का मान सबसे अधिकतम होगा उसे हम बोलते हैं निरपेक्ष अधिकतम मान, उच्चतम मान। और जो सबसे कम होगा जैसे एफ एक्स टू, उसे हम सबसे नीचे वाली जो ये खाई मिल रही, सबसे नीचतम जो बिंदु मिल रहा है उसे हम बोलते हैं निरपेक्ष निम्नतम मान। क्या बोलते हैं? निरपेक्ष निम्नतम मान। ये छोटी छोटी सी बातें हो गई इसमें। और एक और इंपॉर्टेंट बात क्रांतिक बिंदुओं के बारे में, तो ये जहां पर हमें उच्चतम और न्यूनतम मान मिल रहे हैं, जैसे ये x1 है, ये x2 है, x3 है, x4, x5, ये सारे बिंदुओं को ही हम बोलते हैं क्रांतिक बिंदु। यहां पर जो x1, comma x2, comma x3, comma x4 और x5 जो है, इन्हें ही हम बोलते हैं क्रांतिक बिंदु। इन्हें क्या बोलते हैं? क्रांतिक बिंदु। तो ये बेसिक बेसिक सी बातें हो गई हमारे पास उच्चतम और निम्नतम के फलनों में, ये बातें हो गई। अब इसमें क्या है, उच्चतम और निम्नतम ज्ञात करने के लिए हमारे पास बेसिकली दो मेथड है, एक है प्रथम अवकलन विधि, एक है द्वितीय अवकलन विधि। दोनों इंपॉर्टेंट है, दोनों सिंपल है, आराम से समझ में आ जाएंगे, क्योंकि प्रथम अवकलन विधि जो है वो बेसिकली एक प्रकार से वर्तमान और ह्रासमान फलन जैसे हमने पढ़ते थे ना, अभी जो हमने पीछे पढ़ा, सेम उसी तरीके से वर्क करती है और कुछ नहीं है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अभी बात करेंगे उसके आगे, जैसे कि हमें पता है, यहां पर अगर देखो प्रथम अवकलन विधि पहले हम देख समझेंगे। पहले हम क्या करते थे, तो उसमें हम एफ डैश एक्स का मान निकालते थे कि एफ डैश एक्स क्या आ रहा है, ग्रेटर देन जीरो है कि लेस देन जीरो है। अच्छा एक ग्राफ पे आओ, बहुत इंपॉर्टेंट बात, ग्राफ एक बार ध्यान से समझना। यहां पर आओ, पहले इस तरफ यहां से स्टार्ट कर रहे हैं। यहां पर अगर देखो तो आप एफ डैश एक्स क्या है, ग्रेटर देन जीरो है, फलन का मान क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, मतलब कि वर्धमान फलन है। ये हमने पीछे भी बात करी थी ना, f dash x greater than zero कहां बात करी थी, पीछे बात करी थी हम लोगों ने, f dash x greater than zero less than zero, ये हमने बात करी थी ना, ये कि फलन हमारे पास बढ़ रहा है, f dash x greater than zero है और फिर लेस देन जीरो है, तो फलन हमारे पास ह्रासमान था। तो इसी प्रकार यहां पर अगर देखो, यहां पर आओ अगर, तो एफ डैश एक्स यहां पर क्या है, ग्रेटर देन जीरो, और यहां पर क्या है, यहां पर अगर देखोगे तो f dash x sir less than zero है, दिख रहा है कि घट रहा है फलन, यहां पर भी घट रहा है, यहां पर भी वही है, यहां पर भी क्या है, f dash x लेस देन जीरो है। फिर यहां से बढ़ रहा है, यहां पर अगर देखो तो क्या है, एफ डैश एक्स क्या है, ग्रेटर देन जीरो। तो यहां से एक बात समझ में आई कि जब फलन का मान प्लस से मतलब ज्यादा से कम हो रहा है, प्लस से जब माइनस हो रहा है तो हमें क्या मिल रहा है, प्लस से माइनस होने पर हमें उच्चतम बिंदु मिल रहा है। दिख रहा है ना कि एक्स वन उच्चतम बिंदु है। तो जब f dash x greater than zero से लेस देन जीरो की तरफ जा रहा है तो उस बिंदु पर हमें जो यहां पर अगर उस बिंदु की हम बात करें तो वो बिंदु जो हमें मिल रहा है, उस बिंदु पर जो हमें फलन का मान मिल रहा है उसे ही हम क्या बोलेंगे, स्थानीय उच्चतम मान। ठीक, ये हमें कहां मिल रहा है, यहां पे क्या मिल रहा है, उच्चतम मिल रहा है। सेम इसी प्रकार जब लेस देन जीरो से प्लस से हम माइनस जा रहे हैं, यहां प्लस से हम माइनस आए, यहां माइनस से जब हम प्लस जा रहे हैं क्योंकि लेस देन जीरो है तो माइनस से जब प्लस जा रहे हैं तो हमें न्यूनतम मिल रहा है। तो माइनस से प्लस पे हमें न्यूनतम मान मिलेगा, प्लस से माइनस पे हमें क्या मिलेगा, न्यूनतम मान मिलेगा। बस यही हमारे पास प्रथम अवकलज विधि है और कुछ नहीं है। जैसे कि फॉर एग्जांपल यहां पे लिखते हैं कि जब एफ डैश एक्स क्या हो, एफ डैश एक्स का चिन्ह, सीधे यही लिखो, एफ डैश एक्स का चिन्ह प्लस से माइनस हो रहा हो, हो रहा हो तो स्थानीय उच्चतम मान मिलता है। क्या मिलता है, स्थानीय उच्चतम मान मिलता है। ये हो गई पहली बात हमें, ठीक, ये फर्स्ट पॉइंट हो गया। इसी में सेकेंड पॉइंट क्या होगा, जब एफ डैश एक्स का मान, देखो एफ डैश एक्स का मान प्लस से माइनस मिला तो ये एक्स वन देखो हमें उच्चतम मान पता है कि एक्स वन उच्चतम स्थानीय उच्चतम बिंदु है। जब माइनस से प्लस जाएंगे, लेस देन से ग्रेटर देन जाएंगे, जब हम क्या करते हैं एफ डैश एक्स का चिन्ह सर माइनस से प्लस हो रहा हो तो स्थानीय निम्नतम मान मिलता है या स्थानीय निम्नतम बिंदु मिलता है, और फिर बिंदु रख के हम मान को निकाल ही सकते हैं। ठीक, तो स्थानीय बिंदु मिलता है या स्थानीय निम्नतम बिंदु मिलता है, ये भी बात आप बोल सकते हो, दोनों बातों का मतलब एक प्रकार से सेम ही है। तो ये हो गई हमारे पास प्लस माइनस चिन्ह मिलने की बात। प्लस माइनस चिन्ह का मतलब क्या है कि कैसे सर प्लस चिन्ह मिलेगा, कैसे हमें पता चलेगा कि माइनस चिन्ह मिलेगा, वो सेम वैसे ही है जैसे वर्धमान और ह्रासमान में हम लोग कर रहे थे। जैसे हम क्या बनाते थे, एक हम संख्या रेखा बनाते थे कि यहां तक हम वही सेम काम करेंगे, सेम काम एफ एक्स दिया जाएगा, एफ डैश एक्स निकालेंगे, f dash x equal to zero करके हम क्रांतिक बिंदु निकालेंगे, फिर उन क्रांतिक बिंदुओं को हम संख्या रेखा पर रखेंगे और यहां से हम देखेंगे कि कब हमें प्लस चिन्ह मिल रहा है, कब माइनस। यहां जैसे प्लस से माइनस मिल रहा है माइनस दो पर, यहां माइनस से प्लस मिल रहा है तीन पर। इसके बाद बस यहां तक का काम सेम है, इसके बाद जो ये लिखने वाला प्रोसेस है वो थोड़ा सा चेंज होगा, वो अभी बता देंगे। बाकी इतना प्रोसेस सेम है जब हम प्रथम अवकलज विधि से क्या करते हैं, उच्चतम और निम्नतम मान निकालते हैं। कैसे, देखो फॉर एग्जांपल आप समझते हैं इसको क्वेश्चन के माध्यम से समझेंगे। क्रांतिक बिंदु देखो इक्वल टू जीरो क्यों करते हैं, एक छोटी सी चीज और समझ लो।
अगर आप एक छोटी सी चीज बताओ, यहां पर अगर हम देखें एफ डैश एक्स क्या है, तो यहां पर f dash x equal to zero होता है, क्योंकि यहां पर स्पर्श रेखा की अगर आप प्रवणता लिखोगे, यहां पे आप स्पर्श रेखा अगर खींचोगे तो कैसी आएगी, स्ट्रेट लाइन आएगी, एक्स अक्ष के समांतर आएगी, यहां पर भी एक्स अक्ष के समांतर आएगी। हर इन बिंदुओं पर क्या होगी, एक्स अक्ष के समांतर तुम्हें स्पर्श रेखा प्राप्त होगी। एक्स अक्ष के समांतर जहां स्पर्श रेखा होती है वहां पर सर एफ डैश एक्स क्या होगा, इक्वल टू जीरो, क्योंकि tan theta equal to zero हो जाएगा, इसलिए यहां पर क्या होता है, f dash x equal to zero हो जाएगा, इसलिए प्रवणता जीरो हो जाती है। F dash x equal to zero करके आप क्या करोगे, ये x four, x four, x three, x two, x one, ये जितने भी क्रांतिक बिंदु है ये कैसे निकलते हैं, ये सब निकलते हैं f dash x equal to zero करके, क्योंकि यही तो हमें क्या देंगे, यही तो हमें क्रांतिक बिंदु देंगे। इक्वल टू जीरो यहां पर एफ डैश एक्स क्यों होता है, क्योंकि स्पर्श रेखा की प्रवणता शून्य हो जाती है, शून्य होने पर इसका अवकलन जो होगा वो इक्वल टू जीरो होगा। तो डायरेक्टली हम यहां से स्पर्श बिंदु जो हमारे पास क्रांतिक बिंदु है वो निकाल लेंगे। सीधे क्वेश्चन पे चलते हैं, वो समझ में आ जाएगा। ये बात है हमारे पास किसकी, प्रथम अवकलज विधि की। दो विधियां हैं उच्चतम निम्नतम, एक प्रथम एक द्वितीय, अभी दोनों समझ लेंगे। प्रथम अवकलज विधि देखो कैसे क्वेश्चन में कैसे अप्लाई करनी, मैं एक क्वेश्चन लेता हूं। जैसे फॉर एग्जांपल ये मैंने एक क्वेश्चन लिखा है, बीस नंबर एक एग्जांपल, अच्छा एग्जांपल लिया है, बिल्कुल फर्जी वाला एग्जांपल नहीं लिया है। कह रहा है एक फलन दिया गया है, फलन का हमें स्थानीय उच्चतम और निम्नतम मान ज्ञात करना है। तो पहले आप कुछ नहीं करना है, आपको फलन जो एफ एक्स दिया गया लिखो। एफ एक्स जो फलन दिया गया लिखा, थ्री एक्स की power four, four x cube minus बारह एक्स स्क्वायर प्लस का बारह। कुछ नहीं करो, पहले एफ डैश एक्स तो निकाल ही लो। एफ डैश एक्स निकाला, चार तिया बारह एक्स क्यूब, चार तिया बारह एक्स माइनस का चौबीस, वो जीरो हो जाएगा, चौबीस एक्स। तो एफ डैश एक्स यहां से अगर देखें तो बारह एक्स कॉमन आ रहा है, ले लो। ये क्या बचेगा, x square plus one minus का दो एक्स। क्या हुआ, अच्छा ये एक्स स्क्वायर है ना, एक सेकंड एक सेकंड, थ्री एक्स की पावर फोर ये हो गया चार तिया बारह एक्स क्यूब, और ये हो गया तीन चौको बारह एक्स स्क्वायर, ठीक, और माइनस का बारह एक्स, और वो हो गया जीरो। यहां से बारह एक्स कॉमन ले लिया, फिर हमारे पास क्या हो गया, एक्स स्क्वायर प्लस का एक्स और माइनस का दो, यहाँ पर चौबीस है, कहाँ पे बारह दूना चौबीस, ठीक, ये आ गया। अब यहाँ पर अंदर गुणनखंड हो सकते हैं तो कर दो गुणनखंड। F dash x equal to हमारे पास हो गया, ये हो गया बारह x, x square plus x minus का बारह दो, क्या लिख रहा हूँ, बारह दूना चौबीस, दो आ जाएगा। यहां से एलसीएम, यहां से हमने गुणनखंड कर दिए, एक्स स्क्वायर प्लस का टू एक्स माइनस का एक्स माइनस का two, f dash x equal to हो गया हमारे पास बारह एक्स ऐसे रहने दिया, यहाँ पे हमने एक्स कॉमन ले लिया तो ये बचा हमारे पास x x plus two, minus one common ले लिया, ये भी बचा एक्स प्लस टू।
तो f dash x equal to हमारे पास क्या आ गया, ये आ गया बारह एक्स और x plus two और x minus one. ये हमारे पास हमने f dash x निकाल लिया, बस सिंपल f dash x तो यहीं पे आ गया था, हमने गुणनखंड करके इसको सिंप्लीफाई कर लिया। अब इसके बाद क्या करोगे, सेम वही प्रोसेस जैसे f dash x वहां भी इक्वल टू जीरो कर रहे थे, यहां पर भी जीरो करेंगे, किस लिए, क्रांतिक बिंदु निकालने के लिए। तो f dash x equal to next step क्या होगी कि f dash x equal to sir zero कर दो, जीरो करो, मान निकालो x के, इधर ही लिख लेते हैं, मान लो हम इक्वल टू जीरो करते हैं तो बारह एक्स, एक्स प्लस टू और x minus one equal to zero, तो एक आ गया x बराबर जीरो, x बराबर माइनस टू और x बराबर वन। ये तीन बिंदु हमें मिले, x बराबर जीरो, टू और वन। संख्या रेखा बनाओ, काम वही है, सेम है अभी तक काम, तो संख्या रेखा बना लो। संख्या रेखा बनाई, इधर से प्लस अनंत माइनस अनंत, क्या क्या बिंदु है, माइनस टू है, वन है और जीरो है, जीरो है और वन, जीरो है और वन, ये हमने बिंदु रख लिए। अब संख्या रेखा पर प्लस माइनस का चिन्ह जैसे अभी वर्धमान ह्रासमान फलन में लगा रहे तो वैसे ही लगेगा। आप यहां से पहले रख लो एक मान, वन से बड़ा कोई भी मान इसमें रख लो फलन में, यहाँ पे एफ डैश एक्स में आप क्या करो, एक से बड़ा कोई भी वैल्यू रख लो, एक से बड़ी कोई भी वैल्यू रखोगे, मान लो हमने दो रखा है एक्स बराबर, तो यहाँ पर बारह और दो हो जाएगा गुणे में, यहाँ पे दो प्लस दो हो जाएगा, यहाँ भी दो माइनस एक होके एक हो जाएगा, मतलब पूरी वैल्यू पॉजिटिव रहेगी। हमें मान तो निकालना नहीं होता, हमें ये देखना होता है वैल्यू धनात्मक आ रही कि ऋणात्मक। तो एक से बड़ी कोई भी वैल्यू यहां पर रखोगे एफ डैश एक्स में तो देखोगे सारी वैल्यू पॉजिटिव आ रही, कोई वैल्यू निगेटिव नहीं देगा, मतलब मान कैसा आएगा प्लस, और बिना सोचे समझे आगे माइनस प्लस माइनस हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि घातें सब में विषम है, यहां पर भी घात विषम है, यहां पर भी घात विषम है, यहां पर भी घात विषम है। जब भी घातें विषम हो आप एक चिन्ह निकाल लो आगे वाला, बाकी अल्टरनेट लगाते जाओ, प्लस माइनस प्लस माइनस। छोटी सी ट्रिक है, याद रखो। वैसे आपको अगर जब भी कंफ्यूजन लगे आप मान रख लो, फिर आप जीरो से एक के बीच कोई मान रखोगे निगेटिव की वैल्यू आएगी, माइनस दो से जीरो के बीच वैल्यू रखोगे प्लस आएगी, माइनस दो से माइनस अनंत तक कोई वैल्यू रखोगे माइनस आएगी। तो बस आप रख सकते हो। जब यहाँ पे कोई घात सम आएगी तब उसकी बात कर लेंगे, तब हमें रखना पड़ेगा मैनुअली, उसका ऑप्शन नहीं है तो उसको रख लेंगे, ठीक। तो ये आ गया हमारे पास मान संख्या रेखा पर। अब आपको क्या देखना है, चिन्ह। चिन्ह कैसे देखोगे आप, बाएं साइड से चलो, बाएं साइड पे माइनस दो से हमने देखा कि माइनस दो पे जो चिन्ह है वो माइनस से प्लस हो रहा है और एक पर भी माइनस से प्लस हो रहा है। तो जहां पर चिन्ह माइनस से प्लस होता है वहां पे हमें क्या मिलता है, जब भी माइनस से प्लस होगा, यहां से हम देख सकते हो पीछे माइनस से प्लस होगा, तो जब भी हमारे पास क्या होगा, माइनस से प्लस होगा, स्थानीय निम्नतम मान हमें मिलता है। ये हम यहां से भी देख सकते हैं कि सर ये माइनस है और यहां से ये प्लस हो रहा है तो ये निम्नतम बिंदु था, ये सर माइनस है, ये प्लस हो रहा है, ये निम्नतम बिंदु था। तो जब भी माइनस से प्लस होगा हमें क्या मिलेगा, निम्नतम बिंदु। तो यहां पर लिख दो, कहां पे क्वेश्चन कहां गया, ये यक्स बराबर माइनस दो तथा वन पर, माइनस से प्लस हो रहा है, यहां भी माइनस से प्लस हो रहा है, माइनस से प्लस, माइनस दो तथा वन पर हमें, या लिख दो, सीधे लिख देते हैं, x बराबर माइनस दो तथा वन पर स्थानीय
निम्नतम, स्थानीय निम्नतम बिंदु प्राप्त होंगे, स्थानीय निम्नतम x बराबर माइनस दो वन पर स्थानीय निम्नतम मान प्राप्त होंगे। और दूसरा हमें उच्चतम कहां मिलेगा, जीरो पर, क्योंकि प्लस से क्या हो रहा है माइनस, तो जब भी प्लस से माइनस होगा उच्चतम, तो x बराबर जीरो पर उच्चतम मान, स्थानीय लगा दो आगे, स्थानीय लगाना जरूरी, लोकल मैक्सिमम लोकल मिनिमम, स्थानीय उच्चतम मान प्राप्त होंगे। ये तो आ गए अभी हमारे पास बिंदु कि इन बिंदुओं पर हमें ये प्राप्त होंगे। अब हमें मान भी निकालने हैं, क्योंकि क्वेश्चन में कह रहा है कि स्थानीय उच्चतम और स्थानीय निम्नतम मान ज्ञात करो। तो मान कैसे निकालोगे? मान निकालने के लिए जो ये माइनस दो एक है ये सीधा आप फलन में रख दो। जैसे आप जब f माइनस दो निकालोगे तो एक्चुअल फलन में लिखोगे, जब माइनस दो कहां रखोगे, इस फलन में एफ एक्स वाले, तो एफ एक्स वाले फलन में माइनस दो रख दो, तीन माइनस दो की घात चार प्लस फोर माइनस दो की घात तीन और माइनस बारह, एक्स की जगह फिर से माइनस दो की घात दो और प्लस बारह, तो जो मान आएगा वो हमारे पास निम्नतम मान होगा। और यहाँ पे क्या, फिर एक बार वन रख दो, जब वन रखोगे तो वन रखने पर भी यहाँ पे थ्री वन की घात फोर प्लस फोर वन की घात तीन माइनस बारह वन की घात कितना है दो और प्लस का बारह, तो जो मान आएगा वो निकाल के रख देना, बाई कैलकुलेशन कर लेना। और एफ बराबर एक बार जीरो रखोगे तो यहाँ पर जीरो रख दोगे तो थ्री ये जीरो प्लस बारह ये भी जीरो और माइनस बारह ये भी जीरो प्लस बारह, मतलब कि केवल बारह बचेगा आखिरी में जो उच्चतम मान होगा। तो यहाँ से ये मान निकाल के आप बता दोगे कि ये ऊपर वाले ये दो मान है, ये तो सर निम्नतम स्थानीय निम्नतम मान है, ये हमारे पास उच्चतम मान है। ये कौन सा है, स्थानीय न्यूनतम मान है, ठीक। और ये कौन सा है, उच्चतम मान, स्थानीय उच्चतम मान, क्योंकि मान भी निकाल के दिखाना है क्वेश्चन में कह रहा है। और जब भी मान निकालना होगा आप जो ये क्रांतिक बिंदु आए इनको आप एक्चुअल पॉइंट में रखोगे, और क्रांतिक बिंदु हम पहचान लेते हैं कि कहां पर वो क्रांतिक बिंदु उच्चतम मान दे रहे हैं, कहां पे निम्नतम, वो हम इस प्लस माइनस के चिन्ह के माध्यम से समझ लेते हैं। समझ में आई सबको बात कि क्या करना है? पहला प्रोसेस सेम है, एफ डैश एक्स वैसे ही निकालते हैं, फिर f dash equal to zero करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि क्रांतिक बिंदु है वहां पे प्रवणता जीरो होती है, तो इक्वल टू जीरो करके क्रांतिक बिंदु निकाल लेते हैं। निकाल के आप संख्या रेखा पर वैसे दर्शाएंगे, प्लस माइनस का चिन्ह पता है, अलग अलग वैल्यू रख के आप निकाल सकते हो कि यहाँ पर बड़ी वैल्यू रखी, एक से बड़ी वैल्यू, फिर जीरो से एक के बीच की वैल्यू, माइनस एक से जीरो की बीच की वैल्यू, सब वैल्यू रख के आप देख भी सकते हो। बाकी आपको ट्रिक पता है, आराम से आप देख सकते हो कि यहाँ पे माइनस दो पे चिन्ह जो है वो माइनस वन से प्लस चेंज हो रहा है। कहाँ जा रहा है? माइनस से प्लस। इस साइड अगर देखो तो माइनस से प्लस जा रहा है। माइनस से प्लस जाने का मतलब ही क्या होता है? नीचे से हम ऊपर आ रहे हैं, नीचे से ऊपर आ रहे हैं मतलब हम कहाँ जा रहे हैं सर? माइनस से प्लस। हमने यहाँ पर देखा कि ये माइनस से हम जब ये प्लस आते हैं तो ये हम कहाँ पे बिंदु मिलता है हमें? निम्नतम वाला बिंदु। माइनस से ये प्लस की तरफ जाएंगे तो निम्नतम बिंदु, और जब ये प्लस से तो माइनस की तरफ आओगे तो कहाँ जाएगा? उच्चतम बिंदु की तरफ। तो प्लस से माइनस जहां है वहां उच्चतम, और जहां माइनस से प्लस है वहां पर निम्नतम। ठीक है, तो ये बात हमें यहां से क्लियर हो गई। सबको बात समझ में आई किस प्रकार से करना है उच्चतम निम्नतम। इसी पे एक क्वेश्चन और बनता है, ये निरपेक्ष का बनेगा, एक निरपेक्ष का भी करते हैं, आगे है निरपेक्ष वाला शायद। एफ का उच्चतम निम्नतम बिंदु निकालना है इसमें भी, चलो निकालते हैं। एक केस और बनता है, जैसे एक केस का मतलब क्या है कि अभी तो घातें विषम थी, एक दूसरा क्वेश्चन और लेते हैं, थोड़ा और अच्छा क्वेश्चन, अठारहवां नंबर उदाहरण है। फिर से एक क्वेश्चन हमारे पास, जैसे ये एफ एक्स बराबर हमने लिया, क्या है टू एक्स क्यूब। एक चीज और समझानी है इसमें, नति परिवर्तन बिंदु अभी हम लोगों ने नहीं सीखा, अभी समझते हैं क्या होता है नति परिवर्तन बिंदु। ये एफ एक्स एक फलन दिया गया है two x cube minus six x square plus का सिक्स एक्स प्लस फाइव। वही काम करोगे, एफ डैश एक्स निकालो, एफ डैश एक्स आप निकालोगे तो दो तीन छह एक्स स्क्वायर माइनस का बारह एक्स और प्लस का छह। आपने एफ डैश एक्स में से छह कॉमन ले लिया तो एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स प्लस का वन। तो एफ डैश एक्स यहां पर इसके गुणनखंड करोगे तो ये एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर लिखा है, खोल के देख लो, a square b square two a b, ये आ जाएगा माइनस में, ठीक। तो एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर लिखा है। क्रांतिक बिंदु वही काम करोगे, f dash x equal to zero कर दिया इक्वल टू जीरो, तो यहां से हो गया सिक्स एक्स माइनस वन का whole square equal to zero. ये हम किस लिए कर रहे हैं? क्रांतिक बिंदु के लिए, ठीक, कोई बात नहीं। अब यहां से x का मान निकालोगे तो x बराबर वन ही आएगा, बाकी तो कुछ आएगा नहीं, मतलब एक ही बिंदु आएगा, कोई नहीं, जो आ रहा है वो लिखते हैं, x बराबर वन आएगा। संख्या रेखा बनाई, ये प्लस अनंत, ये माइनस अनंत, एक बिंदु है वन। अब वन से बड़ा मान और वन से छोटा मान रख के देख लेते हैं कि क्या चिन्ह आएंगे। वन से बड़ा मान और वन से छोटा मान, वन से बड़ा मान रखेंगे। अब यहाँ पे वर्ग फलन है, चाहे बड़ा रखो चाहे छोटा रखो, हर जगह पॉजिटिव वैल्यू मिलेगी। वन से बड़ा दो रख के देखोगे तो भी वैल्यू पॉजिटिव आएगी, वन से छोटा मान लो माइनस वन भी रखोगे तो भी वैल्यू पॉजिटिव आएगी। दोनों तरफ पॉजिटिव आ गया सर, चिन्ह तो बदला ही नहीं। अभी आपने बताया कि प्लस से सर माइनस हो तो उच्चतम बिंदु मिल जाएगा, उच्चतम मान निकाल लेंगे, माइनस से प्लस हो तो निम्नतम मान निकाल लेंगे। लेकिन अब ये प्लस से प्लस रह गया तो क्या करें, कंडीशन बदल गई। तो जब ये प्लस से प्लस रहे या माइनस से माइनस रहे, चिन्ह नहीं बदले, ये माइनस से माइनस भी हो सकता है, प्लस से प्लस आया है, किसी केस में हो सकता है यहां भी माइनस है यहां भी माइनस है, तो माइनस से माइनस रहे तो इस बिंदु को ही हम बोलते हैं नति परिवर्तन बिंदु। यहां पे लिख देते हैं, अभी जगह छूटी है अपने पास, क्या जगह छूटी इसी चक्कर में यहां पे कि तीसरा पॉइंट, एफ डैश एक्स का चिन्ह जब परिवर्तित ना हो, जब परिवर्तित या बदले नहीं, परिवर्तित ना हो, परिवर्तित ना होने का मतलब क्या है, प्लस से वो प्लस ही रहे या माइनस से माइनस ही रहे, तो हमें नति परिवर्तन बिंदु प्राप्त होता है, तो हमें नति परिवर्तन बिंदु प्राप्त होता है। ये तीसरा पॉइंट, ठीक, प्राप्त नति परिवर्तन बिंदु होता है। क्लियर बात कि जब भी चिन्ह परिवर्तित नहीं होगा एफ डैश एक्स का, तो जो हमें बिंदु प्राप्त होगा उसे ही हम बोलते हैं नति परिवर्तन बिंदु। यहाँ पे दिख रहा है कि प्लस से प्लस है, हम यहाँ पे आंसर में क्या लिखेंगे कि एफ डैश एक्स का चिन्ह नहीं बदला है, नहीं बदला है, अतः यह एक x बराबर एक एक नति परिवर्तन बिंदु है, नति परिवर्तन, नति परिवर्तन बिंदु है। नति परिवर्तन बिंदु है तो इस बिंदु पर हमें कुछ ना मैक्सिमा प्राप्त होता है ना कुछ मिनिमम वैल्यू प्राप्त होती है, तो ना हमें उच्चतम बिंदु प्राप्त होगा, ना उच्चतम मान प्राप्त होगा, ना निम्नतम मान प्राप्त होगा। तो हमें तो ना कोई, लिख दो सीधा, तो ना कोई उच्चतम मान होगा और ना ही निम्नतम, और ना ही निम्नतम। यही इस बात का आंसर है और कुछ नहीं। ठीक, बस यही करना है और कुछ नहीं करना। दूसरा केस ये बन सकता है कभी कभी, ये मान लो हमने प्लस प्लस का लिया है कि यहाँ प्लस प्लस बनाए, कभी किसी केस में हो सकता है यहाँ माइनस हो यहाँ भी माइनस हो, तो भी उसे ही नति परिवर्तन बिंदु बोलेंगे कि चिन्ह परिवर्तित नहीं हुआ। जब चिन्ह परिवर्तित होगा, प्लस से माइनस है उच्चतम, माइनस से प्लस है, प्लस से माइनस हाँ उच्चतम, और माइनस से प्लस है अगर, तो निम्नतम बिंदु हमें प्राप्त होंगे, निम्नतम मान प्राप्त होंगे। अगर वो नहीं परिवर्तित होते हैं तो हमें कुछ भी नहीं, नति परिवर्तन बिंदु यहाँ से नति परिवर्तन बिंदु हमें यहाँ पे प्राप्त होने वाला है। ये बात हो गई हमारे पास मैक्सिमा और मिनिमा के प्रथम अवकलज की जो हमारे पास विधि है कि हम प्रथम अवकलज में सेम वही सही करते हैं, बस यहाँ पे थोड़ा सा जो चेंज है वो अगर मान निकालना है तो आप एक्चुअल उसकी वैल्यू वहां रख के वो मान निकाल के दे दोगे। अब इसी में एक द्वितीय अवकलज विधि होती है। अब जैसे ये क्वेश्चन आगे मैंने लिए हैं, तीसरे के दो तीन पार्ट हैं। द्वितीय अवकलज विधि भी आसान है, उसमें तो हमें संख्या रेखा नहीं बनानी पड़ती, तो कुछ लोगों को वो ज्यादा आसान लगती है कि संख्या रेखा सर नहीं बनानी पड़ती, हमें प्लस माइनस के चिन्ह में बहुत कंफ्यूजन होता है। द्वितीय अवकलज में करना क्या होता है, दूसरी विधि जो होती है द्वितीय अवकलज विधि, द्वितीय या अवकलज विधि या परीक्षण बोल दो, कुछ भी बोल दो, द्वितीय अवकलज विधि। ठीक, द्वितीय अवकलज विधि में हम क्या करते हैं, पहला काम सेम है। पहला काम क्या सेम है कि f dash x equal to zero करके हम क्या करते हैं, क्रांतिक बिंदु तो निकालेंगे ही। ठीक, जो पहले हम करते थे वो तो हम करेंगे कि f dash x equal to zero करेंगे और क्रांतिक बिंदु वो तो हम निकाल लेंगे। फिर हम संख्या रेखा नहीं बनाएंगे, बस इसके आगे संख्या रेखा नहीं बनाना है। क्या करना है, इसके बाद इसका दोबारा अवकलन कर दो, एफ डैश एक्स को हम दोबारा अवकलित करेंगे। अगर एफ डैश एक्स की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है, जब दोबारा अवकलित करोगे फिर क्रांतिक बिंदुओं के मान रखोगे तो मान रखोगे तो अगर f dash x greater than zero आ गया, और या फिर कंडीशन हो सकती है कि f dash x less than zero आ जाए, या कंडीशन हो सकती है कि f dash x equal to zero आ जाए। तीन ही कंडीशन बनेगी, इससे बाहर तो बनेगी नहीं, या तो बड़ा होगा या छोटा होगा या बराबर होगा। अगर f dash x greater than zero आ जाए तो हमें स्थानीय तो हमें स्थानीय निम्नतम बिंदु प्राप्त हो, स्थानीय निम्नतम मान। ठीक, अगर वो ग्रेटर देन जीरो आया, सिंपल हमें वहां पर क्या होगा, स्थानीय निम्नतम मान प्राप्त होगा। अगर हमें लेस देन जीरो आया तो स्थानीय उच्चतम मान, उल्टा है, जब जीरो छोटा आ रहा है तो उच्चतम प्राप्त हो रहा है, उच्चतम मान, और जब इक्वल टू जीरो आ जाएगा तो उसे हम कहेंगे नति परिवर्तन बिंदु, नति परिवर्तन बिंदु। क्या कहेंगे, नति परिवर्तन बिंदु। तीन चीजें यहां पर भी होंगी, आसान है कैसे करना है, इसको अप्लाई अभी बताते हैं। अगर ग्रेटर देन जीरो है तो निम्नतम है, लेस देन जीरो है तो हमारे पास उच्चतम है, और इक्वल टू जीरो पर नति परिवर्तन बिंदु है। कैसे अप्लाई करेंगे, जैसे मैंने ये दो तीन क्वेश्चन है इसमें, मान लो हम कोई भी एक क्वेश्चन उठा के करते हैं, पहले मान लो मैं पहला कर देता हूं, फिर तीसरा कर दूंगा, दूसरा तुम लोग ट्राई कर लेना होमवर्क में। पहला अगर मैं करूं, पहला हमें क्या दिया गया, एफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर दिया गया है। आप क्या करो, एफ डैश एक्स तो निकालना ही है, क्रांतिक बिंदु तो निकालना ही पड़ेगा, तो एफ डैश एक्स बराबर टू एक्स, क्रांतिक बिंदु कैसे निकलेगा sir, f dash x equal to zero करके, मतलब two x equal to zero करके, तो एक्स बराबर जीरो एक क्रांतिक बिंदु आ गया। ठीक, कोई दिक्कत नहीं, एक ही आया क्रांतिक बिंदु, तो एक्स बराबर जीरो आ गया मान। अब क्या करो, पहले एफ डबल डैश एक्स निकाल लो, इधर जगह है, है। एफ डबल डैश एक्स निकालो, तो एफ डबल डैश एक्स क्या हो जाएगा, एफ डैश एक्स क्या आया टू एक्स, तो एफ डबल डैश क्या हो जाएगा, टू बचेगा, टू एक्स का हम दोबारा अवकलन करेंगे तो क्या बचेगा, केवल टू। अब हम क्या करेंगे, एफ डबल डैश एक्स पर ये क्रांतिक बिंदुओं के एक्स के मान रखेंगे। मान लो अब हम क्या क्रांतिक बिंदु एक आया है, एफ डबल डैश जीरो निकालते हैं तो भी मान क्या रहेगा, दो ही रहेगा, ये बात तो पता है। हमने पहले एफ डैश एक्स निकाला, f dash equal to zero करके हमने ये क्रांतिक बिंदु निकाल लिया, ये क्रांतिक बिंदु निकाल लिया, ठीक, ये क्या निकाला, क्रांतिक बिंदु। अब इस क्रांतिक बिंदुओं पर हम एफ डबल डैश एक्स का मान निकालेंगे। तो एफ डबल डैश हमारे पास टू आया। अब x की जगह हमने जीरो जब रखा, क्योंकि यही हमारे पास x बराबर जीरो एक क्रांतिक बिंदु आया था, तो x बराबर जीरो पर यह भी फलन का मान क्या है, दो। फलन का मान दो है, मतलब एफ डबल डैश जो है हमारे पास जीरो, वो क्या है सर, ग्रेटर देन जीरो है। अगर ग्रेटर देन जीरो है तो ये हमें क्या देगा सर, ग्रेटर देन जीरो है, ये हमारे पास निम्नतम मान देगा, क्योंकि अभी हमने देखा कि जब हमारे पास ये ग्रेटर देन जीरो है तो स्थानीय निम्नतम मान प्राप्त होता है, तो हमें क्या मिलेगा, स्थानीय निम्नतम मान। तो हमें ज्ञात कहाँ यहाँ पर क्या करना है, उच्चतम और न्यूनतम मान निकालने, तो ये हमें स्थानीय निम्नतम मान देगा। लिख दो स्थानीय निम्नतम, लिख देते हैं स्थानीय निम्नतम। अब यहां से क्या आया, ये हमारे पास एफ डैश जीरो पर हमें जो मान मिला वो हमें डबल डैश पे वो हमें क्या मिला, दो मिला। अब इस दो को तुम इस फलन में उठा के रख दो, वही इसका मान होगा। सिंपल हमें जो मिला है ये हमें निम्नतम मान देगा, ये दो निम्नतम मान होगा क्या, तो इसमें x की जगह पर रख दो, तो x की जगह पर रख देते हैं। तो एफ एक्स बराबर सर हमें फलन दिया गया था एक्स स्क्वायर, तो यहां से अगर एफ टू निकाल लें तो दो का स्क्वायर मतलब कि चार, यही हमारे पास निम्नतम मान हो जाएगा, स्थानीय निम्नतम मान। ये चार जो है यही स्थानीय निम्नतम मान है, और कुछ नहीं, बस यही स्थानीय निम्नतम मान है और कुछ नहीं। आसान सा क्वेश्चन है, आराम से कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं। इसी में मैं तीसरा क्वेश्चन और एक बार करता हूं, ये थर्ड वाला। थर्ड वाला क्वेश्चन क्या दिया गया है, क्योंकि जब साइन एक्स कॉस एक्स में दिया और टेबल बनाना वैसे भी द्वितीय अवकलन से करो आसान रहता है, आपको दो, दो बार अवकलन नहीं तो करना है। क्या फलन दिया गया है, एफ एक्स बराबर लिख लेता हूं, आसान क्वेश्चन है। एफ एक्स बराबर दिया गया है sine x plus cos x plus cos x, और एक चीज याद रखना है, एक्स की हमें वैल्यू जो दी गई है वो जीरो से पाई बटे दो के बीच दी गई, मतलब प्रथम चतुर्थांश की बात हो रही। चलो ठीक है, कॉस एक्स, पहला काम वही करो, एफ डैश एक्स निकालो, निकाला एफ डैश एक्स, क्या आ जाएगा, साइन एक्स का हो जाएगा कॉस एक्स, कॉस एक्स का हो जाएगा minus sine x, equal to zero कर दो। क्रांतिक बिंदु के लिए क्या करोगे, इक्वल टू जीरो, तो cos x minus sine x equal to zero, sine x को उस साइड ले गए तो कॉस एक्स बराबर साइन एक्स, कॉस एक्स से डिवाइड कर दिया या साइन एक्स से डिवाइड कर दो सीधा यार, साइन एक्स से डिवाइड कर दिया equal to one, cos x sine x हो गया कॉट एक्स, कॉट एक्स बराबर वन, एक्स बराबर क्या आ जाएगा पाई बटे फोर, पैंतालीस डिग्री पे वन होता है ना, पाई बाई फोर आ जाएगा। प्रथम चतुर्थांश की बात हो रही है, यहाँ पे इसने रेंज दे भी रखी है कि जो हमारे पास एक्स की रेंज है ना वो जीरो से पाई बाई टू के बीच में, प्रथम चतुर्थांश के बीच में है। तो x की प्रथम चतुर्थांश में कॉट एक्स की वैल्यू वन कहाँ होती है, पाई बाई फोर पे, पैंतालीस डिग्री पे, तो x बराबर पाई बाई फोर। ये आ गया क्रांतिक बिंदु। अब क्या करोगे, अब पहले f डबल डैश एक्स निकालोगे, तो f डबल डैश एक्स क्या हो जाएगा, इस एफ डैश एक्स का दोबारा से अवकलन कर देते हैं, कॉस एक्स का हो जाएगा माइनस का साइन एक्स, साइन एक्स का हो जाएगा कॉस एक्स, कोई दिक्कत नहीं। अब क्या करोगे, इस क्रांतिक बिंदु पर फलन का मान निकालोगे, पाई बाई फोर रखो, एक्स की जगह पाई बाई फोर रख दो। जैसे ही पाई बाई फोर रखोगे माइनस का साइन पाई बाई फोर और ये माइनस का कॉस पाई बाई फोर, क्या आ जाएगा sir, f double dash equal to आ जाएगा pi by four sine pi by four minus का वन बाई रूट टू, ये भी माइनस का वन बाई रूट टू, हर समान है, माइनस कॉमन ले लो, मान लो one plus one upon root two, तो ये आ जाएगा माइनस का टू अपॉन रूट टू, मतलब माइनस का रूट टू। क्या आ गया, माइनस का रूट टू निकल के आ गया, ये आ गया माइनस का रूट टू। ये आ गई हमारे पास क्या, एफ डबल डैश एक्स की वैल्यू कैसी आई है सर, एफ डबल डैश जो है, f double dash pi by four जो है वो लेस देन जीरो आया है। लेस देन जीरो पर हमें क्या प्राप्त होता है, उच्चतम मान। तो उच्चतम मान कैसे निकालोगे, माइनस का रूट टू आप इसमें रख दो सीधे फलन में, इस फलन में ए, हमारे पास जो क्रांतिक बिंदु है, क्रांतिक बिंदु कहाँ है, पाई बाई फोर, इस पाई बाई फोर को यहाँ पर रख दो, सीधे हमारे पास उच्चतम मान यहाँ से आ जाएगा। क्या आ जाएगा, उच्चतम। यहाँ पर क्या हमने जीरो नहीं रखा था, क्या रखा था, टू रख दिया था, टू नहीं, यहाँ पर यार ये जो क्रांतिक बिंदु है उसका मान रखेंगे। तो हम मान कैसे निकालेंगे, x की जगह क्या रखोगे, जीरो, x की वैल्यू जीरो आई थी ना, तो जीरो का स्क्वायर जीरो, तो जीरो हमारे पास निम्नतम बिंदु आ जाएगा। यहाँ पे जीरो कर लेना यार, ठीक है। यहाँ पे हमने शायद टू रख दिया था, जो ये मान आया था ये नहीं, ये तो ये तो एफ डबल डैश आया, इससे तो सिर्फ हम ये पहचानेंगे कहाँ पर उच्चतम है कहाँ पर निम्नतम है। मान जब निकालना है तो हमेशा क्रांतिक बिंदु वाला, क्यों? क्योंकि क्रांतिक बिंदु ही तो हमें फलन का मान देता है। ग्राफ में क्या देखा, इस बिंदु पर, इस बिंदु पर फलन का मान, इस बिंदु पर फलन का मान, इस बिंदु पर फलन का मान, इस बिंदु पर फलन का मान। तो ये बिंदु कहाँ कौन से है, ये x one x two x कौन से बिंदु है, क्रांतिक बिंदु। तो हमेशा क्रांतिक बिंदु पर ही मान निकालेंगे, पिछले शायद ये कर दिया था। तो यहाँ पर क्या करोगे, यहाँ पर x बराबर जीरो इस फलन में रखोगे यहाँ पर, तो ये रखोगे हमेशा क्रांतिक बिंदु वाला, ये मान कभी ना रख देना, कंफ्यूजन था इसलिए हो गया, ठीक। तो यहाँ पे x बराबर जीरो, तो सेम इसी प्रकार यहाँ पर क्या करोगे, पाई बाई फोर जो है वो कहाँ रख दोगे, एक्चुअल फलन में, तो वो हमें क्या दे देगा, वो हमें यहाँ से उच्चतम मान दे देगा, क्योंकि हमें पता है greater than less than zero आया और वहीं से हमें उच्चतम मान मिलेगा, तो पाई बाई फोर रख दो, तो एफ पाई बाई फोर रखते हैं, ये आ जाएगा साइन पाई बाई फोर और प्लस का कॉस पाई बाई फोर। तो साइन पाई बाई फोर की value one by root two, cos pi by four की value one by root two, अभी हमने इसको कैलकुलेट किया है टू बाई रूट टू मतलब कि रूट टू। तो उच्चतम मान क्या आ गया, स्थानीय उच्चतम मान, स्थानीय उच्चतम मान, स्थानीय उच्चतम मान क्या है, रूट टू है, ठीक। स्थानीय उच्चतम हमारे पास मान क्या है, रूट टू। उच्चतम बिंदु हमारे पास जरूर आया था, लेकिन हमारे पास पाई बाई फोर पर हमें प्राप्त होगा। बिंदु कौन सा है, पाई बाई फोर, और मान क्या है, रूट टू, ठीक। तो ये हमारे पास क्रांतिक बिंदु आ गया पाई बाई फोर, जहां पे हमें स्थानीय उच्चतम प्राप्त होगा उस बिंदु पर, और स्थानीय उच्चतम मान क्या होगा, वो रूट टू होगा। क्लियर सभी को ये बात, सबको समझ में आया कि किस तरीके से हम उच्चतम और निम्नतम दोनों विधियों से ज्ञात करते हैं। जब हमें फर्स्ट अवकलज विधि जो हमारे पास लगानी, प्रथम वाला जो हमारे पास है, एक बार अवकलन करके, तो वहां पर हमें संख्या रेखा बनानी है हमेशा कि आप अवकलन करिए और उन्हें संख्या रेखा पर देखिए, चिन्ह जिस हिसाब से परिवर्तित हो उसी अनुसार आप आंसर लिखिए। अगर द्वितीय अवकलज से कर रहे हैं तो आप एफ डैश एक्स के पहले क्रांतिक बिंदु निकालिए, फिर एफ डबल डैश जो निकाले उसमें क्रांतिक बिंदु रखकर देख लें कि वो वैल्यू पॉजिटिव आ रही है कि निगेटिव। वो वैल्यू पॉजिटिव आ रही है तो हमारे पास निम्नतम मान होगा, अगर निगेटिव आ रही है तो हमें निम्नतम मान प्राप्त होगा। ठीक, उच्चतम निम्नतम के लिए हमने यहाँ से देख लेंगे, फिर हम मान अगर निकालना है तो क्रांतिक बिंदु के फलन में मान रख के हम उस जगह उच्चतानी उच्चतम और निम्नतम मान निकाल लेंगे, जैसा कि हमने यहाँ पर किया। अब इसी में कुछ थ्योरी वाले क्वेश्चन बनते हैं, जैसे कि एक क्वेश्चन और यहां निरपेक्ष की बात नहीं करी अभी, निरपेक्ष की और बात कर लें पहले कि निरपेक्ष निम्नतम मान और निरपेक्ष उच्चतम मान कैसे निकालते हैं। इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने का एक फिक्स पैटर्न है। पहला काम तो आसान है, एफ डैश एक्स तक चलना है, एफ डैश एक्स तक चलो, फिर उसके बाद की बात करेंगे। फॉर एग्जाम्पल जैसे फलन यहां पर क्या दिया गया है, एफ एक्स बराबर फलन दिया गया है बारह एक्स की घात बारह एक्स की घात चार बटे तीन माइनस छह एक्स की घात एक बटे तीन। एफ डैश एक्स निकालो, अवकलन कर दो, चार बटे तीन नीचे आ जाएगा, बारह गुणे चार बटे तीन और एक्स की घात चार बटे तीन माइनस का वन माइनस छह गुणे वन बटे तीन एक्स की घात एक बटे तीन माइनस का वन। तो क्या आ जाएगा एफ डैश एक्स, तीन चौको बारह, चार चौको सोलह, चार तीन एक बटे तीन, तीन दूना छह, तो दो एक्स की घात माइनस का दो बटे तीन। ये आ गया हमारे पास एफ डैश एक्स। अवकलन कर दिया, केवल सिंपल अवकलन किया और कुछ नहीं। क्रांतिक बिंदु निकालो, कैसे निकालोगे, वही f dash x equal to zero, वो काम सभी में करना है, यहां तक कर ही लो। तो सोलह एक्स की घात एक बटे तीन, एक बटे तीन माइनस दो एक्स की घात माइनस का दो बटे तीन इक्वल टू जीरो। इसको उस साइड ले जाओ, सोलह एक्स की घात एक बटे तीन, दो एक्स की घात माइनस का दो बटे तीन, ठीक, दो से इसको उड़ा लो, दो अट्ठी सोलह, एक्स का मान निकालना है ना हमें, इसको मान लो नीचे ले आए, एक्स की घात एक बटे तीन, इसका नीचे तिर्यक गुणा कर दिया तो एक्स की घात माइनस दो बटे तीन तिर्यक गुणा हो गया, बराबर में एक चल रहा है, दो बटे तीन को ऊपर ले जाओ, यहीं से देख लो इधर ही क्या करते हैं, माइनस के दो बटे तीन को ऊपर ले जाओगे प्लस का हो जाएगा, तो आठ एक्स की घात एक बटे तीन और एक्स की घात दो बटे तीन बराबर वन, तो आठ यहां से कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा एक्स क्यूब, तीन और तीन हो जाएगा, एक्स क्यूब घात बटे तीन मतलब एक्स ही बचेगा केवल वन, एक्स बराबर आ जाएगा वन बाई एट, ये एक्स का मान आ जाएगा। क्रांतिक बिंदु केवल एक निकलेगा, एक्स बराबर वन बाई एट, ठीक है, एक ही आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं। यहां से एक्स का मान हमने निकाला, जो क्रांतिक बिंदु हमने निकाला वो एक बटे आठ आया, ठीक।
अब यहाँ के बाद एक फिक्स पैटर्न है, हमें x के तीन मान लेने हैं। सर आया तो एक है, तीन कौन से लेने हैं, क्योंकि आया तो सिंपल एक है। देखो जो आया हो वो तो लेने हैं, उसके अलावा दो मान और लेने हैं। कौन से दो मान? हमेशा इस प्रकार के क्वेश्चन में एक अंतराल तुम्हें दिया जाएगा। जैसे यहाँ पे अंतराल लिखा है कि x हमारे पास बिलोंग कर रहा है माइनस एक से एक के बीच में, तो एक बार x बराबर माइनस एक, मतलब ये लास्ट वाले पॉइंट माइनस एक और एक, और जो मान यहाँ पर आए, यहाँ पर जैसे एक आया क्रांतिक बिंदु तो एक ले लो, तो यहाँ पर x बराबर तीन मान कौन कौन से हो गए, एक तो हो गया माइनस एक बटे आठ, ए प्लस का एक बटे आठ जो आया है, जो आया है वो तो ले ही लो क्रांतिक बिंदु, और दो मान कौन से, जो ये हमें अंतराल दिया जाए माइनस एक और एक। इन तीनों बिंदुओं पर आप क्या करोगे, इन तीनों बिंदुओं पर आप f डैश एक्स की वैल्यू यहां से ज्ञात करोगे, ए, ये एफ एक्स की वैल्यू ज्ञात करोगे जो हमें फलन में एफ एक्स दिया गया था तीनों बिंदुओं पर। अगर ये सीधा एफ एक्स जो हमारे पास है वो अगर हमारे पास अधिकतम मान देगा, मतलब ज्यादा वैल्यू होगी वही उच्चतम होगा, और जो न्यूनतम वैल्यू आएगी, कम वैल्यू आएगी, वही हमारे पास निरपेक्ष न्यूनतम मान होगा। और कुछ नहीं करना है। आप क्या करोगे, सबसे पहले एफ डैश एक्स निकाल लो, इक्वल टू जीरो करके एक्स के जो क्रांतिक बिंदु आए वो तो लेने ही है, प्लस जो अंतराल दिया जाए उनके ये अंत बिंदु जो है माइनस वाला भी इधर प्लस वाला भी, इधर वाला भी और इधर वाला, दोनों मान ले लो, और दोनों मान लेके आप ये तीनों मान कहां रख दो, इस फलन में जो फलन दिया गया था। तो फलन क्या था हमारे पास, एफ एक्स बराबर है बारह एक्स की घात चार बटे तीन माइनस छह एक्स की घात एक बटे तीन। रखो वन बाई एट रखो यहां पर पहले, जैसे आप एक बटे चार का है यहां पर चार बटे तीन, अब यहां पर एक बटे आठ की घात चार बटे तीन रखो माइनस छह एक बटे आठ की घात एक बटे तीन। इधर जगह है, है नहीं यार जगह, चलो यही सॉल्व कर लेते हैं। देखो एक बटे आठ, पहले एक बटे तीन सॉल्व कर लो, एक बटे तीन और एक बटे आठ, अरे एक बटे तीन है घात, एक बटे तीन आठ में तो दो दूना चार दूना आठ, मतलब क्या बचेगा एक बटे दो, और एक बटे दो की घात कितनी हो जाएगी चार, एक बटे दो की घात हो जाएगी चार माइनस छह, एक बटे तीन वाली पहले घात का सॉल्व कर लो, यहां भी एक बटे दो बचेगा, ये कितना आ गया, ये आ जाएगा सोलह, तो सो बारह बटे सोलह माइनस ये आ जाएगा हमारे पास तीन, ठीक, तो ये हो जाएगा चार तिया बारह, चार चौको सोलह, तो हो जाएगा चार तिया बारह से तीन के मतलब माइनस का नौ बटे चार, मतलब कि माइनस का ये आ जाएगा माइनस का दो दशमलव दो पांच, वैल्यू आ जाएगी माइनस की दो दशमलव दो पांच। सॉल्व कर लो आराम से, कोई दिक्कत नहीं, सॉल्व कर दिया, आराम से सॉल्व करते रहो, कोई दिक्कत नहीं। एफ बराबर माइनस वन पे निकाल लो, माइनस वन रख दो यहाँ पर, बारह माइनस वन की घात चार बटे तीन माइनस यहाँ पे छह माइनस वन की घात एक बटे तीन, तो कितना आ जाएगा माइनस वन की घात, जैसे कुछ भी वो वन होता है लेकिन यहाँ पे घात चार ऊपर लगी है, सम है घात प्लस हो जाएगा, तो ये बारह, यहाँ पर एक बटे तीन है विषम ही रहेगा, तो माइनस माइनस प्लस बारह और छह अठारह आ जाएगा।
यहाँ पे एफ वन निकाल लो, बारह वन की घात चार बटे तीन माइनस छः वन की घात एक बटे तीन, तो क्या आ जाएगा, बारह से छः चले जाएंगे, तो बारह से छः चले जाएंगे तो छः बचेगा, तो केवल क्या बचेगा, छः। अब बस यहां से कुछ नहीं, आसान हो गया क्वेश्चन। अब यहां पर जहां पर हमें कम वैल्यू मिल रही है वो न्यूनतम देगा, जैसे ये हमें जो सबसे कम वैल्यू, बस यही न्यूनतम है, स्थानीय न्यूनतम। इसमें ये नहीं सोचना है एफ डैश, तो एफ डैश डबल डैश तो हमने निकाला ही नहीं कि उसमें ग्रेटर देन लेस देन पे जाओ कि वहां ग्रेटर होता है तो न्यूनतम होता है, कंफ्यूज नहीं होना। यहाँ पे एफ डबल डैश कहीं नहीं निकाला है, सिंपल एफ डैश एक्स निकाला है और सीधे एफ डैश एक्स से जो क्रांतिक बिंदु आए हैं और जो अंतराल के बिंदु हैं इनको फलन में रख दिया है। जो फलन के मान आए, जहां पे ज्यादा वैल्यू वही निरपेक्ष उच्चतम, जहां पे कम वैल्यू वही निरपेक्ष न्यूनतम। तो ये क्या हो जाएगा, निरपेक्ष, निरपेक्ष न्यूनतम बिंदु, न्यूनतम मान लिखूंगे सीधा, निरपेक्ष न्यूनतम मान। और ये हमारे पास क्या हो जाएगा, निरपेक्ष उच्चतम मान। हमें यही निकालना था, सीधे मान निकालो, निरपेक्ष उच्चतम मान, यही सीधे हमारे पास निरपेक्ष न्यूनतम मान और निरपेक्ष उच्चतम मान हो जाएंगे। आप डायरेक्टली लिख सकते हो, जो वैल्यू आपको कम दिख रही है वो निरपेक्ष न्यूनतम मान है और जो ज्यादा दिख रही है वही निरपेक्ष न्यूनतम मान है, उच्चतम मान है, जहां पे जो ज्यादा दिख रही है। सीधी सी बात ये, क्लियर सभी को बात। अब थोड़ा सा बचा है, अब ज्यादा नहीं बचा है, लास्ट में थोड़ा सा बिल्कुल बचा है, थोड़ी देर और बैठ रहो, अब ज्यादा नहीं क्वेश्चन बचे हैं, अब दो या तीन क्वेश्चन बचे हैं, बस यही लास्ट है। इस प्रकार से हम सेकेंड द्वितीय अवकलज विधि से भी हम निकाल सकते हैं, वो हमने सीख लिया, प्रथम से भी सीख लिया, और इसके अलावा हमने निरपेक्ष न्यूनतम, निरपेक्ष न्यूनतम में फिक्स पैटर्न है, आप एफ डैश एक्स तक जाओगे, इक्वल टू जीरो करोगे और जो मान आएंगे वो, और जो यहाँ पे अंतराल दिया जाएगा उनके दो बिंदु और ले लो, लास्ट वाले दोनों बिंदु ले लो, जो भी यहाँ पे लिखे हो, एक इधर वाला एक इधर वाला, और मान निकाल दो तीनों पे, जो कम आएगा वो न्यूनतम होगा, जो ज्यादा आएगा वो अधिकतम होगा, बस और कुछ नहीं करना है। क्लियर है यहां तक सबको? क्लियर है ना यहां तक? कोई डाउट तो नहीं? सारे बढ़िया क्वेश्चन लिए, ऐसे फर्जी क्वेश्चन नहीं करा रहे मैं को कि कुछ फर्जी वर्जी क्वेश्चन करा के खत्म करूं, ठीक है। क्वेश्चन कराना ही वन शॉट नहीं है, केवल प्रॉपर चैप्टर का रिवीजन होना ही वन शॉट है, केवल क्वेश्चन ज्यादा करा देना ही वन शॉट नहीं होता, क्योंकि क्वेश्चन तो बहुत है, बहुत सारे क्वेश्चन दिए गए, मैं सारे क्वेश्चन नहीं करा पाऊंगा, ये कंफर्म है, कोई नहीं करा पाएगा, गारंटी है। क्वेश्चन अगर सारे करा दो तो उससे कोई फायदा नहीं, वो रिवीजन नहीं होता, फिर तो वो कोई मतलब नहीं। तो क्वेश्चन अब जो मैं करा दिया है उसके अलावा जो क्वेश्चन एक्सरसाइज में बहुत बड़ी बड़ी प्रश्नावली दी गई है, सब इसी प्रकार के क्वेश्चन, मैं जितने भी क्वेश्चन करा दूं कम रहेगा, लेकिन आपको अपनी तरफ से मेहनत करनी होगी, आपको क्वेश्चंस लगाने होंगे। जो ये क्वेश्चन मैंने जिस टाइप के करा दिए, इसके बाद आप क्वेश्चन खुद से जब तक नहीं हाथ पैर मारोगे कोई फायदा नहीं है। मैं कितने भी क्वेश्चन कहा वहां पे पक्का आप जाके कंफ्यूज हो जाओगे कि क्या था यहाँ पर, क्योंकि आपको खुद अपनी गलती का एहसास तब होगा कि कहां पर हम गलती कर रहे हैं, वो जब आप खुद से लगाओगे, खुद से ट्राई करोगे। तो सभी लोग ये क्वेश्चन जो मैं लगवा रहा हूं, इन क्वेश्चंस को तो लगाना ही है, साथ में जो भी प्रश्नावली में क्वेश्चन दिए गए वो सारे क्वेश्चन तुम लगाओगे, खुद से ट्राई करोगे, तुम्हें कॉन्फिडेंस आ जाएगा, क्वेश्चन पक्का सही करके आओगे, कोई गलत क्वेश्चन नहीं कर पाएगा। इस क्वेश्चन पे आते हैं, जैसे एक क्वेश्चन इस प्रकार क्वेश्चन बहुत बनता है, कह रहा है ऐसी दो धन संख्याएं एक्स और वाई ज्ञात कीजिए ताकि एक्स प्लस वाई बराबर साठ और एक्स वाई क्यूब उच्चतम हो।
कह रहा है कि x प्लस वाई बराबर तो साठ हो और एक्स वाई क्यूब जो हो ये उच्चतम होना चाहिए। ये एक्स वाई में फलन दिया गया है, ये उच्चतम हमें करना है, इसको मैक्सिमम दिखाना है। दिखाते हैं किस मान पे एक्स वाई के मान पर अधिकतम होगा। ऐसा करते हैं, ये एक्स वाई दो में फलन दिया गया, इसको एक में बदल लेते हैं क्योंकि एक में अवकलन करना आसान रहेगा, तो उसको बदलने के लिए ये दिया गया है। मान लो यहां से हम क्या करें, यहां से हम x बराबर साठ माइनस वाई लिख सकते हैं और इस साठ माइनस वाई को हम यहां पर पुट करते हैं इस वाली इक्वेशन पर, इसको समीकरण एक दे दो, ठीक। यहां से x की वैल्यू निकाल ली, इस x की वैल्यू को इसमें रखते हैं क्योंकि जिसको उच्चतम बनाना है, तो यहां से ये एफ वाई का फलन हो जाएगा, यहां पर साठ माइनस वाई रख देंगे, ये वाई क्यूब हो गया, ठीक। हमने x की जगह साठ माइनस वाई रख दिया, पूरा फलन y के रूप में हो गया, अब आसान हो जाएगा। एफ डैश वाई निकालो, क्रांतिक बिंदु निकालने पड़ेंगे, वही काम करना है। एफ डैश वाई निकालो, एफ डैश वाई निकालने के लिए पहले ऐसा करो, अंदर गुणा कर लो, वाई में है पूरा एक फलन तो पूरा गुणा कर लो अंदर, ये इसको अंदर गुणा करोगे तो ये साठ वाई क्यूब, ये माइनस वाई की घात चार, एफ डैश वाई निकाल लो अब, ये आ जाएगा छह त्रिक अठारह, एक सौ अस्सी y square minus four y cube. अब f dash y equal to क्या हो जाएगा, एक सौ फोर वाई कॉमन ले लो, फोर वाई स्क्वायर कॉमन ले लो, तो कितना हो जाएगा, चार चौको सोलह, चार पंचे बीस, पैंतालीस माइनस, यहाँ केवल क्या बचेगा वाई, तो पैंतालीस माइनस वाई। क्रांतिक बिंदु निकालने हैं तो इक्वल टू जीरो कर लेते हैं। अब यहां से क्या करो, f dash y equal to zero कर लो, आसान है, आराम से जीरो कर लो। क्या हो जाएगा, फोर वाई स्क्वायर पैंतालीस minus y equal to zero, एक तो आ जाएगा y बराबर डायरेक्ट जीरो, y बराबर एक तो यहां से जीरो हो जाएगा सीधा, यहां से क्या आ जाएगा पैंतालीस इक्वल टू वाई, मतलब y बराबर एक पैंतालीस आ जाएगा, दो मान आ गए। संख्या रेखा पर बनाओ, प्रथम अवकलन से ही कर लेते हैं, आराम से रहेगा, कोई दिक्कत नहीं। ये एक हो गया जीरो, एक हो गया पैंतालीस, ठीक, मान रख लो। अगर हम पैंतालीस से बड़ा मान लेते हैं, जीरो पैंतालीस दो ही क्रांतिक बिंदु आए, संख्या रेखा पर बना लिया, प्लस अनंत है, ये माइनस अनंत है, ठीक है। अगर पैंतालीस से बड़ा कोई भी मान रखते हैं, यहाँ पे पैंतालीस से बड़ा रखोगे, छियालीस भी रख दिया तो भी वैल्यू माइनस की आ जाएगी, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। अगर हम जीरो से पैंतालीस के बीच का कोई मान रखते हैं, जीरो से पैंतालीस के बीच कोई भी मान रखोगे वैल्यू पॉजिटिव आएगी, और जीरो से छोटा कोई भी मान रखोगे जैसे minus one, minus two, minus three, तो भी ये पॉजिटिव रहेगा, ये भी पॉजिटिव रहेगा, क्योंकि वाई का स्क्वायर यहाँ तो पॉजिटिव रहे नहीं है, ये हमेशा ही पॉजिटिव रहेगा, ये भी पॉजिटिव रहेगा, ये निगेटिव कर रहा है इसलिए निगेटिव हो गया था, तो ये भी पॉजिटिव रहेगा, ठीक, क्योंकि यहाँ से कोई भी माइनस की वैल्यू रख के देख लेना, आराम से पॉजिटिव आ रहा है। ये तो नति परिवर्तन बिंदु हो गया, जीरो से जीरो, जीरो पे प्लस है, इधर भी प्लस है, दोनों तरफ जहां पे स्क्वायर देखना घात सम लगी होगी, एक छोटा सा लॉजिक और बता देते हैं कि जहां पर ये घात सम लगी होगी उसके दोनों ओर चिन्ह प्लस के रहेंगे। अगर घात सम है दो चार छह है तो हमेशा प्लस रहेगा, अगर तीन पांच सात है तो हमेशा दोनों माइनस रहने वाले हैं, ठीक।
अब यहां पर क्या हो रहा था, यहां पर हमने देख लिया कि ये माइनस है, ये तो नति परिवर्तन बिंदु हो गया, ये प्लस से माइनस है, प्लस से माइनस पे हमें क्या मिलता है, उच्चतम बिंदु मिलता है। तो क्या मिलेगा, y बराबर पैंतालीस पे हमें क्या मिलेगा, उच्चतम मान मिलेगा, सीधी सी बात ये। तो y बराबर कहां पे, सीधे लिख दो y बराबर पैंतालीस पे, y बराबर पैंतालीस पर उच्चतम प्राप्त होगा। बस यही तो बताना था। Y का मान 45 यहां रख दोगे, x की वैल्यू आ जाएगी, x y की वैल्यू तो नहीं निकाली, निकालनी है। अच्छा तो y, अब x बराबर क्या होगा, तो निकाल दो, यहाँ पे रख दो 60 माइनस पैंतालीस, साठ माइनस पैंतालीस मतलब कि 15, तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी 15, y 45 और x 15, यही x y के दोनों के मान हो जाएंगे। कुछ नहीं करना था, हमें उच्चतम ही बताना था। तो x का मान जब 15 होगा और y का 45 होगा तभी हमें उच्चतम मान प्राप्त होने वाले हैं। ठीक है, क्लियर। आसान होते हैं इस प्रकार के क्वेश्चन, बस थोड़ा सा सोचना है, थोड़ा सा लॉजिक लगाना है, बाकी क्वेश्चन प्रैक्टिस से ही आपको सब चीजें क्लियर हो जाएंगी। एक अंतिम क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन इस वन शॉट का, काफी बड़ा वन शॉट था ये भी, अंतिम क्वेश्चन है, बेहद इंपॉर्टेंट है, तो मैंने कोशिश करी है कि इस वाले को करा दूं। बाकी क्वेश्चन बहुत सारे मैंने जैसा बताया, तो आपको क्वेश्चंस लगाने पड़ेंगे ही खुद से, कोई ऑप्शन है नहीं, कोई सेकंड ऑप्शन नहीं होता तो मैं बता देता कि केवल मैं ये बोल दूं कि आप कर लो वन शॉट, इस वन शॉट से पूरे सौ में सौ आ जाएंगे। साठ सत्तर की लड़ाई नहीं लड़ रहे ना यार हम लोग, देखो सीधी बात ये समझ लो कि हम लोग साठ सत्तर नंबर की लड़ाई नहीं लड़ रहे हैं, ये बात दिमाग में डाल लो। हम लोग लड़ाई लड़ रहे हैं नब्बे प्लस की, पंचानवे की, तो उस नंबर के लिए हमें खुद से भी मेहनत करनी होगी इस वन शॉट के अलावा, और प्रैक्टिस, वो क्वेश्चन, वो जो हमने लेक्चर लिए हैं वो उनके सबके अलावा, ये बात दिमाग में डाल लो, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कोई घोल के नहीं पिलाने वाला कोई टीचर बैठा है कि आपको एक वन शॉट करा दे और सौ में सौ ला के दिखा दे, ऐसा कोई नहीं, वो सब फर्जी बातें हैं, वो सब कोई मतलब नहीं उन बातों का। प्रैक्टिकली जियो, प्रैक्टिकल लाइफ में रहो। तो इसलिए क्या करो, वन शॉट तो प्रॉपर इसको रिवाइजन के लिए है, आप रिवाइज करो, कॉन्सेप्ट जो भटक रहे हो वो सब डिस्कस करो, और उसके अलावा क्वेश्चन खुद से लगाओ, तभी काम होगा। ये बात दिमाग में डाल लेना सारे लोग, ठीक। इसको कर लेते हैं। कह रहा है सिद्ध कीजिए कि एक वृत्त के अंतर्गत सभी आयतों का वर्ग जो होता है वो वर्ग का क्षेत्रफल उच्चतम होता है। अच्छा, वर्ग का जो क्षेत्रफल है, ठीक, वर्ग के क्षेत्रफल को हमें उच्चतम होता है ये दिखाना है। अगर किसी वर्ग के, ए, किसी वृत्त के अंदर हम अगर आयत बनाते हैं, उस आयत में जो वर्ग होता है उसका क्षेत्रफल सबसे अधिकतम होता है, ये बात कहना चाह रहा है। यहां पर कोई ऑप्शन है हम लोगों के पास? इमोजी आ गया। कोई हम लोगों के पास टूल नहीं है क्या? वृत्त बना ले, नहीं तो यार बन नहीं पाएगा। ज्योमेट्री, वृत्त बनेगा, वृत्त। ओए कहाँ गया?
एंगल फॉन्ट क्लोन, यार ये दिख भी नहीं रहा, कलर कैसे चेंज होगा इसका, फॉन्ट, हाँ बन गया, बन गया, 360 डिग्री भी दिखा रहा है। चलो कोई नहीं, एक वृत्त तो थोड़ा सा बन गया, कम से कम ऐसे हाथ से बनता तो सही बन नहीं पाता। अब इस वृत्त के अंदर मान लिया कोई आयत है, वो हाथ से ही बना लेते हैं कि इस वृत्त के अंदर कोई हमारे पास ये आयत है मान लिया, ठीक है, हमने मान लिया कि इस वृत्त के अंदर कोई आयत है, बढ़िया फिगर हो गया, चलो अच्छी बात है। कह रहा है इस वृत्त के अंदर जो हमने ये आयत बनाई, इसका जो इसमें जो अगर ये आयत वर्ग हो तो इसका क्षेत्रफल सबसे अधिकतम हो सकता है, यही ये बात सिद्ध करने को बोल रहा है। क्षेत्रफल की बात करनी है, स्टार्ट करते हैं, समझते हैं। देखो अगर हमें वृत्त पता है, सीधी सी बात समझो, तो वृत्त अगर पता है तो सिर्फ एक चीज पता हो सकती है, वो है त्रिज्या। और वृत्त में होता ही क्या है, केवल त्रिज्या ही होती है, त्रिज्या ही है बोल। आखिर में वृत्त के बारे में अगर कुछ पता है तो हमें त्रिज्या पता है, त्रिज्या पता है तो वृत्त का काम हो जाएगा, वृत्त में और कुछ है ही नहीं, सिर्फ त्रिज्या ही का ही खेल है। तो त्रिज्या हमें पता है, ठीक, क्योंकि हमें वृत्त की बात दे रही, मतलब त्रिज्या पता है। तो अगर हम इसको यहां से यहां से मिला दें तो ये बात हमें पता है कि ये टू are होगी, पूरी टू are होगी, ये पूरी, ये आर, ये आर, तो टू are हो जाएगी। अब इस चीज को ध्यान से देखना, अगर हम यहाँ पे इसको ए बी और सी मान लें तो ये एक समकोण त्रिभुज बन गया, जिसकी अगर हम इस आयत की लंबाई x मान लें, चौड़ाई को y मान लें, तो आयत का क्षेत्रफल हम x गुणे y लगा सकते हैं, जिसे हमें उच्चतम दिखाना है, क्योंकि हमें क्षेत्रफल की बात करनी है तो आयत को तो रूप में लेना ही है। तो इसका हमने ये लंबाई अगर x मान लें, इसकी चौड़ाई y मान लें, तो हम आयत का क्षेत्रफल लगा सकते हैं कि आयत का क्षेत्रफल जो होगा वो x गुणे y होगा, लंबाई गुणे चौड़ाई। लेकिन एक काम कर सकते हैं यहाँ से, और एक आसान काम हो सकता है, सबसे आसान वे में करेंगे इसको, इससे आसान वे नहीं हो सकता। इस कोण को अगर हम थीटा मान लें तो x और y दोनों की वैल्यू हम निकाल सकते हैं थीटा के पदों में। कैसे? यहां से हम पाइथागोरस प्रमेय लगा सकते हैं। देखो ध्यान समझो, त्रिभुज एबीसी में, ध्यान समझना, त्रिभुज एबीसी में अगर हम बात करें तो साइन थीटा अगर लगा दें तो साइन थीटा बराबर क्या होता है सर, लंब बटे कर्ण होता है। क्या होता है? लंब बटे कर्ण। तो लंब क्या है यहाँ पर, लंब y है, दिख रहा है कि थीटा के सामने वाली भुजा लंब होती है, तो लंब y है, कर्ण हमारे पास टू are है, तो y बराबर हमारे पास आ जाएगा टू are sine theta. ये हमने y का मान निकाला। ऐसे ही क्या करते हैं, एक बार x का मान निकालते हैं। x का मान कैसे निकलेगा, cos theta ले लो। साइन थीटा इसलिए क्योंकि लंब कर्ण करके सीधा y का मान निकल आएगा, ऐसे cos theta करके x का मान निकल आएगा। तो cos theta बराबर क्या होता है, आधार बटे कर्ण, तो आधार बटे कर्ण कर लो, cos theta बराबर हो गया, आधार है x, कर्ण है टू are, तो x बराबर आ गया टू are cos theta. ये आ गया हमारे पास x बराबर। अब हमें क्या करना है, क्षेत्रफल को दिखाना है। अब सीधे क्षेत्रफल लगाते हैं, मान लेते हैं क्षेत्रफल, क्षेत्रफल हमारे पास क्या होता है, क्षेत्रफल, आयत का जो क्षेत्रफल होता है वो लंबाई गुणे चौड़ाई होती है। लंबाई हमने x मानी है, चौड़ाई y मानी है। X y दोनों के मान रख दो, थीटा के पदों में है तो इसको फलन f theta लिख लेते हैं। F theta क्यों लिखा? क्योंकि हमारे पास ये भी x y भी थीटा के पदों में है, x भी थीटा के पदों में है, r constant है। अच्छा, r यहाँ पे त्रिज्या कांस्टेंट है, ये ना सोचना कि r भी चर है, क्योंकि त्रिज्या हमें पता है, वृत्त की बात की गई है मतलब वृत्त के अंदर की बात की गई, वृत्त की त्रिज्या हमें पता है, तो वृत्त r जो है वो कांस्टेंट है। थीटा का फलन लिख लिया तो f theta बराबर हमारे पास क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा टू are sine theta गुणे टू आर कॉस थीटा. अब एफ थीटा बराबर यहां से बन गया दो दो हो जाएगा चार, ऐसा करो एक दो को यहीं रहने दो, टू आर स्क्वायर लिख लो, आर का आर से गुणा कर लो और two sine theta cos theta लिख लो, ताकि ये कॉस साइन टू थीटा का फार्मूला बन जाए। तो एफ थीटा बराबर क्या हो जाएगा, two r square sine two theta. ये तो आ गया एफ थीटा, हमने थीटा में एक फलन निकाल लिया, क्षेत्रफल में एक फलन निकाल लिया, एफ थीटा बराबर two r square sine two theta. अब इसका वही आगे का काम वही सेम, ये काम तो थोड़ा सा सोचने वाला था, यहां तक सोच लिया। अब वही सेम काम, एफ डैश थीटा क्या करोगे, अवकलन, टू आर स्क्वायर कांस्टेंट है बाहर, साइन थीटा का हो गया cos two theta, two theta का हो गया टू, तो एफ थीटा बराबर क्या हो गया, ये हो गया four r square cos two theta, ठीक, four r square cos theta. अब f theta f dash theta equal to zero करके क्रांतिक बिंदु निकाल लो, तो four r square cos two theta equal to zero, तो cos two theta equal to zero, ठीक, ये फोर आर स्क्वायर उधर चला गया जीरो। कॉस कहां पे जीरो होता है, सिर्फ प्रथम चतुर्थांश की बात हो रही, तो यहां से हो जाएगा टू थीटा बराबर पाई बटे दो, नाइन्टी पे होता है, नाइन्टी पे जीरो होता है, तो थीटा बराबर आ गया पाई बाई फोर। यहां से थीटा का मान निकल आया, थीटा बराबर पाई बाई फोर। ये जो हमने थीटा निकाला था ये पाई बाई फोर निकल आया। वैसे भी एक छोटी सी बात अगर समझो, जब थीटा पाई बाई फोर होता है, जब थीटा पाई बाई फोर होता है मतलब कोई विकर्ण जो होता है, किसी आयत में विकर्ण से जो थीटा ये बनना है ये पाई बाई फोर होता है, तो वैसे भी वो वर्ग होता है। ये बात हमें पता होनी चाहिए कि जब कोई आयत को ये विकर्ण काट रहा हो तो ये विकर्ण का ये आधा ये कोण होता है थीटा, ये पाई बाई फोर होता है, तो हमेशा वो वर्ग होता है। ये वर्ग की ही एक प्रकार से बात हो रही, तो थीटा निकल आया पाई बाई फोर। वही हम द्वितीय अवकलज वाली विधि लगा रहे हैं क्योंकि साइन थीटा कॉस थीटा में संख्या रेखा बनाना थोड़ा टफ होगा, इसलिए आराम से क्या करो एफ डबल डैश थीटा निकाल दो। अब एफ डबल डैश थीटा कैसे निकलेगा, एफ थीटा कहाँ है, एफ डैश थीटा कहाँ पे है, ये फोर आर स्क्वायर कांस्टेंट है, कॉस टू थीटा का करेंगे तो फोर आर स्क्वायर तो ऐसे ही रहेगा, कॉस टू थीटा का हो जाएगा माइनस का साइन टू थीटा और टू बाहर आ जाएगा फिर से, तो f double dash theta equal to क्या आ गया, एट आर स्क्वायर माइनस के साथ साइन टू थीटा। अब क्या करते हैं, क्रांतिक बिंदुओं पर एफ डबल डैश थीटा का मान देखते हैं। क्रांतिक बिंदु थीटा बराबर क्या आया है, पाई बाई फोर आया है, निकाल दो, थीटा बराबर पाई बाई फोर रखो यहाँ पे। जैसे आप थीटा बराबर यहाँ पर पाई बाई फोर रखोगे तो माइनस आठ R square sine two pi by four, दो से दो कट गया पाई बाई टू, तो f dash pi by four minus का आठ R square sine pi by four. Sine ninety की वैल्यू क्या होती है, वन, पाई बाई टू मतलब कि वन, तो साइन नाइन्टी अगर वन होता है तो ये क्या आ गया, माइनस का एट आर स्क्वायर। दिख रहा है निगेटिव आया है, दिख रहा है f double dash pi by four जो है वो लेस देन जीरो आया है, निगेटिव आया है। और जब भी निगेटिव होता है एफ डबल डैश हमें उच्चतम मान प्राप्त होता है। ये बात हमको पता होनी चाहिए कि जब भी ये निगेटिव होगा हमें क्या प्राप्त होगा, उच्चतम मान। ये हमने यहाँ पर पीछे हमने कॉन्सेप्ट समझ चुका है कि एफ डबल डैश एक्स अगर लेस देन जीरो है तो हमें स्थानीय उच्चतम मान प्राप्त होता है, तो हमें क्या प्राप्त होगा, क्षेत्रफल उच्चतम प्राप्त होगा। और ये कैसा होगा, वर्ग ही होगा, क्योंकि थीटा बराबर क्या है, पाई बाई फोर। तो यहां से क्या होगा, ये हमारे पास उच्चतम होगा। तो यहां पे लिख देते हैं f double dash theta greater than zero है, ग्रेटर देन जीरो है, थीटा बराबर सीधे लिखिए लिखते हैं, थीटा बराबर पाई बाई फोर पर f double dash theta greater than zero है, अतः जो हमारे पास क्या है, हमें वर्ग का जो क्षेत्रफल उच्चतम होता है वो हमें यहाँ से दिख रहा है कि वर्ग का जो क्षेत्रफल होगा वो सबसे उच्चतम प्राप्त होता है थीटा बराबर पाई बाई फोर पर, थीटा पाई बाई फोर पर। अतः थीटा बराबर पाई बाई फोर पर जो हमारे पास वर्ग है, वर्ग का क्षेत्रफल सीधे यही लिख देते हैं, कोई दिक्कत नहीं, इससे भी कोई दिक्कत नहीं, क्षेत्रफल उच्चतम है। ठीक, यही बात लिख दो, कोई दिक्कत नहीं, इतना चल जाएगा, लिख सकते हो आराम से। तो थीटा बराबर यहाँ पर पाई बाई फोर है और यहाँ से इस थीटा बराबर पाई बाई फोर से जो हमारे ये अंदर आयत बनना है ये क्या है, वर्ग है, ये आयत नहीं, आयत एक प्रकार का मतलब आयत में भी वर्ग ही आता है, कोई दिक्कत नहीं। तो ये हमारे पास क्या प्राप्त होता है, वर्ग। तो वर्ग हमारे पास यहाँ पे क्षेत्रफल जो है वो उच्चतम प्राप्त होता है, बस सीधी सी बात ये है। तो बस इतना ही बड़ा था आज का हमारा वन शॉट जो हमारे पास एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव का था, अवकलज के अनुप्रयोग था। बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है, बहुत प्रॉपर लेक्चर डिजाइंड है। मैंने कोशिश किया कि ज़्यादा से ज़्यादा, बाकी क्वेश्चन बहुत सारे हो सकते हैं अभी और इस पर मैं क्वेश्चन कराने बैठूँ तो बहुत क्वेश्चन दिए गए हैं, कराता ही रहूँगा शाम तक, लेकिन उससे कोई फ़ायदा नहीं है। फ़ायदा इससे है कि मैंने सारे कॉन्सेप्ट कवर कराए हैं कि नहीं, कॉन्सेप्ट सारे मैंने कवर करा दिए, जो भी चीज़ें नहीं हो सकती वो सारी मैंने केसेस ले लिए हैं, क्वेश्चन अच्छे वाले करा दिए हैं। तो आपका अब एक फ़र्ज बनता है कि आप प्रॉपर वन शॉट कंप्लीट करते रहो ये, और अपनी तरफ से भी क्वेश्चंस लगाते रहो, जो भी क्वेश्चंस लगा रहे हो। क्लास के बाद जरूर मुझे कमेंट करके बताया करो। मैं हर लेक्चर में बोलता हूँ कि आपको ये कैसे लग रहे हैं वन शॉट, या आपको कैसा समझ में आ रहा है, सारे आपको टॉपिक कंप्लीट है, मतलब सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होते हैं, जो या मैं समझा रहा हूँ, जो बोल रहा हूँ वो आपके पास तक बात पहुँच रही है या नहीं पहुँच रही, जो भी बात है आप जरूर उसमें कमेंट करके मुझे बताया करो। क्लासेस को अपने दोस्तों के साथ आप जो भी ग्रुप्स में ज्वाइन हुआ करो वहाँ शेयर कर दिया करो, जो भी ट्वेल्थ के आप ग्रुप में है अलग अलग बैचेस में, तो वहाँ पे आप जरूर शेयर करके सारे बच्चों को वो प्रोवाइड करा दो, ठीक है। क्योंकि बहुत प्यारे वन शॉट है, विधिवत बने हुए वन शॉट है, इसी प्रकार चलेंगे। अभी कैलकुलस का ही चलेगा, आगे समाकलन के वन शॉट करेंगे हम लोग, समाकलन के बारे में बात करेंगे, इंपॉर्टेंट है वो भी वन शॉट। तो मिलते हैं अगले वन शॉट के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।